स्वागत है आप सभी का science and fun पे <laughs> जहाँ पे टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं। तो कल परसों दो दिन लगातार चिल्ला चिल्ला के मेरा गला जो है वो थोड़ा सा ख़राब हो गया है। तो धीरे धीरे ये आ, <coughs> मैं दो बार गर्म पानी पी चुका हूँ और शायद ये ठीक हो जाएगा अभी, क्योंकि सुबह सुबह उठ के थोड़ा सा ख़राब रहता है, ये आप सबको पता है। लेकिन धीरे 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 जैसे जैसे हम लोग क्लास आगे बढ़ाएंगे, हम लोग अपना जोश हाई रखेंगे, ये ठीक हो जाएगा। लेकिन स्वागत है आप सभी का science and fun पे, जहां पे टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं। I hope आप सभी लोग फिट एंड फाइन हैं और आप सभी लोगों को पता है कि आज हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं। सभी को नमस्कार नमस्कार। हाँ यार, आपको सबको पता है हर <laughs> बोर्ड के एग्ज़ाम के दिन में पिछले साल जिसने भी हमारी लास्ट ईयर की क्लासेस देखी होंगी रिकॉर्डेड फॉर्म में चाहे कैसे भी, उसको पता होगा कि लास्ट ईयर भी सेम हुआ था। बोर्ड के पेपर में मेरा गला ख़राब हो गया था और बोर्ड के पेपर में तो इतना ज़्यादा प्रॉब्लम बढ़ गई थी कि मुझे एक ऑपरेशन करवाना पड़ गया था। मेरे गले के अंदर नॉड्यूल्स बन गए थे छोटे छोटे, तो उसका ऑपरेशन करवाना पड़ गया था। लेकिन चलो वो सब तो बात की बात है। आ, लेकिन आपका पेपर अभी फ़िलहाल बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और उसमें एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट आता है। उस सब्जेक्ट का नाम है <laughs> उस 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 पार्ट का नाम है biology. तो सभी को नमस्कार। जो जो यहाँ पे नए हैं मैं उनको बता दूं कि मैं इस चैनल पे आपको आज से पहले कभी biology पढ़ाता हुआ नहीं मिलूंगा। मैं आज पहली बार एक्चुअली इस चैनल पे तो छोड़ दो, मैं यूट्यूब पे ही पहली बार, आज से पहले जिस भी चैनल पे मैं पढ़ाया करता था, अब तो ये हम खुद के चैनल्स हम लोगों ने खोले और पढ़ाया इस पर, लेकिन आज से पहले कभी भी मैंने biology जो है वो नहीं पढ़ाई है। नमस्कार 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 नमस्कार, सभी को नमस्कार। हाँ जी हाँ जी हाँ जी। <laughs> मैंने आज से पहले कभी भी biology जो है वो नहीं पढ़ाई है। लेकिन आ अच्छा, इसका मतलब ये नहीं है कि मैंने आज से पहले पढ़ाई नहीं है। ऑफलाइन में मैं बहुत सालों से biology पढ़ाता आ रहा हूँ। पेड बैच जो हमारे science and fun के पेड बैचेस चलते हैं, जो जो पेड बैच के बच्चे यहाँ पे हैं उनको पता होगा कि हम लोग पेड बैच में तो biology मैं ही पढ़ाता हूँ, लेकिन यूट्यूब पर थोड़ा टाइम नहीं मिल पाता है, तो टाइम की कमी की वजह से बस यहाँ पे biology जो है वो आ, मैं नहीं पढ़ा पाता था। लेकिन आप लोगों ने बहुत ज़्यादा एक प्रकार से स्पैम किया, आप लोगों ने बहुत ज़्यादा कमेंट सेक्शन पे रिक्वेस्ट की, एक प्रकार से कहीं कहीं बच्चों ने धमकी भी दी कि सर biology आपको ही पढ़ानी होगी। तो ऑल्दो सोना मैम ने बहुत अच्छे से biology को यहाँ कंप्लीट किया है, वन शॉट में एक्सप्लेन किया है, लेकिन फिर भी यहाँ पे आज हम biology जो है वो पढ़ने वाले हैं। हाँ जी, जल्दी से सेशन को लाइक करेंगे, और सेशन को दस हज़ार लाइक तक लेके जाएंगे। हम लोग biology स्टार्ट करते हैं, बच्चे जुड़ जाएं। Very good very good very good, सभी को नमस्कार नमस्कार नमस्कार। हाँ सर आप आज नहाए क्या? आपको गेस करना होगा, ये आपको गेस करना होगा कि मैं आज नहा के आया हूँ कि नहीं। चलो आप बताओ, हर बार तुम लोग बोलते हो नहा के नहीं आया हूँ या नहा के आया हूँ, तो आज आप गेस कर दो कि मैं नहा के आया हूँ कि नहीं नहा के आया हूँ। चलो जल्दी से। हाँ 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 ठीक है ठीक है ठीक है, ओके। तो हम लोग जो चैप्टर biology से जहाँ से हम शुरुआत करने वाले हैं एक्चुअली में, वो हमारे पास हेरिडिटी होने वाला है। अ, देखो क्या है, जैसे केमिस्ट्री में भी आपको सबको पता है हम लोगों ने कार्बन एंड इट्स कंपाउंड से स्टार्ट किया था। उसके पीछे का एक रीज़न था बिकॉज जो आ, हमेशा ऐसा होता है कि let us suppose जब कोई बच्चा, फिजिक्स एक बहुत एक्सेप्शनल केस है क्योंकि फिजिक्स में दो हिस्से हैं आपको पता है। एक हिस्सा है लाइट जिसमें लाइट और ह्यूमन आई आ जाता है, और एक है इलेक्ट्रिसिटी जिसमें इलेक्ट्रिसिटी और उसके इफेक्ट यानी मैग्नेटिक इफेक्ट आता है। क्योंकि मैं अगेन ऑफलाइन के बच्चों से रोज़ मिलता हूँ तो मुझे पता है बहुत सारे स्कूलों में इलेक्ट्रिसिटी से शुरुआत की जाती है और बहुत सारे स्कूलों में लाइट से भी शुरुआत की जाती है। लेकिन biology में कभी भी ऐसा नहीं होता है, हर स्कूल शुरुआत करता है लाइफ प्रोसेसेस से। केमिस्ट्री में कभी भी ऐसा नहीं होता है, हर एक स्कूल शुरुआत करता है केमिकल रिएक्शंस एंड इक्वेशन से। तो कहीं ना कहीं लाइफ प्रोसेसेस और केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन, ये दोनों चैप्टर बच्चों को बहुत अच्छे से बहुत डिटेल में इन डेप्थ आते होते हैं, है ना। और ऐसा नहीं है कि ये चैप्टर की रिवीजन की ज़रूरत नहीं होती है, but to be very honest इनकी रिवीजन की ज़रूरत होती है, ठीक है ना। तो अगर आज हमारे पास टाइम बचेगा तो आज हम लोग लाइफ प्रोसेसेस भी करेंगे, लेकिन मेन हम लोग यहाँ पे हेरिडिटी, आपका फेवरेट चैप्टर रिप्रोडक्शन, और हम लोग अपना कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन को यहाँ पे रिवाइज करेंगे। जल्दी से सेशन को दस हज़ार लाइक पे लेके जाएंगे खटाक खटाक से। हम्म जल्दी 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 जल्दी। हम्म तो आप बताओ जल्दी। देखो मुझे तो वैसे आपका आंसर पता है, लेकिन आप में से कौन कौन से बच्चे कौन कौन से चैप्टर के लिए एक्साइट। अच्छा मैं आपको पहले बता दूं, biology पढ़ाते हुए मैंने आपको बताया था एक और रीज़न भी है कि मैं biology यूट्यूब पे क्यों नहीं पढ़ाता, क्योंकि biology पढ़ाते वक्त मैं थोड़ा सा भावुक हो जाता हूँ, तो मैं इधर उधर ना निकल जाऊँ। मैं वैसे अब सुबह सुबह मेडिटेशन करके आया हूँ, अपने ऊपर कंट्रोल करके आया हूँ कि मैं ना निकलूँ। ऑल्दो ऑफलाइन में जहाँ पे हम लोगों के सामने कैमरा नहीं होता, हाँ थोड़ी सी ऑफलाइन में जहाँ पे मेरे सामने कैमरा नहीं होता, मैं वहाँ थोड़ा सा रफ हो जाता हूँ। हाँ हाँ आर एनवायरनमेंट भी, यस यस यस, ठीक है। देखो आपको पता है यार complete biology बहुत ज़्यादा बड़ी है, बहुत ज़्यादा बड़ी है, ठीक है जी, ठीक है जी, हाँ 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 डन डन डन, ठीक है। <laughs> अच्छा अच्छा ओके, समझ गया समझ गया, ठीक है ठीक है ठीक है। चलो शुरुआत करते हैं, शुरुआत करें।
दस हज़ार लाइक हो चुके हैं और इसी के साथ बहुत बढ़िया शुरुआत के साथ हम लोग <clears throat> हाँ हेरिडिटी, हेरिडिटी तो पहला चैप्टर ही कर रहे हैं आज हम लोग, ठीक है, डन डन डन। चलो सबसे पहले, सबसे पहले हमारा जो फर्स्ट चैप्टर आता है, चैप्टर का नाम है हमारा हेरिडिटी। आई होप आप इस महान इंसान को जानते हो। लगभग लगभग पूरा का पूरा चैप्टर जो है <coughs> वो इस महान इंसान के ऊपर बेस्ड है। ये चैप्टर का एक्चुअली पूरा नाम पहले हेरिडिटी एंड एवोल्यूशन था, जिसमें से एवोल्यूशन वाला जो पार्ट है वो हमारे सीबीएसई ने इस साल सिलेबस से हटा दिया है। इस चैप्टर में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, आप सब जानते हैं कि जब रिप्रोडक्शन होता है, जब पेरेंट्स जो हैं वो ऑफस्प्रिंग्स को पैदा करते हैं, तो बहुत सारे करेक्टर्स माँ-बाप से, लगभग सारे करेक्टर्स माँ-बाप से बच्चों में जाते हैं। अब यहाँ पे एक बहुत बड़ी कंफ्यूजन होती है। सबसे पहले मुझे अब आप एक बात बताओ कि क्या माँ-बाप से करेक्टर बच्चों में जाने का मतलब सिर्फ शक्ल मिलना होता है? आप मुझे कमेंट सेक्शन पे बताइए, क्या माँ-बाप से करेक्टर बच्चों में जाने का मतलब सिर्फ शक्ल मिलना होता है? तो आंसर है ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। माँ-बाप से बच्चों में करेक्टर जाने का मतलब सिर्फ शक्ल मिलना नहीं है। अगर मैं ऐसा बोलूं कि आपके शरीर में जो भी करेक्टर्स हैं जो आपके पैदा होते ही आपके पास आए थे, वो सब के सब आप अपने माँ-बाप से ही लेके आए थे। अगर आपके फादर का ब्लड ग्रुप ए है और आपकी मदर का ब्लड ग्रुप बी है और आपका ब्लड ग्रुप अगर ओ भी है, तो भी आप वो अपने पेरेंट्स से ही लेके आए हो। ट्रू और फॉल्स? तो आंसर है ट्रू। अगर आपके पापा की आंखों का कलर ब्लू है, आपकी मम्मी की आंखों का कलर ब्लैक है और let us suppose आपकी आंखों का कलर ग्रीन भी हो जाता है, वो करेक्टर भी आप अपने माँ-बाप से ही लेके आए हो। सिर्फ शक्ल मिलना ही हेरिडिटी नहीं होता है। हेरिडिटी का मतलब होता है माँ-बाप से करेक्टर बच्चों में आना। और इस पूरी पढ़ाई को हम इस चैप्टर के अंदर पढ़ने वाले हैं। तो इस चैप्टर की शुरुआत सबसे पहले कहाँ से होती है? शुरुआत तो ऑब्वियस सी बात है हेरिडिटी की डेफिनेशन से ही होती है, जो कि क्या है? Passing of characters from parents to offsprings. माँ-बाप से करेक्टर बच्चों में चले जाना, इसको हम लोग क्या कह देते हैं? हेरिडिटी कह देते हैं। द पासिंग ऑफ ट्रेट्स यानी characters from parents to offspring, offspring का मतलब बच्चे होता है, है ना, इट्स कॉल्ड हेरिडिटी। अब हेरिडिटी का मतलब सिर्फ शक्ल मैच होना नहीं है। आप में से बहुतों की शक्ल अपने माँ-बाप से नहीं मिलती होगी, तो क्या आपको अपने माँ-बाप पे शक करना चाहिए बेटा? नहीं करना चाहिए। अब इसका मतलब ये थोड़ी ना है कि आपकी, आपको कूड़े से देखो, हो सकता है क्या पता किसी बच्चे की शक्ल किसी पड़ोसी से मैच हो रही हो, ये तो क्या की बात। नहीं नहीं नहीं, अरे यार तुम कहाँ चले जाते हो? घर वालों पे शक करने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है बेटा। जरूरी नहीं है कि हमारी शक्ल हमारे माँ-बाप से मैच हो। इसमें बहुत सारे बच्चे यहाँ पे ऐसे होंगे जिनको पता है, जिनकी शक्ल उनके माँ बाप से मैच नहीं होती है, तो ये ज़रूरी भी नहीं है, है ना। लेकिन कोई भी करेक्टर अगर माँ बाप से बच्चों में जाता है उसको हम लोग हेरिडिटी कहते हैं। एक्चुअली में आप सबको पता है कि जब रिप्रोडक्शन होता है, उस जब जब फर्टिलाइजेशन होता है तो हम सिंगल सेल होते हैं जिसको जायगोट कहा जाता है। अब जायगोट मल्टीपल सेल में डिवाइड होता है। अब उससे उसको बनाना क्या है, तो उसको एक ब्लूप्रिंट चाहिए होता है, और वो ब्लूप्रिंट जो होता है, अरे यार तुम ऐसे देखो, मैंने कहा था ना यार, मैंने कहा था ना यार, ऐसे भावनाओं में बह जाऊंगा फिर तुम हंसोगे और फिर तुम वो करोगे, ऐसा मत करना बस, ठीक है। तो माँ बाप से जो करेक्टर आते हैं जायगोट में, वो उसको बताते हैं कि जो मल्टीपल सेल्स हैं उससे क्या बनाना है, इसकी आंख कैसे बनानी है, नाक कैसे बनाना है, मुंह, ब्लड ग्रुप कैसा होगा, हाइट क्या होगी, कॉम्प्लेक्शन क्या होगा, बालों का टेक्सचर क्या होगा। इसलिए कह रहे हैं कि आपने कभी कभार नोटिस किया होगा कि बहुत सारे सिबलिंग्स आपस में सेम शक्ल के होते हैं, बट ध्यान रहे this is not the only way कि हम हेरिडिटी को एक्सप्लेन कर सकें। बट क्या आप मेरे को देख के मेरा ब्लड ग्रुप बता सकते हो? चलो, क्या आप देख के मेरा ब्लड ग्रुप बता सकते हो? नहीं। तो जो करेक्टर सबसे आसानी से दिख जाता है वो अपीयरेंस ही है, स्किन का कलर ही है, आंखों का रंग ही है, इसलिए यहाँ पे अपीयरेंस का एग्जाम्पल बस लिया गया है। अब जो करेक्टर्स होते हैं ये दो प्रकार से डिफाइन किए जा सकते हैं, एक होता है जीनोटिपिक और एक होता है फिनोटिपिक, यानी कि जीनोटाइप और फिनोटाइप। अब ये क्या होता है, बहुत ध्यान सुनना, बहुत ज्यादा ध्यान से सुनना। जो करेक्टर्स होते हैं जिनको आप एलील्स भी कह सकते हो, ये एक्चुअली में हमेशा पेयर की फॉर्म में बैठते हैं। एग्जाम्पल ब्लड ग्रुप से दे रहा हूं, अब आप ये मत बोलना blood group out of syllabus है, एग्जाम्पल देने के लिए बात कर रहा हूं। जैसे कि होता क्या है, सुनो <clears throat> बहुत ध्यान सुनो, हमारे पास जो ब्लड ग्रुप के ट्रेट्स होते हैं, जैसे कि आई ए, आई बी और आई ओ, ये तीन ट्रेट्स हो सकते हैं। अब हमेशा जो भी एक करेक्टर होता है वो एक पेयर से मिलकर बनता है, पेयर से, सुनना। अब जैसे कि आई ए जो है वो डोमिनेंट होता है, आई ए जो है वो डोमिनेंट होता है, आई बी भी डोमिनेंट होता है, लेकिन आई ओ जो है वो रिसेसिव होता है। अब ये डोमिनेंट और रिसेसिव क्या होते हैं? डोमिनेंट का मतलब कि कौन आप पे हावी हो जाएगा, और रिसेसिव का मतलब कौन कमजोर है एक प्रकार से, ठीक है ना। अब मान लो मैंने आपको बोला क्योंकि करेक्टर पेयर में बैठते हैं, अब मान लो अगर किसी के अंदर दोनों करेक्टर आई ए आई ए हैं, मान लो किसी के अंदर दोनों करेक्टर कितने हैं, आई ए आई ए हैं, ऐसा है ना, तो उसका जो ब्लड ग्रुप होगा वो ए होगा, ठीक है। लेकिन वहीं पे अगर किसी का है आई ए आई बी, तो उसका ब्लड ग्रुप जो होगा वो ए बी होगा, क्योंकि ए और बी दोनों ही डोमिनेंट होते हैं। लेकिन अगर किसी की बॉडी में आ गया आई ए आई ओ। अब ओ क्योंकि रिसेसिव होता है यानी कमजोर होता है, तो आई ए और आई ओ में ए ज्यादा हावी हो जाता है, तो ए अपनी प्रेजेंस को शो करता है, ए अपनी प्रेजेंस को शो करता है। यानी कि उसकी बॉडी के अंदर अगर आप घुसोगे तो आपको आई ओ का भी ट्रेट मिलेगा, बट एक्चुअली जो अपीयरेंस ओवरऑल ब्लड ग्रुप की शो होगी वो ए होगी। अब ये मैंने आपको क्यों समझाया, आओ जरा समझते हैं। जैसे कि मान लो एक बच्चा है, एक बॉय है जो कि टॉल है, ठीक है ना, ये आपको दिख रहा है कि वो टॉल है, ये आपको दिख रहा है कि वो टॉल है, लेकिन वो टॉल उसके अंदर अगर आप घुसोगे तो जो आपको उसका जीनोटाइप दिखेगा वो हो सकता है कि कैपिटल टी कैपिटल टी हो। Capital T stands for tall and tall जो होता है वो डोमिनेंट होता है एज कंपेयर टू शॉर्ट। लेकिन ऐसा भी तो हो सकता है कि वो कैपिटल टी स्मॉल टी हो, बिकॉज कैपिटल टी डोमिनेंट हो गया। अब हो सकता है उसके जीनोटाइप में, उसके जीन्स में लिखा हो एक छोटा टी भी, लेकिन ओवरऑल जो अपीयरेंस आपको दिख रही है वो टॉल की दिख रही है। मान लो एक राम नाम का बच्चा है जो कि टॉल है, लेकिन वो अंदर से उसका जो जीनोटाइप है वो कैपिटल टी कैपिटल टी भी हो सकता है और कैपिटल टी स्मॉल टी भी हो सकता है। लेकिन अगर एक और बॉय है, ये बॉय वन था और ये बॉय टू है, बॉय टू जो है वो शॉर्ट है, बॉय टू की जो लंबाई है वो कम है, बॉय टू की लंबाई कम है। ये पक्का है कि वो स्मॉल टी स्मॉल टी होगा, ट्रू या फॉल्स? जल्दी बताओ, क्या ये पक्का है कि वो स्मॉल टी स्मॉल टी ही होगा? हाँ जी, <clears throat> यस। क्या ये पक्का है कि वो स्मॉल टी स्मॉल टी ही होगा? बिल्कुल सही बात है। क्यों? क्योंकि अगर उसमें एक भी कैपिटल टी आ जाता तो वो टॉल होता, बिकॉज कैपिटल टी जो होता है वो डोमिनेंट होता है, वो अपनी प्रेजेंस शो करता है, दूसरों पे हावी हो जाता है। इतनी बात समझना, दूसरों पे हावी हो जाता है। तो अगर एक टॉल है तो उसमें कैपिटल टी कैपिटल टी और कैपिटल टी स्मॉल टी भी हो सकता है। ट्रू है ना? ट्रू है ना? ट्रू है ना? यस। लेकिन अगर एक शॉर्ट बॉय है तो वो हमेशा स्मॉल टी स्मॉल टी ही होगा। अब आप कहोगे सर इससे हम जीनोटाइप और फिनोटाइप क्या समझें? अगर एक इंसान आपको टॉल दिख रहा है तो आप कहोगे भैया वो टॉल है, ये फिनोटिपिक है जो हमें दिख सकते हैं। लेकिन जीनोटाइप मतलब जो अंदर जीन्स में लिखा हुआ है वो तो मैं नहीं पहचान पा रहा, वो तो मुझे केमिकल टेस्ट वगैरह बायोलॉजिकल टेस्ट वगैरह से पता लगेगा, उसको हम लोग बोल देते हैं जीनोटाइप। इतना समझ में आया? इतना समझ में आया? यस, बिल्कुल सही कह रहे हो बेटा, आप ऐसा कह सकते हो। बच्चे कह रहे हैं शॉर्ट में रीमा मैम का नाम लिख दो, लो जी मैंने रीमा मैम का नाम लिख दिया। अब अगर रीमा मैम की हाइट छोटी है तो आप सब जानते हैं कि उनका जो रीमा मैम में टेस्ट करने की भी जरूरत नहीं, आप सबको पता है उनका जो जीनोटाइप निकलेगा वो स्मॉल टी स्मॉल टी निकलेगा। लेकिन अगर मेरी हाइट को आप टॉल मान लो, पाँच फीट ग्यारह इंच को अगर आप टॉल मानते हो, जो कि टॉल होता ही है वैसे तो, तो मैं कैपिटल टी कैपिटल टी हूं या कैपिटल टी स्मॉल टी हूं, ये आप नहीं बता सकते, ये मैं भी नहीं बता सकता, ये तो भैया जो जो डीएनए टेस्ट करते होंगे उनको पता होगा। बात समझ में आ गई? तो जीनोटाइप क्या है और फिनोटाइप क्या है, इतना क्लियर हो गया, आगे बढ़ रहे हैं, इतना क्लियर हो गया, आगे बढ़ रहे हैं। ओके, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। अगला टारगेट है बीस हजार लाइक का हमारा। ये बहुत ही प्यारा करेक्टर है, ये बहुत ही प्यारा टॉपिक है। देखो भैया, कुछ करेक्टर्स ऐसे होते हैं जो हम अपने माँ बाप से लेके आते हैं, लेकिन कुछ करेक्टर ऐसे भी होते हैं जो हम खुद एक्वायर करते हैं। देखो, मैं अपना ब्लड ग्रुप एक्वायर नहीं कर सकता, ये मैं अपने माँ बाप से लेके आया हूं। मेरा ब्लड, आप ऐसा बोल सकते हो क्या यार तेरा ब्लड ग्रुप अच्छा नहीं है, इसको चेंज कर दे यार, ये क्या बदतमीजी हुई। लेकिन क्या आप बॉडी शेप को चेंज कर सकते हो? यस बेटा, मोमोज, टिक्की, भल्ले पापड़ी, छोले भटूरे, मोमो की चटनी, मेयोनीज, बर्गर, पैटी, फलाना ढिमकाना, ये सब अगर हम खाते हैं तो हमारी बॉडी की शेप चेंज होती है। लेकिन वहीं पर अगर आप जिम जाते हो, अच्छी डाइट खाते हो, डोले बनाते हो, मसल बनाते हो, तो बॉडी की शेप को आप चेंज कर सकते हो। कुछ करेक्टर ऐसे होते हैं जो आप, जैसे नॉलेज है, नॉलेज आप माँ बाप से लेके नहीं आते, जैसे वो तो मजाक मजाक में कह देते हैं, जैसे कि मेरे घर में जो मेरा लड़का जब अच्छा काम करता है तो मैं कहता हूँ देख बेटा कितना होशियार है, बाप पे गया है। लेकिन वहीं पे जब वो कोई बदतमीजी करता है मैं कहता हूँ देख कितनी गंदी तीखी आवाज़ है, देख माँ पे गया है। तो ये तो हम ऐसे बोल देते हैं, ये तो हम ऐसे बोल देते हैं, बट आप सबको सोचो अगर नॉलेज माँ बाप से बच्चों में जा रही होती तो कितना मजा आता। जब मैंने अपना बच्चा पैदा किया था, पूरे डिटेल प्रोसेस में तो नहीं जाऊंगा, लेकिन जब मैंने, मतलब आगे रिप्रोडक्शन चैप्टर आएगा, जब मैंने अपना बच्चा पैदा किया था तो मैं तब <clears throat> ऑब्वियस सी बात है ग्रेजुएट हो चुका था। तो अगर नॉलेज माँ बाप से बच्चों में जाती होती तो क्या मेरे बच्चे को एसएसटी भी आती होती और मेरे बच्चे को science भी आती होती? एसएसटी वो मम्मी से लेके आता, science वो पापा से लेके आता। बेटा science and fun डायपर में यहाँ पे खड़े होकर क्लास ले रहा होता। इमेजिन करो कैमरा छोटा है, छोटा सा बोर्ड है, डायपर में मेरा बच्चा आपको चैप्टर पढ़ा रहा है। बात समझ पा रहे हो? बात समझ पा रहे हो? डायपर में खड़ा होकर चैप्टर पढ़ा रहा है। बोलना भी, बोलना तो ढंग से आ ही रहा है कि पैदा होते बोलना आ रहा है। सोचो बेटा, फिर कह रहा है दो मिनट दो मिनट, मेरे मेरा डायपर गीला कर दिया, मैं दो मिनट में आया। समझ रहे हो आप मेरी बात? मम्मी सेरेलैक बना दो, ब्रेक के वक्त पंद्रह मिनट के ब्रेक में सेरेलैक खा रहा है। पॉइंट को समझना बेटा, नॉलेज जो होता है वो माँ बाप से बच्चों में आती नहीं है, आती होती तो मजा आ जाता बेटा। आप सबके बच्चे पढ़ेंगे क्यों? आपके सबके बच्चों ने science and fun की क्लास ले ली, बस बात खत्म हो गई। हमारा चैनल एक जनरेशन चलेगा, उसके आगे चलेगा ही नहीं बेटा, तो मजाक कर, लेकिन ऐसा नहीं होता है। तो एक्वायर्ड करेक्टर वो होते हैं जो हम खुद एक्वायर करते हैं एनवायरनमेंट से।
अच्छा कसम खाओ भाई, देखो आज कोई रील नहीं बनाएगा यहाँ से कंटेंट निकाल के, प्लीज। मैं भावनाओं में बहूंगा बहुत सारा, तो कोई भी कंटेंट निकाल के रील नहीं बनाएगा यार, ठीक है। मैं देखो बोल भी क्यों, अब मैंने बोल दिया, आप शायद ज़्यादा बनाओगे तो <clears throat> प्लीज़ यार, ठीक है, पढ़ाई कर रहे हैं, ठीक है। एक्वायर्ड करेक्टर क्या है जो माँ बाप, जैसे कि, जैसे कि अगर एक पापा के डोले हैं, पापा के डोले हैं अगर, तो क्या बच्चा भी डोलों के साथ पैदा होगा बेटा? नो नो नो, बच्चा डोलों के साथ थोड़ी ना पैदा होएगा। कैसी बातें कर रहे हो बेटा? पापा का है सोलह का डोला, बच्चा पूरा सोलह का नहीं है बेटा। <laughs> तो कहने का मतलब ये हो गया कि बॉडी बनाना एक एक्वायर्ड करेक्टर हो गया। लेकिन वहीं पे ब्लड ग्रुप जैसे करेक्टर्स जो हैं वो इनहेरिटेड हैं, हाइट भी इनहेरिटेड है। अच्छा, बहुत सारे करेक्टर्स को लेके बहुत स्टडी चल रही है, बहुत कंट्रोवर्सी चल रही है। कुछ करेक्टर्स एक्वायर्ड भी होते हैं, कुछ करेक्टर्स जो है वो इनहेरिटेड भी होते हैं। लेकिन जिनको हम मेनली जानते हैं, जैसे कि आई कलर हो गया, स्किन टेक्सचर हो गया, स्किन कलर हो गया, बालों का टेक्सचर हो गया, हाइट हो गया, ये सारे इनहेरिटेड करेक्टर्स हैं। बड़ी इंपॉर्टेंट बात, एक्वायर्ड करेक्टर माँ बाप से बच्चों में क्यों नहीं जाते? ये एनसीईआरटी का बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। ये एनसीईआरटी का बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है कि एक्वायर्ड करेक्टर एग्जाम में बहुत आता है, why acquired characters are not inheritable. आओ जरा इसको बड़े अच्छे और बड़े बेहतरीन एग्जाम्पल से मैं आपको समझाता हूं। <clears throat> बहुत ध्यान से सुनना। आशु सर ने, आशु सर ने अपने ऑफलाइन में मान लो चार बच्चों को एक बुकलेट दी, ठीक है, प्रिंट आउट निकाल के चार बच्चों को एक एक बुकलेट दे दी, ठीक है। वो सबकी बुकलेट सेम थी, वो नोट्स, नोट्स दे दिए, सबके नोट्स सेम थे। ऑब्वियस बात है बिकॉज चारों को सेम दिए फोटोकॉपी करा के, तो सेम थे, ठीक है ठीक है ठीक है। अब सुनो, इन चारों बच्चों ने, इन चारों बच्चों को जो बुकलेट मिली वो एग्जैक्टली सेम थी, लेकिन इस बच्चे ने क्या किया, उसमें रेड पेन से लिखा, इसने ब्लू से लिखा, इसने ग्रीन से लिखा, इसने रेड से लिखा, इसने कुछ और लिखा, इसने कुछ और लिखा, इसने कुछ और लिखा, इसने कुछ और लिखा। इसकी अंग्रेजी ठीक है, इसकी कमजोर है, इसकी बहुत ज़्यादा कमजोर है, इसकी आशु सर जैसी है। पॉइंट समझो, पॉइंट को समझना। अब वो जो लिख रहे हैं बुकलेट में, वो उनके एक्वायर्ड करेक्टर हो गए एक प्रकार से, ठीक है। दो हज़ार बाईस तेईस का सेशन था ये, खत्म हो गया। अगले साल नए बच्चे आए। अब जब मैं 2023-24 वाले बच्चों को दोबारा से बुकलेट बांटूंगा, तो क्या जो बच, इन वाले बच्चों ने बुकलेट में लिखा था, क्या वो उन बच्चों को मिलेगा? आंसर है नो, क्योंकि जो मेरी ओरिजिनल फाइल है, जो मेरे कंप्यूटर में है, मेरे लैपटॉप में है, उसमें तो कोई चेंजेस नहीं हुए ना। मेरी बात की गहराई को समझना, इन्होंने अपने अपने बुकलेट में जो भी चेंजेस किए हों, इन्होंने अपने अपने बुकलेट में जो भी चेंजेस किए हों, वो चेंजेस ओरिजिनल बुकलेट में तो नहीं जाएंगे ना, नहीं जाएंगे ना, बोलो नहीं, वो ओरिजिनल बुकलेट में नहीं जाएंगे। That is why inheritable characters जो हैं वो तो हमारे डीएनए में होते हैं, लेकिन एक्वायर्ड करेक्टर हमारे डीएनए में कॉपी नहीं होते हैं, जिसकी वजह से एक्वायर्ड करेक्टर माँ-बाप से बच्चों में बिल्कुल भी नहीं जाते हैं। एक्वायर्ड करेक्टर माँ-बाप से बच्चों में इसलिए नहीं जाते हैं क्योंकि ये डीएनए में कॉपी नहीं होते हैं, ये डीएनए में चेंजेस लेके नहीं आते हैं। तो अगर एग्जाम में सवाल आया कि why acquired characters are not inheritable, because ये डीएनए में चेंजेस लेके नहीं आ पाते हैं। डन है, चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अगला टॉपिक हमारे पास आता है एक्यूमुलेशन और वेरिएशन, यानी एक्यूमुलेशन ड्यूरिंग द रिप्रोडक्शन। अब देखो, जब भी रिप्रोडक्शन होगा, खासकर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, रिप्रोडक्शन दो प्रकार का होता है, ये हम आज पढ़ने भी वाले हैं, एसेक्सुअल और सेक्सुअल। एसेक्सुअल में सिंगल पेरेंट इन्वॉल्व होता है, एक पेरेंट इन्वॉल्व होता है, तो वेरिएशन यानी करेक्टर में चेंजेस बहुत कम आते हैं, बिकॉज सिंगल पेरेंट है, एग्जैक्टली डीएनए कॉपी हो जाता है। अच्छा, चेंजेस आते हैं, लेकिन वो भी चेंजेस क्यों आते हैं? क्योंकि जब कॉपी हो रहा होता है तो उस दौरान कुछ गड़बड़ी हो सकती है, ठीक है ना। तो देखो मैंने यहां पे पढ़ा है आपको इनएक्यूरेसी इन डीएनए रेप्लिकेशन, यानी एसेक्सुअल में अगर सब कुछ ठीक चलता है तो ना के बराबर वेरिएशन देखने को मिलेंगे। कभी कभार डीएनए की जब कॉपी हो रही होती है, मान लो एक बार से बुकलेट की फोटो कॉपी हो रही है, उस दौरान अगर कुछ चेंजेस मिल गए तो वेरिएशन आएगा, अदरवाइज वेरिएशन ना के बराबर है। लेकिन सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में दो पेरेंट्स इन्वॉल्व होते हैं, अगर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में दो पेरेंट्स इन्वॉल्व हैं तो कुछ करेक्टर पापा से आएंगे, कुछ करेक्टर मम्मी से आएंगे, तो वेरिएशन तो आना बनता है ना यार। जैसे कि पापा ने बोला मैं आई ए भेजूंगा, ठीक है, ब्लड ग्रुप आई ए भेजूंगा, मम्मी ने बोला मैं आई ओ भेजूंगी, तो बेटा आपको पता है उस बच्चे का ब्लड ग्रुप क्या होगा, ए होगा, बिकॉज ए डोमिनेंट है। लेकिन अगर पापा भी जिद पे अड़ गए कि मैं तो आज आई ए बे, ऑब्वियसली बात है पापा मम्मी के ये हाथ में नहीं है, हाथ क्या कहीं पे भी नहीं है बेटा। लेकिन अगर पापा ने भेजा आई ए और मम्मी ने भेजा आई बी, तो बच्चे का ब्लड ग्रुप जो हो जाएगा वो ए बी हो जाएगा। तो आप देख सकते हो ऑटोमेटिकली वेरिएशन आ गया, ऑटोमेटिकली वेरिएशन आ गया, बात समझ रहे हो ना। तो जब एक करेक्टर पापा से आएगा, एक मम्मी से आएगा, तो वेरिएशन हमेशा आएगा ही आएगा। क्योंकि अच्छा मैं पापा मम्मी बोल रहा हूं, मैं ह्यूमंस का एग्जांपल ले रहा हूं, बट सेक्सुअल रिप्रोडक्शन किसी में भी हो रहा हो, वेरिएशन आना ही आना है। बात समझ में आती है, बात समझ में आती है, आगे बढ़े आगे बढ़े आगे बढ़े, डन है, ठीक है। अब बात करते हैं रूल्स ऑफ इनहेरिटेंस की, रूल्स ऑफ इनहेरिटेंस की। देखो, आपको रूल्स ऑफ इनहेरिटेंस से पहले मेंडल जी के द्वारा किया गया एक्सपेरिमेंट पढ़ना होगा। आई होप आप सब बच्चे जानते हो कि ये इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इस चैप्टर में एवोल्यूशन वाले हिस्से से बहुत कुछ इंपॉर्टेंट था, बहुत सारी चीजें डिलीट हो गई हैं। तो अब जो हिस्सा बचा है, 50% चैप्टर जो बचा है, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो अब हम करने जा रहे हैं वो है जहां से एग्जाम में कुछ ना कुछ बनेगा। तो ध्यान से सुनिएगा। मेंडल जी ने माँ-बाप से करेक्टर जब बच्चों में जाते हैं उसको स्टडी करने के लिए कुछ एक्सपेरिमेंट किए और उस एक्सपेरिमेंट में उन्होंने पी प्लांट यानी कि मटर लिया। क्या आप जानते हैं कि मटर क्यों लिया गया? क्या आप जानते हैं कि मटर क्यों लिया गया? मटर को लेने के पीछे दो मेजर कारण थे। पहला कारण, मटर एक बाइनियल प्लांट है, यानी आप एक साल में उसकी दो जनरेशन पैदा कर सकते हो। एक साल में आप उसकी, देखो बेटा, इंसान में कोई कितना भी माहिर क्यों ना हो, एक साल में दो जनरेशन तो पैदा नहीं कर सकता। <laughs> आपको पता है, इंसान कितना भी माहिर क्यों ना हो जाए, एक, एक साल में दो जनरेशन तो पैदा नहीं कर सकता। और कितने, मुझे लगता है कि यार देखो, अगर इंसान, ऑब्वियस बात अगर एक्सपेरिमेंट इंसानों के साथ किया जाता तो बहुत देर लग जाती। मान लो आपने आज बच्चा पैदा किया, अब आप उसी साल उससे तो बच्चा पैदा नहीं करवा दोगे बेटा, वो तो खुद ही बच्चा है, वो कम से कम 20 साल, 25 साल, 30 साल का होगा, फिर वो एक बच्चा पैदा करेगा, फिर उसके करेक्टर ऑब्जर्व करेंगे। तो एक एक्सपेरिमेंट करने के लिए आपको 30, 40, 50 साल ऑब्जर्व करना पड़ जाएगा, 30, 40, 50 साल वेट करना पड़ जाएगा, वो बहुत ज़्यादा हो जाएगा। इसलिए उन्होंने मटर को चुना और भी कोई पौधा नहीं चुना। मटर बाइनियल है, एक साल में दो जनरेशन पैदा कर सकते हैं। सेकेंड रीजन था, बहुत सारे अच्छे अच्छे करेक्टर्स हैं उसके पास, गोलाई है, लंबाई है, फूल का रंग है, अ, मटर के दाने का साइज है, तो बहुत सारे अलग अलग कॉन्ट्रास्टिंग करेक्टर्स थे जिससे कि अच्छे तरीके से हम और ज़्यादा ऑब्जर्वेशंस ले पाएंगे। तो उन्होंने मटर के साथ किया। मटर का साइंटिफिक नेम एक आध बार आ गया था, पीसम सैटिवम, याद कर लेना, मटर को साइंटिफिकली पीसम सैटिवम कहते हैं, एक आध नंबर में पूछ सकते हैं। लेकिन मेंडल जी ने किया क्या था? मेंडल जी ने किया क्या था? सबसे पहले उन्होंने किया मोनो हाइब्रिड क्रॉस। यहां पे मोनो का मतलब है एक, यानी उन्होंने सबसे पहले एक करेक्टर को लिया और उसको क्रॉस करवाया। आओ शुरू करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। उन्होंने सबसे पहले लिया पेरेंटल जनरेशन। उन्होंने सबसे पहले यहां पे पेरेंट माना, इनको पेरेंट माना, किनको माना? उन्होंने दो पेरेंट लिए, एक लिया प्योर टॉल। मैं इसे प्योर टॉल क्यों कह रहा हूं? क्योंकि इसमें दोनों, दोनों जो करेक्टर एट्रेट है वो कैपिटल कैपिटल टी है। ऑल दो ये टॉल तो होगा ही, लेकिन ये प्योर टॉल कहलाया जाएगा। अगर मान लो कैपिटल टी स्मॉल टी होता तो हम इसको प्योर टॉल ना कहते, हम इसको सिर्फ टॉल कहते। हम इसको प्योर टॉल ना कहते, हम इसको सिर्फ टॉल कहते। ठीक है जी।
और इन्होंने इसको क्रॉस करवाया प्योर शॉर्ट के साथ। प्योर शॉर्ट का मतलब दोनों टी छोटे हैं। अच्छा आप मुझे बताओ, आप मटर के पौधे को देख के capital T capital T capital T small T ये पता लगा सकते हो, यस और नो? क्या आप मटर के पौधे को देख के ये जीनोटाइप पता लगा सकते हो कि नहीं? यस और नो? यस और नो? नो नो, बिल्कुल नहीं पता लगा सकते। क्यों नहीं पता लगा सकते बेटा? क्योंकि ये जो कैपिटल टी कैपिटल टी और कैपिटल स्मॉल टी है, दे आर जीनोटाइप्स। इनको आपको टेस्ट करके, अब मेंडल जी ऑब्वियस सी बात है बेटा बहुत महान इंसान थे, इन्होंने सब टेस्ट वेस्ट करके एक प्योर टॉल और एक प्योर शॉर्ट पेरेंट को उन्होंने चुन लिया, चुन लिया। अब इसके बाद क्या किया, इन्होंने क्रॉस करवाया और बच्चे पैदा करवाए एफ वन जनरेशन के। एफ वन जनरेशन के यानी कि फर्स्ट जनरेशन के बच्चे इन्होंने पैदा करवाए। तो क्या देखने को मिला, आधे करेक्टर पापा से, आधे करेक्टर मम्मी से, आधे करेक्टर एक पेरेंट से, आधे करेक्टर एक पेरेंट से। यहां से कैपिटल टी आया, यहां से स्मॉल टी आया, यहां से कैपिटल टी आया, यहां से ये वाला स्मॉल टी आया। सारे पॉसिबल क्रॉस करवाएंगे। यहां से ये वाला कैपिटल टी आया, ये वाला स्मॉल टी आया, ये वाला कैपिटल टी आया, ये वाला स्मॉल टी आया। तो क्या देखने को मिला कि जो चारों की चारों ऑब्जर्व, बेटा कई बच्चों को लगता है कि उन्होंने चार बच्चे पैदा करवाए। पहली बात तो वो कौन होते हैं पैदा करवाने वाले, दूसरी बात चार बच्चे पैदा नहीं करवाए, चार पॉसिबिलिटीज यहां पे हमें देखने को मिली, फोर पॉसिबिलिटीज हमें यहां पे देखने को मिली और ये चारों की चारों पॉसिबिलिटीज सेम थी, यानी कि सारे के सारे बच्चे जो पैदा हुए वो टॉल थे। ऑब्वियस सी बात है उनके अंदर शॉर्ट का करेक्टर है, लेकिन दिखने में यानी फिनोटिपिकली सारे के सारे टॉल थे, फिनोटिपिकली सारे के सारे टॉल थे और जीनोटिपिकली देखा जाए तो भी वो सेम थे, कैपिटल टी और स्मॉल टी। ये बात समझ में आई? क्या उन्होंने चार बच्चे पैदा किए? आंसर है नहीं। उन्होंने ऑब्जर्वेशन, बच्चे तो बहुत सारे क्रॉस करके बनाए होंगे उन्होंने, लेकिन ये चार पॉसिबल आउटकम्स हैं कि कुछ भी हो जाए शॉर्ट बच्चा पैदा नहीं हो सकता एफ वन जनरेशन में। अच्छा, इसके बाद वो रुके नहीं बेटा, इसके बाद वो रुके नहीं, साल में दो बच-, दो बार जनरेशन पैदा कर सकते हैं। तो उन्होंने कहा मैं तो पूरा साल करवाऊंगा ये, मैं तो पूरा साल करवाऊंगा ये। तो उन्होंने क्या किया, इसमें से दो को ले लिया, इसमें से दो को ले लिया और इन्हें क्रॉस करवा के एफ टू जनरेशन बनाई। अब एफ टू जनरेशन जब उन्होंने बनाई तो वो हैरान हो गए। किस बा-, <laughs> किस बात को लेके हैरान हो गए, आओ जरा समझे। यहां से कैपिटल टी आया, यहां से कैपिटल टी आया, समझ रहे हो, यहां से कैपिटल टी आया, यहां से स्मॉल टी आया।
यहां से क्या, अच्छा हम हमेशा डोमिनेंट को पहले लिखते हैं, लेकिन लास्ट वाले ने हैरान कर दिया, यहां से स्मॉल टी आया, यहां से स्मॉल टी आया। इसका मतलब पिछली बार चारों के चारों पॉसिबिलिटीज में बच्चा टॉल था, लेकिन इस बार क्या देखने को मिला कि चार पॉसिबिलिटीज में से तीन बच्चे तो टॉल की पॉसिबिलिटी के थे, लेकिन एक जो था, सॉरी, एक जो था वो शॉर्ट का भी था बेटा। क्या मैंने ये बोला कि हर चार बच्चे में एक जो आएगा वो छोटा आएगा? नहीं बोला। ट्रू या फॉल्स? ट्रू या फॉल्स? एफ टू जनरेशन में अगर 20 बच्चे पैदा हुए तो 20 के 20 भी शॉर्ट हो सकते हैं। ट्रू या फॉल्स? जल्दी बताओ। अगर 20 बच्चे पैदा हुए तो 20 के 20 भी शॉर्ट हो सकते हैं। ट्रू या फॉल्स? हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, ट्रू या फॉल्स? कहीं बच्चे फॉल्स लिख रहे हैं, कहीं बच्चे फॉल्स लिख रहे हैं, बट ये ट्रू। यार एक बात बताओ, आप ताश खेल रहे हो, आपको प्रोबेबिलिटी चैप्टर पता है ना, आप ताश खेल रहे हो, आप मुझे बताओ ताश में रेड कलर आने की प्रोबेबिलिटी क्या होती है? 26/52 होती है शायद, मैथ्स मेरी थोड़ी कमजोर हो गई है, यानी 1/2 होती है। अब आप मुझे बताओ, अगर मैं हर बार पत्ता निकाल रहा हूं तो हर बार भी तो रेड आ सकता है। तो मेरी बात को समझना यार, यहाँ पे चांसेस की बात हो रही है। चांस ऑब्वियस सी बात है, 75% चांसेस टॉल होने के हैं और 25% चांसेस शॉर्ट होने के हैं, लेकिन सारे बच्चे भी ये पॉसिबिलिटीज हैं। आप इसे ऐसा मत समझना कि चार बच्चे पैदा हुए तो तीन लंबे थे और एक छोटा था, नहीं, ऐसा नहीं। लेकिन एग्जाम में क्या पूछते हैं? एग्जाम में पूछते हैं जीनोटिपिक रेशो और फिनोटिपिक रेशो। जीनोटिपिक रेशो पूछते हैं और फिनोटिपिक रेशो पूछते हैं। अब ये क्या होता है, देखो जीनोटिपिक रेशो का मतलब होता है कि जो हमें दिख नहीं रहा है अंदर घुसेंगे तो कैपिटल टी कैपिटल टी एक है, कैपिटल टी स्मॉल टी दो है और स्मॉल टी स्मॉल टी एक है। तो जीनोटिपिक रेशो कितना हो गया? One is to two is to one, where one is capital T capital T, capital T small T is two and small T small T is one. Okay, और वहीं पे अगर फिनोटिपिक रेशो की बात बोले, हमें दिखेगा क्या, हमें अपीयर क्या होगा, तो हमें दिखेगा कि तीन बच्चे यहां पे टॉल हैं और एक बच्चा, पॉसिबिलिटीज की बात हो रही है, तीन पॉसिबिलिटी टॉल की है और एक पॉसिबिलिटी यहां पे शॉर्ट की है। गुलाब के फूल आ गए हैं, इसका मतलब हो सकता है कि मैंने आपका एक नया डाउट कोई क्लियर किया है। वेरी गुड, यानी कि one is to two is to one is the वो रेशो जो हमें दिखेगा नहीं, हमें दिखेगा नहीं, लेकिन थ्री इज टू वन वाला रेशो इज द रेशो जो हमें दिखेगा। अच्छा, इस एक्सपेरिमेंट से पता क्या चला, इस एक्सपेरिमेंट से साबित क्या हुआ?
हाँ जी, इस एक्सपेरिमेंट से साबित क्या हुआ? इस एक्सपेरिमेंट से दो बातें साबित, बहुत सारी बातें साबित हुई। मेन जो बातें साबित हुई, पहला, कुछ करेक्टर डोमिनेंट होते हैं जीवन में और कुछ रिसेसिव होते हैं। जो डोमिनेंट होते हैं वो दूसरों के ऊपर हावी हो जाते हैं, जैसा कि आप देख सकते हो पहली जनरेशन में कोई भी शॉर्ट नहीं आया। और दूसरी बात पता लगती है कि अगर कोई एक करेक्टर हमारे एक जनरेशन में हमें नहीं दिखता है तो अगले जनरेशन में वापस आ सकता है। अगर कोई एक करेक्टर हमें हमारी एक जनरेशन में नहीं दिखता है तो अगली जनरेशन में वो करेक्टर वापस आ सकता है। Very good, very good, very good, very good, very good, बहुत बढ़िया, समझ गए, समझ गए, समझ गए। चलो इसी के साथ हम लोग बात करेंगे डाई हाइब्रिड क्रॉस की। अब डाई हाइब्रिड क्रॉस ज्यादा इंपॉर्टेंट क्यों हो जाता है भाई? क्योंकि डाई हाइब्रिड क्रॉस में हमारे पास दो करेक्टर्स आ जाते हैं और दो करेक्टर्स से पढ़ाई और ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड लेकिन इंटरेस्टिंग हो जाती है। डाई हाइब्रिड क्रॉस में मेंडल जी ने बहुत सारे दो अलग अलग करेक्टर्स को चुना। क्या हो गए? बहुत सारे अलग अलग करेक्टर्स को चुना, जिसमें उन्होंने दो करेक्टर जो कि अभी हम यहाँ पे लेने वाले हैं, एक है टॉलनेस का और एक है राउंडनेस का। I hope आप सभी ने अपने जीवन में मटर तो खाया होगा, तो आपने नोटिस किया होगा कि बहुत बार कुछ मटर के दाने जो होते हैं वो परफेक्ट गोल होते हैं और कुछ बार मटर के दाने जो होते हैं वो थोड़े से टेढ़े मेढ़े से होते हैं, रिंकल से होते हैं। तो यहाँ पे जो उन्होंने पेरेंटल जनरेशन को लिया, पेरेंटल जनरेशन को लिया, उसमें उन्होंने लिया capital T capital T capital R capital R. Capital T capital T capital R capital R का यहां पे मतलब है होमोजाइगस लिया, मतलब सेम यानी कि प्योर टॉल और प्योर राउंड लिया। कैपिटल आर का मतलब राउंड है, कैपिटल आर का मतलब राउंड है। और वहीं पे उन्होंने स्मॉल टी स्मॉल टी और स्मॉल आर स्मॉल आर लिया, यानी यहां पे स्मॉल टी का मतलब क्या है आपको पता है, शॉर्ट है, लेकिन स्मॉल टी स्मॉल टी मतलब प्योर शॉर्ट है, और स्मॉल आर स्मॉल आर का मतलब है प्योर रिंकल्ड है। रिंकल्ड मतलब टेढ़े मेढ़े सीड्स हैं, रिंकल्ड मतलब टेढ़े मेढ़े सीड्स हैं, समझ गए। अब सुनो, अब सुनो, अब सुनो, यहां पे अब अगर हमें एफ वन जनरेशन बनानी है उससे पहले हमें यह बनाना होगा कि जीनोटाइप कौन कौन से आगे पास ऑन हो सकते हैं। तो यहां से कैपिटल टी आएगा और कैप, आ, एक इधर से आएगा एक इधर से, capital T capital R capital T capital R capital T capital R capital T capital R, और तो कोई पॉसिबिलिटी है नहीं। और यहां से स्मॉल टी स्मॉल आर, यहां से आएगा small T small R small T small R small T small R small T small R, because character तो आधे जाएंगे ना, आधे जाएंगे ना, करेक्टर तो माँ बाप से बच्चों में आधे जाते हैं ना बेटा।
अब यहां पे capital T capital R capital T capital R आ गया और यहां पे स्मॉल टी स्मॉल आर आ गया। अब अगर हम इनको आपस में क्रॉस करते हैं, अगर हम इनको आपस में, सबको मैं नहीं लिखूंगा आपको पता है बिकॉज सब सेम है। अगर हम इन्हें आपस में क्रॉस करते हैं, क्रॉस करते हैं तो इनको क्रॉस करने पर आएगा capital T small T capital R small R. हमेशा डोमिनेंट को पहले लिखते हैं। अगर हम इनको क्रॉस करते हैं, हम्म, अगर हम इनको क्रॉस करते हैं तो यहां पे मेरे पास आ जाएगा capital T small T capital R small R. समझ गए बेटा? अरे येलो और रिंकल नहीं लिया यार। हाँ देखो, हम यहाँ पे दो करेक्टर ले सकते हैं, एक है टॉल और एक है राउंड और रिंकल। एक ले सकते हैं येलो। कई बच्चे कह रहे हैं क्योंकि इन्होंने एनसीईआरटी से पढ़ाई की है सिर्फ, ये येलो के बारे में बात कर रहे हैं। मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, मेंडल जी ने ये एक्सपेरिमेंट सिर्फ एक बार नहीं किया था। मेंडल जी ने यहाँ पे बहुत सारी अलग अलग, आप लोग कह रहे हो कि वाई से करो, मैंने आपको तभी तो पहले बोल दिया कि मैं जो दो करेक्टर ले रहा हूं वो है टॉल और राउंड। बेटा येलो वाला तो आप एनसीईआरटी में कर चुके हो, येलो वाला तो आप एनसीईआरटी में कर चुके हो, तो मैं यहाँ पे आपको टॉल, इससे ये शिक्षा मिलती है कि कोई भी करेक्टर ले लो, कोई भी करेक्टर ले लो, इससे क्या फर्क पड़ रहा है। अगर वो टॉल है और वो राउंड है, या मैं अगर येलो और रिंकल ले रहा हूं, इससे क्या फर्क पड़ता है? इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। बात समझ में आ गई? इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं यहां पे टॉल राउंड और शॉर्ट और रिंकल्ड ले रहा हूं, मैं मैं कलर का करेक्टर ले ही नहीं रहा। अगर मुझे मान लो इंसानों की बात करनी है तो क्या जरूरी है कि मैं आंखों का रंग और बालों का टेक्सचर लूं? नहीं, मैं ब्लड ग्रुप और स्किन कलर भी ले सकता हूं, मैं हाइट और लेट्स से इम्यून सिस्टम भी ले सकता हूं। पॉइंट इज मुझे कोई भी दो करेक्टर लेने हैं, तो मैंने यहां पे जो दो करेक्टर ले लिया वो है टॉल, राउंड, शॉर्ट और रिंकल्ड। समझ गए? समझ गए? समझ गए? पूरी बात सुना करो यार। यस यस यस। चलो अब यहां पे अगर करूंगा तो भी क्या आ जाएगा? Tall, capital T small T capital R small R. अब ऑब्वियस सी बात है सारे के सारे यहां पे सेम आएंगे, सारे के सारे यहां पे सेम आएंगे। अगर सारे के सारे सेम आए तो क्या कह दूं? ऑल। कितनी पॉसिबिलिटीज यहां पे मिली हमें? कितनी पॉसिबिलिटी यहां पे मिली हमें? हमें यहां पे कितनी पॉसिबिलिटी मिलेंगी? 16 पॉसिबिलिटीज मिलेंगी, 16। All 16 possibilities, all 16 possibilities are tall and round. हमें यहां पे सारी की सारी 16 की 16 पॉसिबिलिटीज जो मिलेंगी वो मिलेगी टॉल की और राउंड की, यानी वो लंबे होंगे और उनके जो सीड होंगे वो गोल होंगे। इतना समझ में आया? ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। लेकिन मजेदार बात कब है, ये हमारे पास कौन सी जनरेशन हुई? ये हमारे पास हुई एफ वन जनरेशन।
अब अगर मैं F2 जनरेशन के लिए बात करता हूं, अगर मैं F2 जनरेशन के लिए बात करता हूं तो F2 जनरेशन में मुझे इनमें से कोई भी दो लोग लेने होंगे। मुझे F2 जनरेशन में इनमें से कोई भी दो लोग लेने होंगे। कौन से दो ले रहा हूं उससे क्या फर्क पड़ता है? Capital T small T, capital R small R, सब तो सेम ही है। तो capital T small T, capital R small R. अब अगर मैं इन दोनों को, बेटा देखो मान लो एग्जाम में कोई तीसरा करेक्टर आ गया तो उसका भी तो क्रॉस करना आना चाहिए ना। मुझे याद है एक बार एक पेपर में एक फ्लावर के ऊपर क्वेश्चन आया था जो कि पी प्लांट का भी नहीं था, उसमें वायलेट कलर और व्हाइट कलर आया था। जितनों के एग्जाम में एक बार ये आया है, एक बार थम्स अप दे दो। वायलेट कलर और व्हाइट कलर के ऊपर क्रॉस आ गया था। अब अगर आप सिर्फ एनसीईआरटी वाले रंग येलो और राउंड, येलो टॉल इनके ऊपर ही काम करोगे तो नए कलर, तो इसलिए मैं यहाँ पे टॉल और राउंड के साथ काम कर रहा हूं मेरी जान। जो बच्चे नए आए हैं उनको बता रहा हूं, ठीक है, ओके, थम्स अप दे दो भाई। जिनके स्कूल में कभी ना कभी एग्जाम में वायलेट कलर के ऊपर भी सवाल आ चुका है, आया है ना, आया है ना। तो बेटा कोई भी रंग के ऊपर सवाल आ जाए, कोई भी करेक्टर के ऊपर आ जाए, कंसेप्ट तो सेम रहेगा ना यार। अब यहां पे जो पॉसिबिलिटीज होंगी वो क्या होंगी? कैपिटल टी, कैप, यहां से capital T capital R, capital T small R, small T capital R और capital T small R, sorry small T small R, small T small R. तो एक इधर से तो पॉसिबिलिटी ये मिल गई हमें, समझ गए, इधर से पॉसिबिलिटी हमें ये मिल गई। अब इधर से पॉसिबिलिटी जो मिलेगी वो भी सेम मिलेगी, capital T capital R, capital T small R, small T capital R और स्मॉल टी स्मॉल आर। अब यहां से जो पॉसिबिलिटी हमें ये मिल गई, मिल गई, मिल गई, मिल गई। अब अगर हम इसको क्रॉस करवाएंगे तो यहां पे हमें जो 16 पॉसिबिलिटीज मिलेंगी वो सारी की सारी सेम होंगी या अलग होंगी पिछली बार की तरह? हाँ जी, एक बार एनसीईआरटी वाला भी करवा दो, एनसीईआरटी वाला भी करवा देंगे यार, पहले ये कर लेते हैं मेरी जान। जल्दी सेशन को 25,000 लाइक तक लेके जाना है। आपके लिए biology पढ़ा रहे हैं यार, खड़े होके बताओ, आपके लिए biology पढ़ा रहे हैं। सेशन को 25,000 लाइक लेके जाना है और सब्सक्राइबर्स को आज 9 लाख कर देना है। आज 9 लाख सब्सक्राइबर भी कर दो, खुश कर दो टीचर्स को, मेहनत बढ़ा देंगे आपके लिए, 4 गुना मेहनत कर देंगे। यस, सारी पॉसिबिलिटीज जो हमारे पास आएंगी वो अलग अलग आएंगी, सारी पॉसिबिलिटीज जो हमारे पास आएंगी वो अलग आएंगी। कैसे आएंगी आओ देखो, यहां पे करूंगा तो capital T capital T capital R capital R, यहां पे करूंगा तो capital T capital T capital R small R. पहली लाइन कर रहा हूं, capital T small T capital R capital R, बस मल्टीप्लाई करना है और कैपिटल वालों को पहले लिखना है। यहां पे आ जाएगा capital T small T capital R small R. अब अगर मैं इसके हिसाब से जाऊं तो ऐसे 16 आउटकम मिलेंगे। सारे लिखूं या बाकी लिख लोगे, टाइम वेस्ट हो रहा है, बोलो सारे लिखूं या बाकी लिख लोगे?
यहां पे करें तो capital T capital T capital R small R, यहां पे capital T capital T small R small R, लिख लोगे सारे? Capital T small T capital R small R, और ये आ गया capital T small T small R small R. लिख लोगे? लिख लोगे? लिख लोगे या लिख दूं? जैसा बोलो, मालिक लोगो। टोनी कक्कड़ आ गया, टोनी कक्कड़ आ गया, कह रहे हैं हाँ, क्योंकि <laughs> कुर्ता पजामा काला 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 बेटा, ओ सॉरी काला काला फोकस हो गया। Capital T small T capital R capital R, capital T small T capital R small R, capital small T small T capital R capital R. यहां करूंगा तो small T small T capital R small R. बाहर वाले घर वाले सोच रहे होंगे क्या बोली जा रहा है, ये बच-, छोटे बच्चों को कब से पढ़ाने लग गया। Capital T capital R small T, ओहो, capital T small T capital R small R. तुम्हारे लिए लिख रहा हूं ये सारे, देख लो। Capital T small T small R small R, small T small T capital R small R. एक आध अगर कहीं बीच में गलत हो भी गया तो झेल लेना यार। चलो ठीक है, अब ये सारे के सारे हमने यहां पे लिख दिए, ठीक है। अब यहां पे अगर मैं आपसे ऐसे पूछूं, अगर मैं यहां पे ऐसे पूछूं कि इनमें जो फिनोटिपिक रेशियो, ऑब्वियस सी बात है जीनोटिपिक तो इररेलेवेंट सी बात हो जाएगी, इररेलेवेंट सी बात हो जाएगी, लेकिन जो फिनोटिपिक रेशियो है, जो कि हमें दिखेगा, जो कि हमें दिखेगा, जो फिनोटिपिक रेशियो है, अगर आप नोटिस करो तो नौ ऐसे बच्चे आपको मिलेंगे जो टॉल है और राउंड है। मैं आपको नौ बच्चे दिखाता हूं, देखो ये वाला टॉल है और राउंड है, टॉल है और राउंड है। टॉल के लिए एक टी कम से कम कैपिटल होना चाहिए और राउंड के लिए एक आर कम से कम कैपिटल होना चाहिए। तो यहां पे भी ये कैपिटल, ये भी टॉल और राउंड है, ये भी टॉल और राउंड है, ये भी टॉल और राउंड है, लेकिन ये नहीं है because दोनों आर छोटे हैं। ये भी टॉल और राउंड है, ये भी नहीं है, ये भी टॉल और राउंड है, ये भी टॉल और राउंड है, ये भी नहीं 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 है और ये है। तो ऐसे आपको नौ बच्चे, नौ पॉसिबिलिटीज मिलेंगी, नौ बच्चे नहीं, नौ पॉसिबिलिटीज मिलेंगी जो टॉल और राउंड होंगी। ऐसे ही आपको तीन पॉसिबिलिटी मिलेंगी जो कि टॉल लेकिन रिंकल्ड होंगी। ऐसे ही आपको तीन पॉसिबिलिटी मिलेंगी जो कि शॉर्ट होंगी लेकिन राउंड होंगी। और ये आखिरी वाले भाई साहब, ये आखिरी वाले भाई साहब इकलौते हैं जो शॉर्ट भी हैं और रिंकल्ड भी है। शॉर्ट का मतलब क्या होता है कि भैया दोनों कैपिट, दोनों टी स्मॉल होने चाहिए, और रिंकल्ड का मतलब क्या है, दोनों आर भी छोटे होने चाहिए। समझ गए? ओके ओके। तो ये हमारे पास F2 जनरेशन हो गई। अब F2 जनरेशन में भी इन्होंने वही सेम बातें देखी कि भैया एक तो कुछ करेक्टर डोमिनेंट होते हैं, कुछ रिसेसिव होते हैं, कुछ करेक्टर जो एक जनरेशन से चले जाते हैं वो अगले जनरेशन में वापस भी आ जाते हैं। लेकिन इनको एक और करेक्टर देखने को मिला और वो है कि लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट, जो कि आगे आ भी रहा है, इनको देखने को मिला कि कोई एक करेक्टर दूसरे करेक्टर को कभी भी इन्फ्लुएंस नहीं करता। क्या यह कहना होगा सही कि चाहे कोई टॉल हो या कोई शॉर्ट हो, उसके राउंड और रिंकल्ड होने से कोई फर्क नहीं पड़ता? ट्रू और फॉल्स? ट्रू और फॉल्स? हाँ जी, अगर कोई टॉल है और कोई शॉर्ट है, उसका कोई फर्क नहीं पड़ता। अच्छा एक बात बताओ, एक लड़की है, ऐसे भावनाओं में मत बह जाना, एक लड़की है जिसकी बिल्ली जैसी आंखें हैं, ठीक है, ठीक है, बताओ उसके बाल कैसे होंगे, जल्दी से बताओ। एक लड़की जिसकी भूरी भूरी आंखें, बिल्ली जैसी आंखें, उसके बाल कैसे होंगे? उसके बाल ब्राउन होंगे, उसके बाल ब्लैक होंगे, उसके बाल गोल्डन होंगे, उसके बाल ही नहीं होंगे। आप बताओ, तो क्या आप इसका आंसर दे सकते हो? आंसर है आप इसका आंसर नहीं दे सकते हो, आप इसका आंसर नहीं दे सकते हो। क्यों नहीं दे सकते हो? क्योंकि आंखों के रंग का बालों के रंग से क्या लेना देना, आंखों के रंग का बालों के टेक्सचर से क्या लेना देना। अगर मैं बोलूं एक बच्चा है जिसका ब्लड ग्रुप ए है, पता उसकी हाइट क्या होगी, तो कैसे बता दोगे उसकी हाइट क्या होगी? क्योंकि बालों का रंग का, हाइट का, हाइट का, ब्लड ग्रुप का दो करेक्टर एक दूसरे से बिल्कुल भी इंडिपेंड, अ, डिपेंडेंसी एक दूसरे पे शो नहीं करते हैं। इसी से हमारे पास मेंडल जी के तीन लॉ आते हैं, दो यहां लिखे हुए हैं, एक हम लिख देंगे। पहला है law of segregation. Law of segregation कहता है कि every individual possess a pair of alleles, यानी कि हमारे पास जब भी कोई करेक्टर जाएगा तो हमेशा पेयर में जाएगा, पेयर में, अकेला कैपिटल टी नहीं जाएगा, अकेला स्मॉल टी नहीं जाएगा, कैपिटल टी स्मॉल टी जाएगा या कैपिटल टी कैपिटल टी जाएगा या स्मॉल टी स्मॉल टी जाएगा। During gamete formation a gamete receives only one trait from the allele, यानी एक एलील से एक ही ट्रेट जाता है, जो कि आपने नोटिस किया होगा। जैसे यहां पे कैपिटल टी कैपिटल टी एक हो गया पूरा, इससे एक ही गया था, कैपिटल टी गया था, और यहां पे भी कैपिटल टी कैपिटल टी या स्मॉल टी कैपिटल टी से एक गया था, तो हमेशा एक ही ट्रेट जाएगा, वो हम वैसे भी जानते हैं, वो हम वैसे भी जानते हैं, बट इस लॉ को हम लोग लॉ ऑफ सेग्रीगेशन कह देते हैं। फिर आता है लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट। ये मैंने आपको बताया, ये लॉ कहता है कि जो करेक्टर्स होते हैं वो एक दूसरे से सेपरेटेड रहते हैं, कोई किसी के साथ जाए ऐसा नहीं है। टॉल वाला अलग है, शॉर्ट वाला, टॉल वाला अलग है, राउंड वाला अलग है, कलर वाला अलग है, ब्लड ग्रुप वाला अलग है, इनका आपस में कोई लेना देना नहीं है। बात समझ में आ गई? ओके, इनका आपस में कोई लेना देना नहीं है। यस, बिल्लो बग्गे बिल्ले आधा की करेंगी। यस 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 यस, इनका आपस में कोई लेना देना नहीं है। डन हो गया, डन हो गया। आगे अच्छा, एक और लॉ आता है जिसको हम लॉ ऑफ डोमिनेंस कहते हैं। लॉ ऑफ डोमिनेंसी क्या होता है, मैं आपको बोल देता हूं, कहीं लिखना लिख लो।
लॉ ऑफ डोमिनेंसी के हिसाब से कुछ कैरेक्टर डोमिनेंट होते हैं जो अपनी प्रेजेंस दूसरे कैरेक्टर्स के सामने भी शो कर सकते हैं, लेकिन कुछ कैरेक्टर्स रिसेसिव होते हैं which can only show their presence in the presence of similar characters. जैसे कैपिटल टी और स्मॉल टी में कैपिटल टी अगर डोमिनेंट है तो वो स्मॉल टी के सामने भी अपनी प्रेजेंस शो कर सकता है, लेकिन अगर स्मॉल टी एक रिसेसिव कैरेक्टर है तो वो अपनी प्रेजेंस जो है सिर्फ और सिर्फ शो कर पाएगा जब उसके जैसे सिमिलर लोग वहां पे होंगे, जब उसके जैसे सिमिलर लोग वहां पे होंगे। बात समझ में आती है? ठीक है, चैप्टर को समाप्त करें। हाँ, लॉ बेटा आ जाते हैं, इंपॉर्टेंट है, पूछ सकते हैं, ठीक है, लिख, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। लेकिन इस चैप्टर को समाप्त करते हैं और बात करते हैं कि भैया ह्यूमंस में सेक्स कैसे डिटरमाइन होता है। चलो सबसे पहले एक सवाल पूछता हूं, घर में लड़का होगा या लड़की, ये किसके हाथ में है? पापा के हाथ में है या मम्मी के हाथ में? जल्दी बताओ, घर में लड़का होगा या लड़की, ये किसके हाथ में है? पापा के हाथ में है, मम्मी के हाथ में? मेल पेरेंट के पास जो स्पर्म होता है उसमें जो क्रोमोसोम के पेयर होते हैं वो एक्स वाई होते हैं। फीमेल पेरेंट जिसको हम मम्मी कहते हैं, माँ भी कहते हैं, मदर भी कहते हैं, मॉम भी कहते हैं, बच्चे कह रहे हैं पापा के हाथ में। मैं अगर बोलूं किसी के भी हाथ में नहीं है तो, तो क्या मैं सही कह रहा हूं, गलत कह रहा हूं? है ना, है ना? आप कह रहे हो पापा के हाथ में, आंसर है पापा के हाथ में भी नहीं है, बिकॉज ये तो किसी के भी हाथ में नहीं है कि घर बेटा अगर पापा के हाथ में होता तो घर में मन चाहा बच्चा नहीं पैदा हो रहा होता। अगर उनको लड़की चाहिए तो लड़की पैदा हो रही है, लड़का चाहिए तो लड़का पैदा हो रहा है, तो ये तो किसी के भी हाथ में नहीं है बेटा, ऑब्वियस सी बात है, किसी के भी हाथ में नहीं है बेटा। कैसी बातें करते हो, पता नहीं क्यों तुम आधी अधूरी नॉलेज लेते हो। आप मुझे बताओ ये पापा के हाथ में कैसे है, ये पापा के बस में कैसे है घर में बच्चा पैदा जो होगा वो लड़का होगा या लड़की? Because during mating, during sex between male and female, जो स्पर्म मेल से फीमेल बॉडी में एंटर करता है, क्या फादर को पता होता है उसमें एक्स क्रोमोसोम, क्रोमोसोम जा रहा है या वाई क्रोमोसोम जा रहा है? ऑब्वियस सी बात है नहीं। तो ये तो बेटा किसी के भी हाथ में नहीं है बेटा। बात समझ में आई? अब सुनो, अगर जेनेटिकली पूछा जाए, अगर जेनेटिकली पूछा जाए कि ये किसके कंट्रोल में है, तो जीन्स के अकॉर्डिंग, जेनेटिक्स के अकॉर्डिंग ये मेल यानी फादर के कंट्रोल में है, क्योंकि जो फीमेल पेरेंट होते हैं उनमें जो सेक्स क्रोमोसोम होता है they are identical which is X X chromosome. Obvious सी बात है, एक्स एक्स लिखा नहीं होता है, एक क्रोमोसोम बड़ा होता है एक छोटा होता है। जैसे एक्स क्रोमोसोम बड़ा होता है तो इसमें दोनों सेम साइज के हैं तो उनको हम एक्स एक्स क्रोमोसोम बोलते हैं। इसमें एक क्रोमोसोम छोटा है अलग शेप का, एक बड़ा है तो इसको एक्स वाई क्रोमोसोम कह देते हैं। अब होता क्या है, कि अगर मेल पेरेंट से एक्स क्रोमोसोम आया और फीमेल पेरेंट से भी एक्स क्रोमोसोम आया तो बच्चों मुबारक हो, घर में लड़की होगी। क्यों भाई? क्योंकि एक्स एक्स मीन्स लड़की। अच्छा, अगर मेल से ये वाला एक्स आया और फीमेल से ये वाला एक्स आया तो मुबारक हो बेटा, घर में फिर से एक लड़की होगी। लेकिन अगर फादर से वाई आया और मदर से एक्स आया तो बेटा मुबारक हो, घर में लड़का होगा। लेकिन अगर ये वाला वाई आया, ये वाला एक्स आया तो बेटा फिर से मुबारक हो, घर में लड़का होगा। ऑब्वियस सी बात है, हमने ये नहीं बोला है कि यहाँ पे चार बच्चे पैदा किए गए हैं, हमने ये नहीं बोला है, हमने सिर्फ इतना बोला है कि यहाँ पे पॉसिबिलिटीज चार हैं, उन चार में से देखा जाए तो दो ही पॉसिबिलिटी है, बिकॉज ये पॉसिबिलिटी तो सेम है। यानी कि एक गर्ल चाइल्ड और एक बॉय चाइल्ड होने की जो पॉसिबिलिटी है वो इक्वल है। यानी कि एक गर्ल चाइल्ड और एक बॉय चाइल्ड होने की जो पॉसिबिलिटी है वो एक ह्यूमन में वो इक्वल पॉसिबिलिटी है। और जेनेटिकली देखा जाए तो ये मेल का क्रोमोसोम डिसाइड, मेल नहीं डिसाइड करेगा, मेल का क्रोमोसोम डिसाइड करेगा कि घर में मेल चाइल्ड होगा या फीमेल चाइल्ड होगा। यस और नो? इतनी बात समझ में आई? 50-50% चांसेस हैं, वन इज टू वन रेशियो है। चलो एक क्वेश्चन पूछता हूं, अगर चांसेस 50-50% हैं तो लास्ट 10 साल पहले, अब तो खैर बहुत बेहतर हालात हैं, लास्ट 10 साल पहले ये केस स्टडी में सवाल पूछा जा सकता है, अगर मेल और फीमेल के होने के चांसेस 50-50% हैं तो लास्ट 10 साल पहले के डेटा के हिसाब से फीमेल्स का अमाउंट, फीमेल्स का जो सेक्स रेशियो है मेल पे, वो इंडिया में बहुत कम क्यों था? बताओगे वो इतना कम क्यों था? हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, वो इतना कम क्यों था? बताइए, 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 बताइए। यस, बहुत सही, बहुत सही। 25,000 लाइक, 25,000 लाइक कर दो आज, हो जाए। हम्म बेटा, क्योंकि फीमेल फीटिसाइड बहुत हुआ करता था पहले। पहले गर्ल चाइल्ड को पैदा होने से पहले ही मार दिया जाता था। कुछ ऐसे लोग थे जो पढ़े लिखे नहीं थे, आपको पता है, उनके अकॉर्डिंग फीमेल बोझ होती थी, एटसेट्रा एटसेट्रा। अब लोग खैर बहुत ज़्यादा जागरूक हो, जागरूक क्या, पढ़े लिखे हो गए, जागरूक क्या होना है इसमें, पढ़े लिखे हो गए हैं, तो अब ये बहुत कम हो गया है। कई जगहों पे शायद मुझे नहीं पता अभी भी होता ही होगा, बट मेजरली अब ये नहीं होता है, फीमेल फीटिसाइड नहीं होता है, और इसके ऊपर तो बहुत स्ट्रिक्ट कानून भी बन गए हैं, तो अब सेक्स रेशो फिर भी बहुत बेहतर हो गया है। बात समझ में आई? तो ये हमारा पहला चैप्टर आज खत्म होता है, और चैप्टर हमारा खत्म होता है, चैप्टर का नाम था हेरिडिटी, चैप्टर का नाम था हेरिडिटी। बात समझ में आती है? बात समझ में आती है? अगले चैप्टर पे चल रहे हैं, अगले चैप्टर पे चल रहे हैं। हाँ बेटा ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, हर स्टेट में होता था ये, कोई एक स्टेट का नाम मुझे नहीं लगता लिखना चाहिए हमें, हर स्टेट में होता था ये, है ना, लेकिन अब ये बहुत बेहतर हो चुका है। ठीक है, बहुत ही प्यारा चैप्टर है कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन, बहुत ही प्यारा चैप्टर है कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन। ठीक है, चलें आज बढ़े आगे। बेटा एल एल क्या होता है? देखो एल एल का मतलब पेयर ऑफ करेक्टर्स, मतलब करेक्टर जो आ रहे हैं, कैपिटल टी, ये जो स्मॉल टी है, इनको हम एल एल ही तो कहते हैं। हाँ हाँ, रिप्रोडक्शन, अरे यार रिप्रोडक्शन ऑब्वियसली बात है, रिप्रोडक्शन क्यों नहीं कराएंगे बेटा। अगर हम रिकैप ले पिछले वाले चैप्टर का, तो हमने पढ़ा कि हेरिडिटी में, हेरिडिटी क्या है, माँ बाप से करेक्टर बच्चों में आना। दो प्रकार के हो सकते हैं ये करेक्टर्स, एक्वायर्ड और इनहेरिटेड, और ये दिखने और ना दिखने के हिसाब से जीनोटिपिक और फिनोटिपिक हो सकते हैं। फिर हमने देखा कि मेंडल जी ने पी प्लांट एक्सपेरिमेंट किया। मेंडल जी ने पी प्लांट क्यों चुना? दो रीजन थे। उन्होंने मोनो हाइब्रिड और डाई हाइब्रिड क्रॉस किया, जिससे उनको तीन लॉ मिले, law of segregation, law of independent assortment और लॉ ऑफ डोमिनेंसी। फिर हमने पढ़ा कि मेल और फीमेल में सेक्स कैसे डिटरमाइन होता है। ठीक है जी, बढ़े आगे, बढ़े आगे, चलो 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 चलो, डाई हाइब्रिड क्रॉस हो गया, हो गया, हो गया, डन है, चलो ठीक है। हाँ ऑब्वियस बात है बेटा, कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन के बाद बेटा देखो मैं आपको पहले चैप्टर पढ़ा रहा हूँ क्योंकि आपको पता है biology बहुत ज़्यादा बड़ी है। मैम ने भी कल आपको बहुत सारे क्वेश्चंस करवाए, वो आज भी आपको क्वेश्चन करवाएंगे, कल भी क्वेश्चन करवाएंगे। और जो हम लोग मोस्ट मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन लेके आएंगे, सॉरी सैंपल पेपर लेके आएंगे, उसमें biology भी होगी, तो वहाँ पे भी क्वेश्चन अपने आप में बहुत सारे रिपीट होंगे ही होंगे। जब हम सैंपल पेपर करवाएंगे उसमें भी biology होगी, ऑब्वियसली बात है, तो बहुत सारे क्वेश्चन वहां पे भी रिपीट होंगे ही होंगे। ठीक है, चलो डन डन डन। शुरुआत करते हैं अगले चैप्टर की आज, और चैप्टर का नाम है कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन। आप पहले चैप्टर का एक फ्रेमवर्क समझते हैं। यहाँ पे प्यारा सा, इतना प्यारा सा यहाँ पे आपको पता है एक पौधा बैठा हुआ है। इस पौधे का नाम अगर आपको पता हो तो इस पौधे का नाम क्या है? Touch me not. Blood group के बारे में मैंने आपको ओवरव्यू दे दिया था बेटा, आपने शायद मिस कर दिया कि आई ए वाला डोमिनेंट होता है, आई बी वाला डोमिनेंट होता है, लेकिन आई ओ वाला रिसेसिव होता है। अब कौन सा आएगा उसके हिसाब से ब्लड ग्रुप डिफाइन हो जाएगा। चलिए कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन का मतलब समझते हैं। पहली बात तो कंट्रोल का मतलब क्या है। अगर मैं आपकी तरफ बॉल फेंकता हूं, अगर मैं आपकी तरफ एक बॉल फेंकता हूं तो आपको अपना हाथ ऊपर उठा के बॉल को कैच करना है। तो मैं कितना हाथ ऊपर लेके जाऊं, अपनी उंगलियों को कितना मैं पकड़ूं ताकि बॉल मेरे पास क्या हो जाए, कैच हो जाए। मुझे कब हाथ बंद करना है, कब हाथ खोलना है, कितनी फिंगर्स को मुझे बंद करना है ताकि बॉल कैच हो जाए। तो इस पूरी चीज को हम कंट्रोल कहेंगे। मतलब एक एग्जांपल दिया मैंने कंट्रोल का। अगर आप चल रहे हो, सीढ़ियां आई, कितना पैर मुझे ऊपर उठाना है, कितना कब मुझे पैर को नीचे करना है, दिस इज कंट्रोल. लेकिन कोऑर्डिनेशन क्या होता है? जब हम एक से ज्यादा फंक्शंस को एक साथ परफॉर्म कर रहे होते हैं, इसे कोऑर्डिनेशन कहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे अगर आप खाना खा रहे हो, बड़ी गहरी बात करना जा रहा हूं, ध्यान से सुनना। अगर आप खाना खा रहे हो खाना खाते वक्त सबसे पहले आप खाने के निवाले को उठाते हो, फिर आप उसे देखते हो, फिर आप उसे कहीं ना कहीं इन, ना चाहते हुए भी स्मेल कर रहे होते हो, और फिर जब आपके मुंह में जाता है तो आप उसको टेस्ट करते हो। दिस इज कोऑर्डिनेशन इन सारी चीजों के बीच में। अब इमेजिन करो ये कोऑर्डिनेशन बिगड़ जाए तो क्या होगा। इमेजिन करो ये कोऑर्डिनेशन बिगड़ गया तो क्या होगा। फॉर एन एग्जाम्पल, अगर आपने खाने का निवाला उठाया और जब आपने खा लिया, खाने के बाद अगर आपको वो दिखा तो क्या ये नुकसानदेह हो जाएगा? आपने खाने का निवाला खा लिया, मान लो कोऑर्डिनेशन नहीं हो रहा है और आपको खाना खाने के बाद दिखा, अरे इसमें तो छिपकली थी, खाने के बाद दिखा आपको, या खाने के बाद आपको उसकी स्मेल आई, अरे ये तो सड़ गया था, तो प्रॉब्लम हो जाएगी। पॉइंट समझ में आया? इसलिए बहुत जरूरी है कि हमारे सारे बॉडी पार्ट्स में कोऑर्डिनेशन भी रहे, कोऑर्डिनेशन भी रहे। एक और एग्जांपल के तौर पे अगर आपके सामने गड्ढा आ जाता है, आपको उस गड्ढे को पार करना है, तो आपकी आंखें और आपके पैर के बीच में कोऑर्डिनेशन होना चाहिए। अगर आपकी आंखों ने गड्ढा देख तो लिया लेकिन पैरों ने उसके साथ कोऑर्डिनेट करके छलांग नहीं मारी तो आप गड्ढे में गिर जाओगे। बेटा शराब पीने के बाद आप सबको पता है कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन बिगड़ जाता है, स्टीयरिंग जो है गाड़ियों का इधर उधर मुड़ जाता है, फुटपाथ पर चला जाता है, लोग मर जाते हैं। बेटा बात समझ रहे हो, मैंने किसी का नाम नहीं लिया, फुटपाथ पर चढ़ जाते हैं लोग, मर जाते हैं बेटा। तो शराब पी के एक प्रॉब्लम होती है, क्योंकि शराब पीने से हमारा दिमाग जो हमारे पूरे बॉडी का कोऑर्डिनेशन सिस्टम है, कंट्रोल सिस्टम है, वो बाकी सारे ऑर्गन्स में कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन नहीं कर पाता। और तो ये मैंने आपको एक ओवरव्यू दिया कि हम इस चैप्टर में क्या पढ़ने वाले हैं, कि कोई भी बॉडी पार्ट जो है वो कैसे कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेट होते हैं आपस में। 25,000 लाइक हो चुके हैं, अगला टारगेट है 30,000 लाइक, 30,000 लाइक करना है जल्दी से, ठीक है जी। चलो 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 ठीक है। अब कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन में सबसे पहले अगर हम लोग बात करें, कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन अभी नहीं, कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन में सबसे पहले अगर बात करें तो क्या प्लांट्स में कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन, यानी कि जो आ, हमने अभी जो पढ़ा प्लांट्स में वो कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन अलग अलग प्रकार के मूवमेंट से होती है। प्लांट्स में जो मूवमेंट है वो दो प्रकार की हो सकती है, पहली जिसमें आपको ग्रोथ देखने को मिलेगी और दूसरी जिसमें आपको ग्रोथ देखने को नहीं मिलेगी। पहली जिसमें आपको प्लांट्स में ग्रोथ देखने को मिलेगी और दूसरी जिसमें आपको प्लांट्स में ग्रोथ देखने को नहीं मिलेगी। आओ एग्जाम्पल से समझते हैं, ठीक है जी। सबसे पहले आ रहा है ऐसे मूवमेंट जिनमें आपको ग्रोथ देखने को नहीं मिलेगी। जिन मूवमेंट्स में प्लांट्स के कोई ग्रोथ नहीं होती है उनको हम लोग नैस्टिक मूवमेंट्स कहते हैं। क्या कहते हैं? नैस्टिक मूवमेंट्स। एग्जाम्पल के तौर पे अभी जो फ्रंट पेज पे फोटो लगी हुई थी टच मी नॉट प्लांट की, जब आप टच मी नॉट प्लांट को छूते हो वो अपने पत्तियां बंद कर लेता है। पिचर प्लांट देखा होगा आपने, उसके अंदर कीड़ा आता है, वो अपने ढक्कन को बंद कर लेता है।
पॉइंट इज, पॉइंट इज कि वहां पे कोई ग्रोथ नहीं देखने को मिल रही है हमें, सिर्फ मूवमेंट हो रही है। हम प्लांट्स की बात कर रहे हैं, इंसानों में तो ये बड़ा कॉमन है। अगर मैं ऐसे ऐसे करके अंगूठा हिला रहा हूं, ऐसे ऐसे करके उंगली हिला रहा हूं, तो क्या मेरी बॉडी में कोई ग्रोथ हो रही है? ऐसे करने से कौन सी ग्रोथ? अरे यार, अरे यार, ऐसे करने से कौन सी ग्रोथ होती है आप मुझे बताओ? कोई ग्रोथ नहीं हो रही है। तो प्लांट्स में भी कुछ ऐसे मूवमेंट्स होते हैं जिनका ग्रोथ से कोई लेना देना नहीं है, उनको हम लोग नैस्टिक मूवमेंट्स कहते हैं। क्या कहते हैं? Nastic movements. नैस्टिक मूवमेंट्स दो प्रकार के हो सकते हैं। नैस्टिक मूवमेंट्स दो प्रकार के हो सकते हैं। पहला होता है थिग्मोनैस्टिक। थिग्मोनैस्टिक मूवमेंट वो होता है जिसमें स्टिमुली, स्टिमुली समझते हो? स्टिमुली का मतलब होता है चेंजेस जिस पे हम रिस्पॉन्स करते हैं। ऐसे कोई भी चेंज जिस पे हम रिस्पॉन्स देते हैं उसको हम स्टिमुली कहते हैं, ठीक है। तो थिग्मोनैस्टिक क्या होते हैं? जिसमें स्टिमुली हमारा टच होता है, जिसमें स्टिमुली हमारा टच होता है, जैसे कि, जैसे कि, जैसे कि टच मी नॉट प्लांट, जैसे कि पिक्चर प्लांट। पिक्चर प्लांट में जैसे कीड़ा आता है टच करता है वो ढक्कन को बंद कर लेता है। फिर एक होता है फोटोनेस्टिक। फोटोनेस्टिक क्या होता है भाई? फोटोनेस्टिक ऐसा मूवमेंट है जिसमें कोई ग्रोथ नहीं हो रही है और स्टिमुली जो है वो लाइट है। आपने रात की रानी का नाम सुना है? रात की रानी, कितने बच्चों ने रात की रानी का नाम सुना है? रात की रानी सुना है ना? रात की रानी, हम्म, रात की रानी को चमेली का फूल भी कहते हैं, शायद इंग्लिश में इसको मून फ्लावर कहते हैं। मून फ्लावर के साथ क्या होता है, जैसे ही सनलाइट चली जाती है ये खिल जाता है, जैसे ही सनलाइट जो है वो वापस आती है बंद हो जाता है। तो इसमें कोई ग्रोथ नहीं होती है, लेकिन लाइट इसके लिए स्टिमुली होती है। तो ऐसे मूवमेंट को हम लोग फोटोनास्टिक मूवमेंट कहते हैं। समझ गए? ऐसे movements are known as photonastic movements. तो नास्टिक मूवमेंट्स क्या है? ऐसे मूवमेंट्स जिनमें कोई ग्रोथ नहीं होगी लेकिन बॉडी में मूवमेंट देखने को मिलेगी, समझे? अब यहां पे एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखा हुआ है कि जो नास्टिक मूवमेंट्स होते हैं जनरली ये कैसे होते हैं, इनमें ना जो सेल्स होते हैं वो पानी को लूज कर देते हैं। जैसे टच मी नॉट प्लांट की जो लीव्स होती है और जो लीव स्टॉक होती है उसमें ना कुछ बीच में सेल्स होते हैं। वैसे तो इन सेल्स को हम लोग पिलवीनी सेल कहते हैं, बट अभी के लिए आप छोड़ दो। इनमें ना कुछ सेल्स होते हैं, जैसे आप इन्हें टच करते हो इन सेल से पानी का लॉस हो जाता है। समझो डायग्राम वाइज होता क्या है, यहां पे ये छोटे छोटे अगर आपको दिख पा रहे हो, अगर मैं जूम कर पाऊं पता नहीं इसको, यहां पे छोट, ये जूम नहीं हो रहा है शायद, ओहो ये क्या हो गया, यहाँ पे छोटे छोटे आपको कुछ सेल्स देखने को मिलेंगे, ये येलो येलो से, इनको प्यूलविनी सेल कहते हैं। जब आप टच मी नॉट प्लांट को टच करते हो तो इन सेल से पानी का लॉस हो जाता है। अब जैसे इन सेल से पानी का लॉस होता है, जैसे इन सेल से पानी का लॉस होता है, ये सेल श्रिंक हो जाते हैं, श्रिंक होके पत्ती को बंद कर लेते हैं, श्रिंक होके पत्ती को बंद कर लेते हैं, तो यहाँ पे कोई ग्रोथ नहीं होती है। तो इसलिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, for the movement to happen, movement करने के लिए यहाँ पे इनके अंदर कुछ सेल्स होते हैं जिनके अंदर पानी भरा होता है और पानी का लॉस होने की वजह से वो वो सेल जो है वो श्रिंक हो जाते हैं। इतना समझ में आता है? इतना समझ में आता है? सर पोल देखो, पोल क्या है भाई, पोल क्या है? थर्टी लाइक कर दो सर, फिर गाना सुनाएंगे। ओहो यार पोल वाले भैया लाइक के चक्कर में क्या करवा देते हैं हमसे। चलो ठीक है, चलो ठीक है, चलो ठीक है, चलो ठीक है, ठीक है, ठीक है। अब अगला, अच्छा आपने नोटिस किया हमने क्या बात की थी? हमने बात की थी कि जो मूवमेंट होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं प्लांट्स में। प्लांट्स की बात हो रही है, प्लांट्स की बात हो रही है, एक जिसमें ग्रोथ होता है और एक जिसमें ग्रोथ नहीं होता है। अब जिनमें ग्रोथ होता है उनको हम लोग कौन से मूवमेंट कहते हैं? ट्रॉपिक मूवमेंट्स कहते हैं। जिनमें ग्रोथ होता है उनको हम लोग कौन से मूवमेंट बुलाते हैं? ट्रॉपिक मूवमेंट्स बुलाते हैं। यानी प्लांट्स में ग्रोथ होना भी एक प्रकार से मूवमेंट का हिस्सा है। अब ये अलग-अलग प्रकार का हो सकता है। पहला है फोटोट्रॉपिज्म। फोटोट्रॉपिज्म एक ऐसा ट्रॉपिक मूवमेंट है जिसमें ग्रोथ होगी और स्टिमुली जो होगी वो लाइट होगी। जनरली ये लाइट की तरफ होता है, बट एक बात बहुत ध्यान से सुनना, नेगेटिव फोटोट्रॉपिज्म अगर लिखा हुआ है कहीं पे, नेगेटिव फोटोट्रॉपिज्म, तो नेगेटिव फोटोट्रॉपिज्म में जो ग्रोथ होगी वो अगेंस्ट लाइट हो जाएगी, अगेंस्ट लाइट हो जाएगी। नेगेटिव फोटोट्रॉपिज्म वर्ड अगर कहीं पे लिखा हुआ है तो उसमें जो ग्रोथ होगी वो अगेंस्ट लाइट हो जाएगी। और अगर कहीं पे सिर्फ फोटोट्रॉपिज्म या पॉजिटिव फोटोट्रॉपिज्म लिखा हुआ है तो उसमें लाइट के तरफ ही होगी। समझ गए? अगर समझ गए तो थम्स अप दे दो। अगर कहीं पे लिखा हुआ है, जैसे आपको सबको पता होगा जो प्लांट की स्टेम होती है, स्टेम शूट वाला हिस्सा जो होता है वो लाइट के तरफ ग्रो करता है, लाइट के तरफ, तो ये फोटोट्रॉपिज्म है या कह लो पॉजिटिव फोटोट्रॉपिज्म है। बात समझ में आई? लेकिन अगर कहीं पे नेगेटिव फोटोट्रॉपिज्म लिखा हुआ है तो इसका मतलब है कि जो जो लाइट के अगेंस्ट कोई बॉडी पार्ट ग्रोथ कर रहा है, जैसे for example roots, although roots जो है वो ग्रेविटी या वाटर की तरफ करते हैं, लेकिन लाइट के रिस्पेक्ट में देखा जाए तो वो हमेशा ऑपोजिट जाती हैं। तो अगर कोई ट्रॉपिक मूवमेंट, ग्रोथ का मूवमेंट में स्टिमुली लाइट है, उसको फोटोट्रॉपिज्म कह देंगे, जैसे कि शूट की ग्रोथ हो गई। अगर वहीं पे जियोट्रॉपिज्म हो रहा है तो मतलब प्लांट का कोई बॉडी पार्ट ग्रेविटी की तरफ ग्रो कर रहा है, उसके लिए स्टिमुली जो है वो ग्रेविटी है। अगेन नेगेटिव जियोट्रॉपिज्म और पॉजिटिव जियोट्रॉपिज्म। केमोट्रॉपिज्म में कोई भी बॉडी पार्ट, कोई भी हिस्सा केमिकल के, जैसे कि केमिकल की तरफ क्या ग्रोथ की बात करूं तो आई होप आपको पता हो, फर्टिलाइजेशन में अभी हम पढ़ेंगे रिप्रोडक्शन चैप्टर, उसमें जब पॉलन ग्रेन स्टिग्मा के ऊपर आते हैं, पॉलन ग्रेन स्टिग्मा के ऊपर आते हैं तो जल्दी से कमेंट सेक्शन पे स्पैम करो क्या ग्रो करता है। जब पॉलन ग्रेन्स स्टिग्मा पे आते हैं तो क्या ग्रो करता है, उसे क्या बोलते हैं? देखिए कितनों को पता है, देखिए कितनों को पता है कि वो क्या क्या ग्रो करते हैं जो कि हमारे ओवरी तक जाता है, उसको क्या बोलते हैं? वेरी गुड, उसको बोलते हैं पॉलन ट्यूब। बेटा कई बच्चे ओव्यूल लिख रहे हैं, उसको बोलते हैं पॉलन ट्यूब। और पॉलन ट्यूब कहां से होती हुई जाती है? स्टाइल से होते हुए जा-, अबे स्टाइल से होते हुए मतलब ऐसे ऐसे होके नहीं, वो रास्ते को स्टाइल बोलते हैं, अभी पढ़ा देंगे रिप्रोडक्शन चैप्टर में। स्टाइल से होते हुए जाती है। तो वहां पे भी क्या होता है, जब पॉलन ग्रेन ऊपर आता है तो नीचे ओवरी में कुछ केमिकल चेंजेस होते हैं जिसकी वजह से केमोट्रोपिज्म होता है। केमोट्रोपिज्म का मतलब है कोई भी बॉडी का पार्ट केमिकल की तरफ ग्रो कर रहा हो। फिर आता है हाइड्रोट्रोपिज्म। हाइड्रोट्रोपिज्म में हाइड्रो का मतलब यहाँ पानी है, पानी की तरफ ग्रो कर रहा हो। तो अगर आप एक बहुत बड़ा पौधा ले लो, यह सवाल पेपर में आया हुआ है, आंसर कमेंट सेक्शन पे दे देना। अगर आप एक बहुत बड़ा पौधा ले लो, गमला, सॉरी गमला ले लो, यहां पे अगर आप एक प्लांट को उगाओ जिसकी रूट्स यहां पे हो, जिसकी रूट्स यहां पे हो, लेकिन आप पानी यहां डालो रोज, है ना, हल्का सा पार्टीशन लगा दो यहां, पानी यहां डालो तो क्या होगा बताओ? रूट्स कहां ग्रो करेंगी, ए की तरफ ग्रो करेंगी या बी की तरफ ग्रो करेंगी? बताओ जी, रूट्स कहां पे ग्रो करेंगी, ए की तरफ ग्रो करेंगी या बी की तरफ ग्रो करेंगी? हाँ जी, हम्म, यस, रूट जो है वो बी की तरफ ग्रो करेंगे बिकॉज रूट्स को पानी की तरफ ग्रो करना पसंद है क्योंकि उनको पानी चाहिए होता है, ऑब्वियस सी बात है। तो रूट जो है वो पानी की तरफ जो है वो ग्रो करने लग जाएंगी, रूट जो है वो पानी की तरफ ग्रो करने लग जाएंगी, रूट जो है वो पानी की तरफ ग्रो करने लग जाएंगी। बात समझ में आई? ठीक है जी। अरे क्या हो गया, हाँ, तो ध्यान रखिएगा रूट जो है वो पानी की तरफ ग्रो करने लग जाएंगे। हमारे सब्सक्राइबर्स कितने हो गए? एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड, 93। देखो हम लोग 93.9 एक्चुअली, तो हम लोग 6000 सब्सक्राइबर दूर हैं। अगर आप में से 19,000 बच्चों में से किसी ने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाके प्लीज नीचे लाल बटन है यार, देखो आपका ना कोई पैसा लग रहा है लेकिन हमारे को खुशी मिल जाएगी, हमारा, हमारा, हमारा एनर्जी लेवल और बढ़ जाएगा। अगर आप चैनल को सब्सक्राइब कर देते हो, नीचे लाल बटन को बस दबाना है आपको और कुछ भी नहीं मेहनत करनी है, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर देनी है। आज की क्लास में नौ हजार सब, नौ लाख सब्सक्राइबर्स पूरे कर दो। मैं चाहता हूं मेरी आज वाली क्लास में 9 लाख सब्सक्राइबर पूरे हो जाएं। इतना प्यार दे सकते हो तो दे दो। आपके लिए देखो biology भी पढ़ा रहे हैं यहाँ पे आके। चलो लेकिन क्या आपको पता है एक प्रकार का ट्रॉपिक मूवमेंट और होता है जिसको हम लोग थिग्मोट्रॉपिक मूवमेंट या थिग्मोट्रॉपिज्म भी कहते हैं। थिग्मो का मतलब टच होता है, थिग्मो का मतलब टच होता है, तो थिग्मोट्रॉपिक मूवमेंट क्या हो गया, जो टच पे काम करेगा, यानी कि मूवमेंट, इसका मैं एग्जांपल भी दूंगा आपको, यानी कि movement towards touch, movement towards touch. Example के तौर पे आपने देखा होगा डेंट्राइल्स जो होते हैं अलोंग सपोर्ट, आपने देखा होगा मनी प्लांट बेटा सबके घर में होता है, मनी प्लांट सबके घर में होता है, मनी प्लांट सबके घर में होता है, और सबको ये गलत फहमी है कि उससे पैसा आता है। 94 हो गए हैं, देखो देखो कितना आसान है आपके लिए, 9 लाख आज ही कर दोगे आप, मुझे पता है। मनी प्लांट हमारे घर में क्यों आया था? मेरी मम्मी मनी प्लांट इसलिए लेके आई थी क्योंकि इससे घर में पैसा आता है। और मैं आपको एक बड़ी दुख भरी खबर सुनाता हूँ, मेरी मम्मी को किसने बोल दिया कि मनी प्लांट कभी भी खरीद के नहीं लगाते हैं, किसी के घर से चोरी करके लगाते हैं। आपको पता है ये बात? अगर पता है थम्स अप देना, अगर आपकी मम्मियों ने भी आपसे करवाया है तो थम्स अप देना। मैं शायद कॉलेज के फर्स्ट या सेकेंड ईयर में था, मेरी मम्मी को किसी ने बोल दिया कि भाई मनी प्लांट किसी के घर से चुरा के लगाना होता है। आपको पता है मैं पड़ोसियों के घर गया था कैंची लेके कि, और वहाँ पे ना उनकी बेल लटक रही थी ऐसे, और मैं वहाँ पे मनी प्लांट काटने गया था। सोचो कैसे कैसे काम करवाए गए हैं आपसे। अच्छा हुआ पकड़ा नहीं गया। मनी प्लांट काटा, घर में आया, बोतल में लगाया, थोड़ा बड़ा हो गया तो पेड़ पे लगाया। और बेटा जिस दिन मनी प्लांट लगाया था उसके बाद से हमारे घर में पैसे ही पैसे हैं बेटा, इतने अमीर हो। <laughs> ऐसा कुछ भी नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है बेटा। बट हाँ, मनी प्लांट यानी कि जो बेल होता, अच्छा ये सारे बच्चे भी हमारे साथ खेले खाए हैं, ओहो ये सारे बच्चे भी हमारे साथ खेले खाए हैं। अरे वाह, अरे वाह भाई, 94.5, 6000 सब्सक्राइबर दूर है बस, आपके पास बहुत ताकत है, आप कर दोगे आज वाली क्लास में। चलिए चलिए ठीक है। तो डेंट्राइल के अक्रॉस यानी कि जो हमारी बेलें होती हैं, जरूरी नहीं है कि मनी प्लांट की बेल की बात हो रही है, कोई भी बेल सपोर्ट के आसपास ग्रो करती है। अभी हम प्लांट हार्मोन पे पहुंचेंगे तो बताऊंगा ऐसा क्यों होता है, ऐसा क्यों होता है कि जो शूट है वो सनलाइट की तरफ ही ग्रो करती है, ऐसा क्यों हो रहा है कि बेल जो है वो टच के तरफ ही ग्रो करती है, ऐसा क्यों हो रहा है, आपको अभी 10-15 मिनट में ये बात बताने वाले हैं। ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। यहीं पे आ रहा है, यहीं पे आ रहा है। अब हम बात करते हैं प्लांट्स में हार्मोन्स के बारे में। देखो हार्मोन्स के बारे में बात करने से पहले मैं यहाँ पे बात करना चाहूंगा कि जो एनिमल्स होते हैं वो स्टिमुली पे यानी अपने आसपास के होने वाले चेंजेस पे बहुत फास्ट रिस्पॉन्स कैसे दे पाते हैं। जो प्लांट्स होते हैं वो स्टिमुली पे यानी अपने आसपास होने वाले चेंजेस पे बहुत फास्ट रिस्पॉन्स कैसे दे पाते हैं।
एनिमल्स, एनिमल्स, क्योंकि एनिमल्स के पास एक एक्स्ट्रा सिस्टम होता है जिसको नर्वस सिस्टम कहते हैं। अगर अभी मैं आपके घर पे, मैं लौंडों से बात कर रहा हूं, गर्ल्स प्लीज ये आपके लिए नहीं है, अगर मैं लौंडों के घर पे अभी आऊं और उनकी कमर पे ऐसे आके उंगली फेरूं तो उनको ऐसे झुरझुरी होएगी, लौंडों से बात कर रहा हूं, उनको ऐसे झुरझुरी होएगी, उनको ऐसे गुदगुदी सी होएगी, इतनी जल्दी रिस्पॉन्स दे दिया आपने, है ना। या मैं लौंडों के घर पे आऊं और उनके कमर पे ऐसे करके सुई मारूं तो उनकी उई निकल जाएगी, है ना। क्यों? क्योंकि बेटा हमारे बॉडी में हर जगह न्यूरॉन्स हैं, नर्वस सिस्टम है, जो बिजली की फॉर्म में, जो कि बिजली की फॉर्म में। अच्छा अच्छा तीस हजार हो गए, अच्छा अच्छा ठीक है ठीक है, सॉन्ग सुना रहा हूँ, पहले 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 वाला टॉपिक खत्म करते हैं, उसके बाद गाना सुनाऊंगा, ठीक है ठीक है ठीक है, उसके बाद गाना सुनाऊंगा, उसके बाद गाना सुनाऊंगा, पक्का पक्का सुनाऊंगा, पक्का सुनाऊंगा, सुनो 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 सुनो। लेकिन उनको ऐसे गुदगुदी हो रही है या उनकी उई निकल रही है, क्यों? क्योंकि हमारी बॉडी में हर जगह नर्वस सिस्टम है। मैं आपकी बॉडी में आपको कहीं पे भी टच करूं सिवाय बालों के और नाखूनों के या एक दो जगह और डेड सेल है, एक एक्सपेरिमेंट करें छोटा सा, सुनो सुनो सुनो, बड़ा मजेदार एक्सपेरिमेंट करने जा रहा हूं, जल्दी सारे साथ करेंगे और थम्स अप देंगे, ठीक है। जल्दी से अपने हाथ के इस वाले हिस्से पे, यहां पे एक चूटी काटो, आए है मजा आ गया, काटो एक बार, जल्दी काटो, चार पांच बार काटो चूटी, काटी, काट ली, जल्दी काटो, जल्दी काटो, काट ली। अब क्या करो, अब आप क्या करो, मेरे कहने पे अपने कोनी के नीचे वाला हिस्सा है जो मांस लटक रहा है आपकी कोनी के नीचे, इस पे चूटी काटो। भाई साहब आपको लगेगा आप डेडपुल बन गए, आपको लगेगा अरे भाई ये क्या हो रहा है। देखो मजा, अगर मजा आया ना तो भैया गुलाब का फूल सेशन पे लाइक और सब्सक्राइब करना है भैया। आज नौ लाख पे, नौ लाख पे लेके जाना है। यहाँ पे चूटी काटो, आए हाय दर्द हो रहा है, ये क्या हो रहा है सर। यहाँ पे चूटी काटो, इधर काटो, इधर इधर इधर, ये एल्बो के नीचे ना ये मांस लटक रहा है, ये लटकने वाले मांस पे चूटी काटो, भाई साहब कुछ भी नहीं हो रहा, ऐसा लग रहा है डेडपुल बन गए हम। मानते हो मानते हो मानते हो मानते हो? आपको पता है ऐसा क्यों हुआ? आपको पता है ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि हमारे एल्बो के नीचे वाले हिस्से पे यहाँ पे ना बहुत कम न्यूरॉन्स होते हैं, बहुत कम रिसेप्टर्स होते हैं। ये बात करेंगे हम। मैं ये बात क्यों शुरू कर रहा हूं, क्योंकि जो प्लांट्स होते हैं उनके पास नर्वस सिस्टम होता ही नहीं है, इसलिए उनके बॉडी के जो रिस्पॉन्सेज होते हैं वो बहुत ज्यादा स्लो होते हैं। In some cases exceptionally they are fast, जैसे पिचर प्लांट या touch me not plant, but बाकी सब केसेस में इनका रिस्पॉन्स बहुत स्लो होता है, क्योंकि प्लांट्स में जो कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन होता है वो सिर्फ और सिर्फ हार्मोन संभालते हैं। गुलाब आ गया, वो सिर्फ और सिर्फ हार्मोन संभालते हैं। Yes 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 yes, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। अब सुनो अब सुनो अब सुनो, हाँ ये टॉपिक खत्म हो जाए हार्मोन वाला, मुझे पता है तीस हजार पे मैंने आपको लाइक करने गाना सुनाऊंगा, चलो भोजपुरी सॉन्ग सुना दूंगा, ठीक है। भोजपुरी सॉन्ग मुझे एक ही आता है, आपको पता है, तो वो सबको वही आता है, जो भी पंजाबी आदमी से भोजपुरी सॉन्ग गवा रहे हो तुम लोग, चलो। लेकिन प्लांट हार्मोन्स जो होते हैं वो क्या होते हैं? हार्मोन्स क्या होते हैं? ऐसे केमिकल्स जो प्लांट की बॉडी में एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, प्लांट की बॉडी में एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं और they actually act as chemical messengers. अगर मैं हार्मोन्स को केमिकल मैसेंजर कह दूं तो कुछ गलत नहीं होगा, सही कह रहा हूं? केमिकल मैसेंजर्स कह दूं तो कोई गलत नहीं होगा। अच्छा एक बात बताओ, अगर मैंने आपको व्हाट्सएप से एक मैसेज भेजा तो मैसेज आपको व्हाट्सएप ने भेजा या मैंने भेजा? अबे मैंने भेजा, लेकिन व्हाट्सएप जो है बस वो एक कैरियर है, वो एक मैसेंजर है। व्हाट्सएप ने थोड़ी ना खुद से मैसेज बनाया। तो हार्मोन्स भी ना सिग्नल बनाते नहीं है, ये बस सिग्नल को एक जगह से दूसरी जगह कैरी करते हैं, ये केमिकल मैसेंजर्स होते हैं। अब प्लांट के अंदर जो मेनली हार्मोन्स होते हैं, पहला आया ऑक्सिन, बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑक्सिन प्लांट्स में शूट की टिप पे होता है, शूट की टिप पे होता है। ये हेल्प करता है प्लांट्स को ग्रो करने में और ये इन्वॉल्व होता है फोटोट्रॉपिज्म में। सच बोलूं तो फोटोट्रॉपिज्म के साथ साथ थिग्मोट्रॉपिज्म में भी इन्वॉल्व होता है। आओ जरा बात करते हैं कि प्लांट, ये एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवाने जा रहा हूं कि धूप यानी सनलाइट की तरफ, सनलाइट की तरफ कैसे प्लांट ग्रो कर जाता है। आओ जरा समझें। ये हमारे पास प्लांट है, ये एक्चुअली प्लांट की एक स्टेम है। पेपर में सवाल आएगा, याद करोगे कि दाढ़ी वाले ने सवाल करवाया था। सुन लो, सुन लो, सुन लो। यहां पे सनलाइट आई, प्लांट की स्टेम में, प्लांट के शूट में, स्टेम में ऑक्सिन्स होते हैं। जब सनलाइट प्लांट पे गिरती है तो पता होता क्या है? होता यह है कि जहां पे सनलाइट गिरती है ना, वहां पे ऑक्सिन्स कम रिलीज होते हैं, उनकी कंसंट्रेशन कम हो जाती है। यानी कि अगर सनलाइट इस तरफ गिर रही है तो इस तरफ ऑक्सिन्स जो है वो कम रिलीज होते हैं, कम एक्टिव हो जाते हैं, लेकिन ऑपोजिट साइड पे ऑक्सिन्स रिलेटिवली ज्यादा हो जाते हैं। तो यहां पे अगर ऑक्सीजन ज्यादा हो जाएंगे और यहां पे अगर ऑक्सीजन कम हो जाएंगे, तो जहां पे ऑक्सीजन ज्यादा हो जाएंगे वहां पे ग्रोथ बढ़ जाएगी और जहां पे ऑक्सीजन कम होंगे वहां पे ग्रोथ कम हो जाएगी। यस और नो? इधर अगर ऑक्सीजन, क्योंकि ऑक्सीजन सेल को डिवाइड करते हैं, एक्चुअली ये सेल की ग्रोथ करते हैं, लॉन्गर बनाते हैं, तो यहां पे ज्यादा लंबाई बढ़ जाएगी, यहां पे कम, जिसकी वजह से जो स्टेम है वो सनलाइट की तरफ ग्रो कर जाएगी, जिसकी वजह से जो स्टेम है वो सनलाइट की तरफ ग्रो कर जाएगी। बात समझ में आ गई? बात समझ में आ गई? तो इसलिए अब आप सोच रहे होगे कि सर मोस्टली प्लांट्स तो सीधे ग्रो करते हैं। हाँ भाई, वो खुली धूप में रखे जाते हैं ना, उन पे पूरे दिन में ओवरऑल हर जगह से धूप पड़ जाती है, इधर से भी, इधर से भी, इधर से भी, इधर से भी, इधर से भी। लेकिन अगर एक प्लांट इंडोर पड़ा हुआ है जिसपे एक ही तरफ से लाइट गिरती है, एनसीईआरटी में फोटो भी बनी हुई है, तो वो प्लांट एक तरफ ग्रो कर जाता है। यस और नो, यस और नो। फिर आता है हमारे पास जिब्रेलिन। जिब्रेलिन का काम क्या है? ये ग्रोथ ऑफ स्टेम में हेल्प करता है। ये आप एक प्रकार से कह लो ऑक्सीजन की मदद करता है, एक प्रकार से ऑक्सीजन की हेल्पर है ये, और ये भी स्टेम की ग्रोथ में हेल्प करता है। फिर आता है साइटोकिनिन्स। ये सेल डिवीजन को प्रमोट करता है, लेकिन मेनली ये फ्रूट्स और सीड्स में बैठा होता है। मेनली ये फ्रूट और सीड में बैठा होता है और ये सेल का डिवीजन प्रमोट करता है। सेल डिवीजन, सेल को बड़ा करना अलग बात है, सेल को बड़ा ये लोग करते हैं, लेकिन सेल को तोड़ता तोड़ता डिवाइड होगा तभी तो और बड़ा होगा, डिवाइड होगा तभी तो और बड़ा होगा, डिवाइड होगा तभी तो और बड़ा होगा। ये काम साइटोकिनिन्स का है। अच्छा चलो अब एक सवाल पूछता हूं, अब एक सवाल, एक बहुत प्यारा सवाल पूछता हूं, एक बहुत प्यारा सा, हाँ हाँ मुझे गाना याद है, मुझे गाना याद है, लेकिन लेकिन एक सवाल पूछता हूं। सवाल ये, क्या हमारी हाइट अगर जीवन में बढ़ती रहे, बढ़ती रहे, बढ़ती रहे, पांच हजार सब्सक्राइबर हैं, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो, आज नौ लाख सब्सक्राइबर पर लेके जाना है हमें इसको, पांच हजार रह गए बस बस। अब सुनो एक सवाल सुनो, अगर मैं इंसानों के रिस्पेक्ट से बात करूं, मान लो आपका एक बच्चा पैदा होता है, मान क्या लो होगा ही, सबका ही होगा, मन तो सबका अभी होगा <laughs> लेकिन मान लो आपका एक बच्चा पैदा होता है और उसकी हाइट चार फीट होती है, फिर पांच होती है, फिर छह होती है, आप खुश हो जाओगे। लेकिन एक बार आती है सात हो जाती है, फिर आठ फीट हो जाती है, फिर नौ हो जाती है, फिर दस हो जाती है, आपको घबराहट होगी नहीं होगी? क्या एक इंसान की हाइट अगर रुकेगी ही नहीं तो ये अच्छी बात है बुरी बात है? क्वेश्चन क्या है, अगर एक इंसान की हाइट रुकेगी ही नहीं तो ये अच्छी बात है बुरी बात है? जल्दी से बता दो। अगर एक इंसान की हाइट रुकेगी, हाँ इथाइलिन भी बताऊंगा बताऊंगा बताऊंगा, लेकिन अगर एक इंसान की हाइट रुकेगी ही नहीं तो ये अच्छी बात है बुरी बात है? ये अच्छी बात है बुरी बात है? बादशाह ओ बादशाह, बादशाह ए बादशाह, बादशाह ओ बादशाह, बादशाह। ठीक है, तो ये ऑब्वियस सी बात है, ये बुरी बात है। ये अच्छी बात कैसे हो सकती है? ये अच्छी बात कैसे हो सकती है? इंसान बड़ा ही होता रहे, पेड़ बड़ा ही होता रहे, हर एक पेड़ की पत्तियां बड़ी होती रहे बेटा, ये अच्छी बात नहीं है, ये अच्छी बात नहीं है। वो उसके सस्टेनेबिलिटी को कम कर देगा, वो उसके सर्वाइवल को डिफिकल्ट कर देगा। तो जितना ग्रोथ को करना इंपॉर्टेंट है उतना रोकना भी इंपॉर्टेंट है, जितना ग्रोथ को करना इंपॉर्टेंट है उतना ही ग्रोथ को रोकना भी इंपॉर्टेंट है। और ग्रोथ को रोकता कौन है? तो आंसर है A B A, A B A, यानी कि एब्सिसिक एसिड। ये ग्रोथ को रोकता है, ये ग्रोथ को रोकता है, ये पत्तियों को झड़वाता है, ये ग्रोथ को रोकता है, ये पत्तियों को झड़वाता है। Yes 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 yes. सुनो, लेकिन एक और हार्मोन है जो कि है इथाइलिन। एक्चुअली में ये गैस स्टेट में होता है, ये गैस स्टेट में होता है। क्या आपने ये कहावत सुनी भी है कि अगर एक पेटी में बहुत सारे आम कच्चे हों और एक पका हुआ आम रख दो तो वो बाकी सारे आमों को भी पका देता है बेटा? सुना है ना, सुना है ना, कैसे पका देता है? तो पहली बात तो आप कह सकते हो कि इथाइलिन का काम क्या होता है, ये रॉ फ्रूट्स को राइप करने में हमारी मदद करता है, ये रॉ चीजों को राइप करने में हमारी मदद करता है। सुना है ना आपने, सुना है ना, सुना है ना? कह रहे हाय गर्मी सुना दो, अरे वाह बेटा वाह, सुना है ना, सुना है ना। <laughs> आप सुनो भाई, आपने ये कहावत तो सुनी होगी सभी ने कि भैया एक पेटी के अंदर, एक पेटी के अंदर, एक पेटी के अंदर हमारे पास अगर एक पका हुआ आम रख दो तो बाकी सारे कच्चे आमों को पका देता है। सुना है ना? क्योंकि वो जो कच्चा पका हुआ आम होता है वो एक्चुअली में गैस रिलीज करता है जिसका नाम है इथाइलिन। आपको पता है ये बहुत भूतिया, भूतिया बोला है मैंने, भूतिया, ये ना बहुत भूतिया गैस होती है, भूतिया बोला है। कैसे? आपने आम को तोड़ भी लिया, आपने आम को तोड़ लिया, लेकिन पेड़ से टूटा हुआ आम भी एक हार्मोन रिलीज कर रहा है, है ना डरावना, और वो बाकी सारे आमों को पका रहा है, है ना डरावना। तो इसीलिए बेटा ध्यान रहे, ये बहुत ही खतरनाक हार्मोन होता है। इसलिए आपने देखा होगा केले वाले भैया जो केला बेचते हैं, नहीं वो दे दो जो भी आप अभी कह रहे थे थोड़ी देर पहले, हाँ कह रहे हैं 9000 लाइक पे क्लीन शेव हो जाएंगे। <laughs> बिल्कुल नहीं, नो बिल्कुल नहीं, नहीं नहीं नहीं, ऐसी गंदी बातें मत करो, ऐसी गंदी बातें मत करो। मैं क्लीन शेव हो गया ना, मेरा बच्चा मुझे नहीं पहचानेगा बेटा, पड़ोसियों को पापा पापा ना बोलने लग जाए। <laughs> सुनो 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 बेटा, इथाइलिन, इथाइलिन, इथाइलिन एक ऐसा हार्मोन है जो गैस की स्टेट में निकलता है और कच्ची, कच्ची चीजों को पकाने में मदद करता है। बात समझ में आती है? बात समझ में आती है? डन है, डन है, चलो चलो ठीक है, ठीक है। आप लोगों ने बेटा 30,000 लाइक पे गाना सुनाने को, यार ये कहाँ फंसा देते हैं मेरे को बोला था, तो आ, मैं केले वाला एग्जाम्पल ले रहा था, सॉरी। आपने देखा होगा केले वाले भैया जो केला बेचते हैं, जब उनके केले के एक गुच्छे में अगर नोटिस किया थम्स अप देना, अगर एक केला सड़ जाता है तो वो उस केले को निकाल के अलग रख देते हैं। नोटिस किया है? क्यों? क्योंकि जो सड़ा हुआ केला है वो और ज्यादा इथाइलिन गैस निकालेगा और वो बाकी केलों को जल्दी पकाएगा। अब जल्दी पकाएगा तो उनकी लाइफ कम हो जाएगी। अगर उनके केले आज नहीं बिके तो वो खराब हो जाएंगे। बात समझ गए क्या? बात समझ गए क्या? चलो जी, आपको मैं सुनाता हूं एक भोजपुरी सॉन्ग। मुझे भोजपुरी सॉन्ग आता भी नहीं है यार, पंजाबी सुना देता हूं, ठीक है। मुझे भोजपुरी नहीं आता, पंजाबी सुना देता हूं, ठीक है।
पंजाबी भी खैर मुझे ज़्यादा नहीं आते हैं बेटा। चलो पंजाबी गाना सुनते हैं। हम्म, पंजाबी गाना कौन सा सुनाऊं, कौन सा? चलो क्लीन शेव वाला, क्लीन शेव वाला चैलेंज मैं बिल्कुल भी नहीं ले रहा हूं बेटा, क्लीन शेव वाला चैलेंज मैं बिल्कुल भी नहीं ले रहा हूं। सिद्धू मूसेवाले का एक बड़ा अच्छा गाना है, मैं बहुत मोटिवेट होता हूं उनसे। और गाना है बेटा, दस पुत तेरा हेड डाउन कास्तो चंगा भला हसदा सी मोन। देखो बेटा ये आपके लिए गाना बड़ा अच्छा है। आप सब अभी हो सकता है कुछ बच्चे इस कमरे में डिमोटिवेटेड सा फील कर रहे हो, तो उनका सर नीचे हो गया होगा। तो दस पुत तेरा हेड डाउन कास, तो तेरा हेड नीचे क्यों है बेटा? चंगा भला हसदा सी मोन का, कितना अच्छा हंसता खेलता था, आज तू शांत क्यों हो गया? सबर आप। तो ये गाना एक्चुअली बड़ा मोटिवेशनल है, दो लाइनें गा दी है मैंने आपके लिए, लेकिन इससे मोटिवेट भी होना है, है ना, कि हमको ये पेपर आनी जानी चीज़ है। अच्छा गया बहुत खुशी की बात है, नहीं गया तो भी अच्छी बात है। हमें अपने एफर्ट देने, मेहनत देनी है, जो कि हम सब दे रहे हैं, आप दे रहे हो, मैं दे रहा हूँ, सब दे रहे हैं, मिलके दे रहे हैं। इसी बात पर आगे बढ़ते हैं, ठीक है, डन है, डन है। चैनल को यार तुम सब्सक्राइब कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो? नहीं नहीं, सब्सक्राइब रेट बहुत कम है, अभी भी 95 पे ही है हम। या तो आप सबने सब्सक्राइब कर रखा है, या तो आप सबने सब्सक्राइब कर रखा है, नहीं तो कर नहीं रहे हो आप। जल्दी कर दो, जल्दी कर दो, आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है, ठीक है, ठीक है। तो यहां पे हम लोगों ने पढ़ा प्लांट्स का कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन। अब हम आ गए हैं किसके कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन पे, तो आंसर है एनिमल्स के, यानी कि ह्यूमंस के। अब और मजा आने वाला है बेटा, क्योंकि हम इंसानों की बातें करने वाले हैं, हम आपकी बातें करने वाले हैं, हम आपकी बातें करने वाले हैं, हमारी बातें करने वाले। आओ सबसे पहले हमारी बॉडी में दो प्रकार के ग्लैंड्स होते हैं, एक होता है एंडोक्राइन और एक होता है एक्सोक्राइन ग्लैंड्स। दोनों के बारे में अगर हम समझें, ऑब्वियस सी बात है दोनों एक दूसरे के ऑपोजिट होते हैं। पहली बात तो ग्लैंड्स क्या होते हैं? ग्लैंड्स वो होते हैं जो अपने अंदर से हार्मोन्स या और बाकी चीजों को सिक्रीट कर सकते हैं, ठीक है। हार्मोन्स क्या होता है हम पढ़ चुके हैं, प्लांट्स और ह्यूमंस के लिए हार्मोन्स की परिभाषा तो सेम ही रहेगी। अब एंडोक्राइन ग्लैंड्स कौन से होते हैं? ऐसे ग्लैंड्स जो अपने प्रोडक्ट को यानी कि हार्मोन को सीधा ब्लड में रिलीज कर देते हैं, इनके पास कोई पाइप नहीं होता, दे आर डक्टलेस ग्लैंड्स। इनको डक्टलेस ग्लैंड्स भी कहा जाता है। इनको डक्टलेस ग्लैंड क्यों कहते हैं? क्योंकि इनके पास कोई पाइप, कोई डक्ट नहीं होता। लिवर याद है? लिवर याद है? लिवर के पास बाइल जूस को रिलीज करने के लिए बाइल डक्ट होता है। तो इसका मतलब लिवर एक एंडोक्राइन ग्लैंड नहीं है, वो चीजें ब्लड में रिलीज नहीं कर रहा है, वो बाइल जूस को डक्ट के थ्रू हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन में भेजता है। सही कह रहा हूं? तो इसका मतलब हो गया कि जो लिवर है वो एक एंडोक्राइन ग्लैंड नहीं है। लेकिन वहीं पे आज आप पढ़ोगे कि thyroid, parathyroid, pituitary gland, pineal gland, ये सब अपने हार्मोन्स को सीधा ब्लड में छोड़ देते हैं। एग्जाम्पल लिख देता हूं मैं, वैसे तो इसके एग्जाम्पल में पेंक्रियाज भी आएगा, पेंक्रियाज दोनों के अंडर आता है, दोनों के अंडर आता है। थायराइड, ये सारे ग्लैंड्स वो हैं जो हमारे ब्लड में सीधा चीजों को छोड़ देते हैं। लेकिन वहीं पे एक्सोक्राइन ग्लैंड्स कौन से होते हैं? Which have duct, which have duct, जो डक्ट के थ्रू हार्मोन्स को इधर उधर लेके जाते हैं। क्या इसके एग्जांपल में लिवर लिखना सही होगा? क्या इसके एग्जांपल में अगेन पैंक्रियाज लिखना सही होगा? यस, बिकॉज पैंक्रियाज के पास डक्ट भी होता है। आप सबको पता है ये एंजाइम्स को pepsin, sorry trypsin, lipase, pancreatic amylase को डक्ट के थ्रू स्मॉल इंटेस्टाइन में भेजता है। अच्छा, टेस्टिस, टेस्टिस दोनों में आते हैं, आपको पता है। जब टेस्टिस आज पढ़ाएंगे आपको टेस्टोस्टेरोन रिलीज करते हैं तो सीधा ब्लड में करते हैं, लेकिन जब स्पर्म रिलीज करते हैं तो डक्ट के थ्रू करते हैं। यस और नो? यस और नो? सही कह रहा हूं? बोलो बेटा। ओके, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। हाँ, पैंक्रियास दोनों में ही काम करता है, तो ऑब्वियस सी बात है नोट का पॉइंट यहां पे लिखना जरूरी रहेगा कि some glands, some glands like pancreas act as both. कुछ ग्लैंड्स ऐसे हैं जो दोनों की तरह काम करते हैं, कुछ ग्लैंड्स ऐसे हैं जो दोनों की तरह काम करते हैं। आओ जरा पढ़ना शुरू करें। ये हमारे बॉडी में अलग-अलग प्रकार के ग्लैंड्स हैं, इसके ऊपर पेपर में एक सवाल जरूर बनेगा, ये मैं आपको लिखित में दे सकता हूं। चलो, सबसे पहले हमारे पास आता है थायराइड ग्लैंड। थायराइड ग्लैंड कहां होता है? आपकी गर्दन में होता है बेटा, आपकी गर्दन में थायराइड ग्लैंड होता है। ये एक हार्मोन रिलीज करता है जिसका नाम है थायरॉक्सिन हार्मोन, जिसका नाम है थायरॉक्सिन हार्मोन। लेकिन ध्यान रहे, थायरॉक्सिन हार्मोन को रिलीज होने के लिए क्या चाहिए होता है? क्या इसको पैसा चाहिए होता है या इसको प्यार चाहिए होता है? थायरॉक्सिन हार्मोन को रिलीज होने के लिए क्या पैसा चाहिए होता है या प्यार चाहिए होता है? क्या चाहिए होता है? हाँ जी, हाँ जी, इसको पैसा चाहिए होता है या प्यार चाहिए होता है? बेटा बताइए, इसको ना तो पैसा चाहिए होता है ना ही प्यार चाहिए होता है, इसको आयोडीन चाहिए होता है, इसको आयोडीन चाहिए होता है। अब आयोडीन हमारे जनरली खानों में अक्सर नहीं होता है, इसलिए हम सबको पता है कि भैया हमारे science ने डिसाइड किया क्यों ना नमक में आयोडीन पेल के आपको खिलाया जाए, इसलिए F S S A I के द्वारा अब ये लागू किया गया नियम, नियम कि हर एक नमक कंपनी बेचने वाली आयोडाइज सॉल्ट बेचेगी अगर वो एक जनरल कॉमन सॉल्ट बेच रही है तो, बिकॉज थायरोक्सिन हार्मोन को रिलीज करने के लिए आयोडीन चाहिए होता है। लेकिन ये करता क्या है, ये करता क्या है? तो आंसर है हमारी बॉडी में फैट, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, इनके अमाउंट को रेगुलेट करता है। ये करता क्या है? फैट, कार्बोहाइड्रेट और मेनली ये वैसे फैट और कार्बोहाइड्रेट के पे काम करता है, उसके अमाउंट को रेगुलेट करता है। अगर आपकी बॉडी में आयोडीन की कमी हो गई तो आपको एक बीमारी हो जाएगी जिसे ग्वाइटर कहते हैं। ग्वाइटर में क्या हो जाता है, आपकी जो गर्दन है वो मोटी हो जाती है, आपकी जो गर्दन है वो मोटी हो जाती है, स्वॉलन नेक हो जाती है, स्वॉलन नेक हो जाती है। डन है, डन है, डन है, डन है। अगला टारगेट है चालीस हजार लाइक का, जल्दी कर दो। चालीस हजार लाइक पे मैं आपको एक अंग्रेजी गाना सुनाऊंगा। ओ भाई साहब, इंग्लिश सॉन्ग, इंग्लिश सॉन्ग सुनाऊंगा मैं आपको चालीस हजार <laughs> लाइक पे। ये मैंने कुछ ज्यादा ही बोल दिया बेटा, लेकिन चलो बात समझ में आ गई। अगला आता है हमारे पास ग्रोथ हार्मोन। ग्रोथ हार्मोन को हम ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन यानी एच जी एच भी कहते हैं। ये कौन रिलीज करता है? तो आंसर है पिट्यूटरी ग्लैंड। आपको मैं नॉलेज के लिए बता दूं, pituitary gland human growth hormone को एक और हार, एक और ग्लैंड की मदद से रिलीज करता है जिसको हाइपोथैलेमस कहते हैं। ये लिखने की जरूरत नहीं है, नॉलेज के लिए बता रहा हूं। Pituitary gland human growth hormone को हाइपोथैलेमस के साथ मिलके रिलीज कर पाता है बेहतर तरीके से। बट अभी अकॉर्डिंग टू हमारी किताबें, हमारा सिलेबस, हम ये कह सकते हैं कि pituitary gland human growth hormone release करता है और इसको मास्टर ग्लैंड भी कहते हैं क्योंकि बाकी सारे ग्लैंड्स को कंट्रोल भी करता है। ये कहां बैठा होता है? ये हमारे मिड ब्रेन में। हमारे ब्रेन के ना अभी हम तीन हिस्से पढ़ेंगे। हमारे ब्रेन के नाम तीन हिस्से पढ़ेंगे, fore brain, mid brain, hind brain. Fore brain, mid brain, hind brain. Fore brain, mid brain, hind brain. तो ये मिड ब्रेन का हिस्सा होता है, ये मिड ब्रेन का हिस्सा होता है। ठीक है जी, ठीक है जी। ये हमारी बॉडी में ग्रोथ को रेगुलेट करता है। आओ नॉलेज की बात कर लेते हैं। अगर किसी में, अगर किसी में ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन ज्यादा निकल गया, अगर किसी में ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन ज्यादा निकल गया तो उसको एक बीमारी हो जाएगी जिसको बोलते हैं जाइंटिज्म, जिसको बोलते हैं जाइंटिज्म। द ग्रेट खली जी, आप सबको पता है, हम सबके वो चहेते हैं, बट आई होप आपको पता हो उनको जाइंटिज्म है। उनकी बॉडी कुछ एबनॉर्मली ग्रो कर चुकी है जिसकी वजह से उनकी टांगे वगैरह कमजोर हो जाती हैं। तो जब ये एक्सेस में निकलता है तो इंसान को जाइंटिज्म हो जाता है, जाइंटिज्म हो जाता है। लेकिन ये अगर इनसफिशिएंट अमाउंट में निकलता है तो इंसान छोटा रह जाता है, बोना रह जाता है। कोई भी रीमा मैम का नाम नहीं लिखेगा क्योंकि रीमा मैम को ड्वार्फिज्म नहीं है, वो बस छोटी हैं। ड्वार्फिज्म में तो बहुत ज्यादा छोटा रह जाता है इंसान। कोई भी रीमा मैम का नाम नहीं लिखेगा क्योंकि उनको ड्वार्फिज्म नहीं है। अभी अभी मैम मुझे चाय भी दे के गई है तो अब तो बिल्कुल नहीं लिखेगा कोई। लेकिन हाँ देखो, हाइट छोटी होना और ड्वार्फिज्म होना में बहुत फर्क है। ड्वार्फिज्म को हम कहते हैं कि इंसान बोना रह गया, इंसान बोना रह गया, समझ गए, समझ गए, इंसान बोना रह गया। हाँ यस यस यस, इंसान बोना रह गया। ओके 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 ओके, हम्म, डन है, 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 ओके ओके ओके। तो एक्सेस में निकलेगा तो जाइंटिज्म हो जाएगा और इनसफिशिएंट अमाउंट में निकलेगा तो ड्वार्फिज्म हो जाएगा। ओके चलो आगे बढ़ते हैं। इसके बाद आता है हमारे पास, ओ भाई साहब, एड्रेनालाइन हार्मोन, जो कि एड्रेनल ग्लैंड से निकलता है। और एड्रेनल ग्लैंड कहां बैठा होता है? अबव किडनीज। ये हमेशा पेयर में होते हैं, ये हमेशा जोड़े में होते हैं और ये एक एक किडनी के ऊपर बैठा होता है। ये बहुत ज्यादा काम का हार्मोन है। आई होप आपको पता हो, एड्रेनालाइन को हम हार्मोन ऑफ इमरजेंसी भी कहते हैं।
हार्मोन ऑफ इमरजेंसी भी कहते हैं। क्यों कहते हैं इसको हार्मोन ऑफ इमरजेंसी? हम इसको हार्मोन ऑफ इमरजेंसी भी कहते हैं बेटा। मान कभी आपने नोटिस किया, अगर मैं आपको बोलूं कि बेटा भागो, आप नहीं भागोगे, लेकिन अगर आपके पीछे कुत्ता पड़ जाएगा तो आप बहुत तेजी से भागोगे। क्यों भागोगे? क्योंकि जब हमारे पीछे कुत्ता पड़ जाता है तो हमारा जो एड्रेनल ग्लैंड होता है वो बहुत ज्यादा अमाउंट में एड्रेनालाइन हार्मोन रिलीज करता है। बहुत ज्यादा अमाउंट में अगर वो एड्रेनालाइन हार्मोन रिलीज करेगा तो एड्रेनालाइन हार्मोन क्या करता है, हमारे दिल की धड़कन, हमारी सांस का रेट, इन सबको इंक्रीज कर देता है। दिल की धड़कन और सांस के रेट के इंक्रीज होने की वजह से हमारी बॉडी में बहुत ज्यादा अमाउंट में एनर्जी रिलीज होने लग जाती है टेम्परेरी तरीके से, जिसकी वजह से इमरजेंसी में हम रिएक्ट कर पाते हैं। I hope आपको पता हो, इसको फाइट और फ्लाइट हार्मोन भी कहते हैं। इसको फाइट और फ्लाइट हार्मोन भी कहते हैं। क्यों कहते हैं इसको फाइट और फ्लाइट? मान लो आपकी लड़ाई हो गई या आप किसी इमरजेंसी में हो, तो ये आपको भागने में या लड़ने में मदद करेगा, या आपको भागने में या लड़ने में मदद करेगा। सर पोल देखो, ऐसा क्या आ गया पोल में, ऐसा क्या आ गया पोल में? जस्टिन बीबर, एड, भाई ये कौन है? एड शीरन। भाई जस्टिन बीबर का नाम मैंने सुना है, एड, एड शीरन, शिरान मैंने कभी सुना भी नहीं है। टेलर स्विफ्ट का नाम सुना है लेकिन मुझे गाना <laughs> बिल्कुल नहीं आता। चलो तुम चालीस हजार लाइक करो तब उसके बाद देखेंगे। गाना तो मैं सुनाऊंगा, मैंने खुद ही बोला है आपको। लेकिन सुनो बेटा प्लीज, आपको शायद ये बात ना पता हो, मैं आपको बता दूं कि इसको फाइट और फ्लाइट हार्मोन भी कहा जाता है, इसको हार्मोन ऑफ इमरजेंसी भी कहा जाता है। बट क्योंकि ये दोनों नाम के बाद बच्चों को ऐसा लगता है कि ये हार्मोन सिर्फ तभी निकलता है जब हमारी बॉडी में इमरजेंसी हो। क्या ये बात सही है गलत है? चलो जल्दी बताओ, क्या ये सिर्फ इमरजेंसी के दौरान सिक्रीट होता है? ट्रू और फॉल्स? क्या एड्रेनालाइन हार्मोन सिर्फ इमरजेंसी के दौरान सिक्रीट होता है? ट्रू या फॉल्स? जल्दी बताओ। अच्छा, शेप ऑफ यू, मैंने जायंटिज्म की, मैंने क्या लिख दिया यार? जायंटिज्म भी कहते हैं इसको यार, गीगा, गीगा पता नहीं क्या क्या लिख रहे हो यार, जायंटिज्म भी कहते हैं इसको। हाँ, दोनों नाम से बुला सकते हैं। यस, परफेक्ट, परफेक्ट बोला मैंने, फॉल्स बोला, ट्रू बोला मैंने क्या? हाँ, मैंने स्टेटमेंट बोली थी कि क्या ये सिर्फ इमरजेंसी के दौरान निकलता है, तो आंसर है फॉल्स। ये बेटा 24 घंटे रिलीज हो रहा है, नॉर्मल केसेस में बहुत आराम आराम से कम कम अमाउंट में निकलता है, इमरजेंसी में ये बस ज्यादा निकल जाता है। जवान लोगों में ये बहुत ज्यादा होता है। एक केस स्टडी लेते हैं, दिल पे मत लगाना, दिल पे मत लगाना। मान लो आप एक पार्क में हो, आपको बेंच पे एक नौजवान हट्टा कट्टा इंसान दिखता है, आप उसको चांटा मार के भाग जाते हो, कि आपके पीछे आएगा वो, भागेगा आपके पीछे, पूरे चांसेस हैं वो भागेगा आपके पीछे, बिकॉज जवान लोगों में एड्रेनालाइन बहुत ज्यादा होता है। लेकिन वहीं पे प्लीज प्लीज एक एग्जांपल के तौर पे कह रहा हूं, इसको अदर वे में मत लेना, लेकिन मान लो बेंच पे एक एजेड इंसान बैठे हैं और आप उनको कुछ बुरा भला बोल के या थप्पड़ मार के चले जाते हो, विच इज वेरी ओ हो, सोचने में भी गलत लग रहा है, लेकिन अगर आप ऐसा कर देते हो तो बहुत चांसेस हैं कि वो अंकल आपके पीछे शायद ना भागे, क्योंकि उनमें उतना एड्रेनलिन हार्मोन नहीं है। जवान लोगों में ज्यादा होता है, ये बायोलॉजिकल फैक्ट है। करता क्या है ये? हमारे ब्लड प्रेशर को, हमारे हार्ट बीट को, कार्बोहाइड्रेट के मेटाबॉलिज्म को बढ़ाता है, इसीलिए ये हमारी बॉडी में एक्चुअली में ज्यादा एनर्जी भी रिलीज करने में मदद करता है। यस, ज्यादा एनर्जी भी रिलीज करने में मदद करता है। ओके, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, चलो चलो, डन डन डन। इसके बाद बात करते हैं इंसुलिन की। इंसुलिन हार्मोन रिलीज होता है पैंक्रियास से। पैंक्रियास कहाँ बैठा हुआ है? स्टमक के नीचे कह लो या स्मॉल इंटेस्टाइन के ऊपर कह लो, स्टमक के नीचे कह लो या above, sorry large, above large intestine कह लो, अबव लार्ज इंटेस्टाइन कह लो। क्या करता है इंसुलिन? हमारी बॉडी में ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करता है। ये हमारी बॉडी में ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करता है। अगर ये इनसफिशिएंट अमाउंट में रिलीज हो रहा है, अगर इसका फंक्शनिंग खराब हो गई है, तो आपको बीमारी हो जाएगी डायबिटीज की, आपको बीमारी हो जाएगी डायबिटीज की। इसको हिंदी में कहते हैं मधुमेह हो गया, मधुमेह। इसको हिंदी में बोलते हैं मधुमेह हो गया, मधुमेह। आई होप आपको मधुमेह का नाम पता हो, इसको मधुमेह हो गया। हाँ सर, चार चालीस हजार पे रीमा मैम को प्रपोज कर, अबे अब क्यों करूंगा, अब तो हो गया जो होना था बेटा। हाँ यस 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 यस, यानी कि बेटा, यानी कि बेटा इंसुलिन जो है अगर वो इनसफिशिएंट अमाउंट में निकलने लग जाए, पैंक्रियास खराब हो जाए, उसमें कोई माल फंक्शनिंग हो जाए, तो बेटा हमारे बॉडी में शुगर लेवल बढ़ जाएगा। इसको हम डायबिटीज कहते हैं, हिंदी में इसे कह देते हैं मधुमेह, इसको हिंदी में कह देते हैं मधुमेह। एक बच्चा कह रहा है शुगर होता है, शुगर नहीं होता बेटा, डायबिटीज होता है, शुगर नहीं होता है, वो तो हमने नॉर्मली नाम देना शुरू कर दिया। ये रिड्यूस करता है या कंट्रोल करता है ब्लड शुगर लेवल। बेटा ध्यान रहे, अगर मान लो इंसुलिन ज्यादा निकल गया, कभी कभार ऐसा भी हो सकता है कि इंसुलिन ज्यादा निकल जाए, उस केस में क्या होता है, ब्लड शुगर लेवल कम हो जाता है। और अगर ब्लड शुगर लेवल कम हो जाएगा तो उससे नुकसान क्या होगा, हमारी बॉडी में एनर्जी नहीं रहेगी, आप बेहोश भी हो सकते हो, आपके, आप, आपको डिजीनेस भी हो सकती है, कुछ भी हो सकता है, है ना। उस केस में फिर फ्रूटी पिला दी जाती है या चॉकलेट खिला दी जाती है, एटसेट्रा एटसेट्रा। समझ गए, समझ गए, समझ गए, okay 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 okay, done है, चलो ठीक है, ठीक है, ठीक है। इसके बाद अगर बात करें तो आता है टेस्टोस्टेरोन। टेस्टोस्टेरोन पहली बात तो, अच्छा अभी तक हमने जो भी ग्लैंड्स पढ़े थे, दो और आ रहे हैं, ये सारे ग्लैंड्स मेल में भी हैं और फीमेल में भी हैं, लेकिन ये जो दो ग्लैंड्स हैं वो सिर्फ मेल और फीमेल में है रिस्पेक्टिवली। पहले आ रहे हैं टेस्टिस। टेस्टिस एक हार्मोन रिलीज करते हैं जिसको बोलते हैं टेस्टोस्टेरोन। चलो मैं क्वेश्चन पूछता हूं, आप मुझे बिना देख, मतलब मेरे बिना घर आए, मुझे बिना घर आए देखे कैमरा में देख के बता सकते हो ना कि मैं मेल हूं? कैसे? ऐसे कौन कौन से करेक्टर हैं जो आपको बता रहे हैं कि मैं मेल हूं? जल्दी बता दो, जल्दी बता दो, कोई गंदी बातें नहीं करेगा, जल्दी बता दो। आपको कैमरा में देख के कैसे पता लग रहा है कि मैं मेल हूं? आपको कैमरा में देख के कैसे पता लग रहा है कि मैं मेल हूं? Yes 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 yes, okay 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 okay. हाँ, जब तक मैं सब्सक्राइबर चेक कर लूं, तुम लोगों ने पहुंचाए कि नहीं पहुंचाए ऊपर। चार हजार बचे हैं, नाइन्टी सिक्स पहुंचा दिया है। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो, आज नौ लाख पे लेके जाना है इसको। दाढ़ी देख के पता लग रहा है, ओके। आवाज भारी देख के पता लग रहा है, मूछे देख के पता लग रहा है, चौड़े कंधे देख के पता लग रहा है, मसल्स देख के पता लग रहा है, ठीक है। लेकिन मेन जो फीचर्स आपको दिख रहे होंगे, जो सबसे इंपॉर्टेंट, जो सबको दिख रहे होंगे, वो है दाढ़ी और आवाज भारी। आवाज तो भारी वैसे भी हो रखी है। तो ये जो करेक्टर है, एक बच्चा कह रहा है सर पे छोटे बाल, देख रहे हो, देख रहे हो? अगर मैं यहाँ पे विग लगा के आऊंगा तो मुझे लड़की लड़की कहने लग जाओगे, आशी सर बोल दोगे, Ashi sir, Ashi sir class लेने आए हैं आज। अगर मैं साड़ी पहन के आ जाऊंगा तो क्या मैं आशी सर बन जाऊंगा? अरे यार साड़ी कपड़े ये तो बस सामाजिक चीजें हैं यार, बाल छोटे होना बड़े होना सामाजिक चीजें हैं यार, क्या बात कर रहे हो यार, ऑब्वियस सी बात है नहीं। तो ये जो करेक्टर आपने बोले, आवाज भारी होना, कंधे चौड़े होना, दाढ़ी आना, ये सारे करेक्टर्स को हम लोग सेकेंडरी सेक्सुअल करेक्टर बोलते हैं, सेकेंडरी सेक्सुअल करेक्टर बोलते हैं। अब आप मुझे बताओ, जब एक बच्चा पैदा होता है तो कैसे पता लगता है कि वो मेल है या फीमेल है? सबको पता है ना, जब एक बच्चा पैदा होता है तो ये हमें पता लगता है उसके रिप्रोडक्टिव ऑर्गन को देख के, और कोई तरीका नहीं है। डॉक्टर कहता है अरे ये तो लौंडा हुआ है, क्या दाढ़ी देखता है डॉक्टर उसकी? दाढ़ी नहीं देखता है बेटा। ऐसे अरे ये तो लड़की हुई है, क्या वो ऐसे देखता है कि मेमोरी ग्लैंड्स डेवलप हुए हैं कि नहीं, या कंधे नैरो हैं कि नहीं, आवाज पतली है कि नहीं? बच्चों में तो ये अभी डेवलप नहीं होते। तो बच्चों में रिप्रोडक्टिव ऑर्गन देख के ही पता लगाना होता है। बट अदरवाइज हम जैसे लोग जो बड़े हो गए हैं, आप जैसे लोगों में सेकेंडरी सेक्सुअल करेक्टर्स भी होते हैं, जैसे कि टेस्टिस जो है वो रिलीज करता है टेस्टोस्टेरॉन, और टेस्टोस्टेरॉन से फीमेल और मेल में सेकेंडरी सेक्सुअल करेक्टर आते हैं, सेक्सुअल मैच्योरिटी आती है, ऐसे करेक्टर आते हैं जिसको देख के पता लगता है कि आप मेल हो या फीमेल हो। डन है, डन है, डन है। लेकिन वहीं पे ओवरीज की अगर बात की जाए, ओवरीज की अगर बात की जाए, जो कि ऑब्वियस सी बात है फीमेल में होती हैं, वो एस्ट्रोजन रिलीज करती हैं।
एक और हार्मोन होता है प्रोजेस्टेरोन, बट अभी हम बात कर रहे हैं एस्ट्रोजन की। ये फीमेल्स में सेकेंडरी सेक्सुअल करेक्टर लेके आती हैं, जैसे कि मेमोरी ग्लैंड्स के डेवलपमेंट होना, फेशियल हेयर ना आने देना, आवाज बहुत हाई पिच वाली होना, कंधे जो है वो थोड़े से नैरो हो जाना, है ना, मतलब ब्रॉड ना होना, ये सारे करेक्टर आते हैं। अच्छा, हाइपोथैलेमस तो आ ही गया है। हाइपोथैलेमस रिलीज करता है हार्मोन, ये रिलीजिंग हार्मोन रिलीज करता है जो बाकी सारे ग्लैंड्स की मदद करते हैं पिट्यूटरी ग्लैंड के साथ मिलके। मैं आपको बता दूं, ये अकेला काम नहीं करता, ये हमेशा पिट्यूटरी ग्लैंड के साथ मिलके काम करता है। यस और नो? यस और no? Okay, yes yes yes. चलो, अब दो प्रकार के ग्लैंड्स और हैं। एक है पाइनियल ग्लैंड। पाइनियल ग्लैंड जो होता है, पहली बात तो ये भी ब्रेन में ही लोकेटेड है और ये हमारी वेकअप और स्लीपिंग साइकिल को संभालता है कुछ हद तक, लेकिन इसका मेन काम हमारी बॉडी में इम्यूनिटी संभालना है। इसका मेन काम हमारी बॉडी के इम्यून सिस्टम को कंट्रोल करना है। और यही रीजन है कि जो बड़े लोग होते हैं, जैसे आप और मैं, बड़े लोग मतलब उम्र में बड़े, इनके पास जो पाइनियल ग्लैंड होता है वो बड़ा होता है क्योंकि उनका इम्यून सिस्टम बहुत अच्छा होता है। लेकिन बच्चों में ध्यान रहे, जो बच्चे होते हैं, चाइल्ड, या इनको मैं कह सकता हूं जो अभी टीनेज में नहीं है, जो इन्फेंट्स होते हैं, एक साल से बहुत छोटे हैं, एक साल से छोटे हैं, उनमें जो पाइनियल ग्लैंड होगा ये बहुत स्मॉल होगा। एग्जाम में बहुत बार आता है ये सवाल कि छोटे बच्चों का इम्यून सिस्टम कमजोर क्यों होता है, क्योंकि उनका जो पाइनियल ग्लैंड होता है वो बहुत छोटा होता है और वो बहुत कम अमाउंट में जो मेलाटोनिन नाम का हार्मोन है वो रिलीज कर पाता है। ठीक है जी। इसके बाद पैराथायराइड ग्लैंड, ये थायराइड का भाई है। पैराथायराइड जो है ये थाय <laughs> यार अब तुम आशीष सर आशीष सर करे जा रहे हो, मैं यार पैराथायराइड ग्लैंड जो है वो थायराइड का भाई है। पहली बात तो ये ग्लैंड जो है वो थायराइड के पास होता है। थायराइड ग्लैंड क्या कंट्रोल कर रहा था? क्या कंट्रोल कर रहा था? कैल्शियम, कार्बोहाइड्रेट्स और फैट के मेटाबॉलिज्म को। ये भाई साहब कैल्शियम और फॉस्फेट कहाँ गया? कैल्शियम हो गया, फॉस्फोरस हो गया, हड्डियों में इनके मेटाबॉलिज्म को ये कंट्रोल करता है। हार्मोन कौन सा निकालता है? पैराथायरॉक्सिन हार्मोन निकालता है। हार्मोन कौन सा निकालता है? पैराथायरॉक्सिन। यस। 900 के पे साड़ी पहन लेना बेटा, तुम 900 के के लिए क्या क्या करवा रहे हो? दाढ़ी शेव कर देना, साड़ी पहन लेना, फिर कल को कहोगे नहीं नहीं नहीं, देखा मैं भावनाओं में बहने वाला था। अरे यार देखो 96 यार तुम सब्सक्राइब 8-9 लाख सब्सक्राइबर करने हैं आज, क्या कर रहे हो यार? इससे बढ़िया तो ना बोलता तो जल्दी हो जाता है मुझे लग रहा है। चलो आओ, ठीक है। तो ये बेटा हमारे पास डायग्राम है जहां पे अलग अलग ग्लैंड्स की लोकेशन दे रखी है, एनसीईआरटी का स्क्रीनशॉट है। I hope आप सबको, हम तो ये समझा ही चुके हैं कि कौन सा ग्लैंड कहाँ बैठा हुआ है, फिर भी आओ बात कर लें।
कि हाइपोथैलेमस भी ब्रेन में था, पाइनियल भी ब्रेन में होता है और पिट्यूटरी भी ब्रेन में होता है। थायराइड ग्लैंड गले के पास है, पैराथायराइड उसी का भाई है, ठीक है जी। थाइमस ग्लैंड हमारे पास अगेन थोड़ा सा नीचे आ जाता है, थाइमोसिन हार्मोन रिलीज करता है, thymosin hormone. Adrenal gland kidney के पास होता है, पेंक्रियाज मैंने बताया स्टमक के नीचे होता है, टेस्टिस हमारे पास मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट में होता है। सारी चीजें सेम है, बस यहाँ पे ओवरी आ जाता है जो फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट के अंदर होता है। डन है, डन है, ओके है, ओके है। सर वुमेन की प्रेगनेंसी बेटा देखो वो तो रिप्रोडक्शन चैप्टर का हिस्सा है, उसका अभी फिलहाल एस्ट्रोजन से कोई लेना देना नहीं है। प्रोजेस्टेरोन और जो एग्स हैं वो अगले चैप्टर में, रिप्रोडक्शन चैप्टर में आएंगे। डन है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। जल्दी से थम्स अप दे दीजिए अगर सब कुछ क्लियर है तो आगे बढ़ेंगे। चालीस हजार, चालीस हजार टारगेट है हमारे अगले, आ, अगला टारगेट हमारा चालीस हजार लाइक है। जल्दी से चालीस हजार लाइक पे लेके जाएंगे। हाँ, इस चैप्टर, इस चैप्टर को एक बार ही खत्म होने देते हैं, फिर ब्रेक के बारे में बात करेंगे और आपका फेवरेट चैप्टर पढ़ाएं। <laughs> मुझे, मुझे पता है आप किसका वेट कर रहे हो, जिसका मुझे था इंतजार, मुझे पता है, मुझे पता है। चलो चलो चलो, लेकिन वैसा कुछ भी नहीं होने वाला जैसा आप सोच रहे हो। हाँ ये पक्का है कि मैं जब रिप्रोडक्शन चैप्टर पढ़ाता हूँ तो मैं शर्माता नहीं हूँ, मैं, मैं, मैं उसके बारे में एक एक डिटेल डेप्थ समझाता हूँ। मैं, मेरे को लेना देना नहीं है उससे, हम science के टीचर हैं, हम science के स्टूडेंट भी रह चुके हैं, हमें उसको साइंटिफिकली समझना होता है। बस मैं रिक्वेस्ट करूंगा कमेंट सेक्शन पे डेकोरम बना कर रखेंगे, हंसी मजाक अलग चीज़ है लेकिन बहुत थिन लाइन होती है, उसको पार नहीं करेंगे, ठीक है, वादा करेंगे। नहीं तो अगर थिन लाइन पार हुई मैं क्लास एंड कर दूंगा, ठीक है। मेरी रिक्वेस्ट है, देखो दो चार बच्चे आपको पता है गली के नाली के कीड़े हैं, वो तो करेंगे ही करेंगे, मैं उन और मुझे उन दो चार से फर्क भी नहीं पड़ता, लेकिन जो मेजॉरिटी ऑफ बच्चे अच्छे घर से बिलोंग करते हैं वो डेकोरम मेंटेन करके, हंसी मजाक होगा मैं भी करूंगा, लेकिन थिन लाइन, उस थिन लाइन को क्रॉस नहीं करेंगे। गर्ल्स भी बैठी हैं, थिन लाइन क्रॉस, और नहीं भी बैठी हो तो कोई बात नहीं, क्या बॉयज के साथ भी थिन लाइन क्रॉस नहीं करनी है। ऑब्वियस सी बात है, खेल कूद की हंसी मजाक करके पढ़ेंगे। biology में फ्रॉम स्टार्ट टू एंड सब समझा दूंगा, कुछ कंफ्यूजन नहीं होगी, एक सेकंड भी नहीं घबराऊंगा क्योंकि मैं science का स्टूडेंट हूं, हमें घबराना भी नहीं चाहिए। लेकिन थिन लाइन क्रॉस नहीं होगी, प्रॉमिस कर दो, जल्दी से प्रॉमिस करो, थम्स अप दे के प्रॉमिस करो, प्रॉमिस करो थिन लाइन क्रॉस नहीं होगी। हुई तो मैं क्लास बंद कर दूंगा बीच में, या कमेंट ऑफ कर दूंगा, या तो क्लास बंद कर दूंगा या कमेंट ऑफ कर दूंगा। कमेंट ऑफ हो गया तो आपके डाउट्स नहीं आ पाएंगे, ठीक है। Very good, very good, promise कर दिया है। बहुत प्यारे बच्चे, बहुत प्यारे बच्चे, बहुत अच्छे बच्चे। चलिए आइए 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 आइए, ठीक है ठीक है ठीक है, आओ। सबसे पहले अगर बात करें अब हमारे पास आता है नर्वस सिस्टम। देखो, हम प्लांट से कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन में सुपीरियर कैसे हैं? बहुत सारे केसेस में हम प्लांट्स के पीछे हैं, लेकिन हम इस लेवल पे प्लांट्स में थोड़ा आगे हो जाते हैं बिकॉज हमारे पास एक और सिस्टम आ जाता है जिसको बोल देते हैं नर्वस सिस्टम। सिस्टम कौन सा system? Nervous system. Nervous system क्या होता है? पहली बात तो ये नर्व से यानी कि न्यूरॉन से मिलकर बनता है, जो कि मैं आपको आगे पढ़ाऊंगा। लेकिन अगर मैं ओवरऑल आपको व्यू दूं तो नर्वस सिस्टम दो प्रकार का होता है। सेंट्रल नर्वस सिस्टम जिसको हम सी एन एस भी कह देते हैं शॉर्ट में, सेंट्रल नर्वस सिस्टम, और एक आता है पेरिफेरल नर्वस सिस्टम जिसको हम पी एन एस भी कह देते हैं। अच्छा, लिखा भी हुआ है, सॉरी। सेंट्रल नर्वस सिस्टम में दो लोग आते हैं, हमारा ब्रेन आता है और हमारा स्पाइनल कॉर्ड आता है। हमारा ब्रेन आता है और हमारा स्पाइनल कॉर्ड आ जाता है, ठीक है। और पेरिफेरल नर्वस सिस्टम हमारे सारे नर्व्स आ जाती हैं, हमारे न्यूरॉन्स आ जाते हैं। ये टोटल पांच अलग-अलग प्रकार के होते हैं। सेंट्री, अ, से, सेंसरी, मोटर और रिले, ये अलग प्रकार है, पढ़ाएंगे। लेकिन ओवरऑल ये दो प्रकार के होते हैं, एक होता है क्रैनियल और एक होता है स्पाइनल। स्पाइनल वो होती है जो हमारी स्पाइनल कॉर्ड से निकलती हैं। क्या कोई बताना चाहेगा स्पाइनल नर्व्स के कितने पेयर हैं? और क्रैनियल नर्व्स वो होती हैं जो हमारे ब्रेन से निकलती हैं, हमारे क्रैनियम से निकलती हैं, हमारी खोपड़ी से निकलती हैं। क्या इनके पेयर बताना चाहोगे? क्या किसी को इनके पेयर पता है कितने कितने होते हैं? चलो हेल्प करता हूं। स्पाइनल के 31 पेयर्स होते हैं। अच्छा, कई किताबें 32 लिखती हैं, बट आपको पता होगा एक पेयर इन दोनों में कॉमन होता है। जहां पे हमारी स्पाइनल कॉर्ड और ब्रेन कनेक्ट हो रहा होता है तो एक पेयर इसमें कॉमन होता है, एक पेयर इसमें कॉमन होता है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। इसलिए 30, देखो, इसलिए कमेंट सेक्शन पे कुछ बच्चे 31 भी लिख रहे हैं, कुछ बच्चे 32 भी लिख रहे हैं। यस यस यस, कुछ बच्चे 31 भी लिख रहे हैं, कुछ बच्चे 32 भी लिख रहे हैं। और क्रैनियल नर्व्स के पेयर के ट्वेल्व, थर्टी वन पेयर्स हैं, और इसके कितने पेयर्स होते हैं? 12 पेयर्स होते हैं, अगर मैं सब डिविजन्स को भी इंक्लूड कर दूं तो। Yes, very good very good very good. बेटा मैं फिर बोल रहा हूं, 31 भी लिख रहे हैं बच्चे, 32 भी लिख रहे हैं, दोनों ही देखा जाए तो सही है, बट अगर हम एनसीईआरटी को फॉलो करें 31 लिखना चाहिए, एक कॉमन होता है इनमें, ठीक है ना, ठीक है ना, ठीक है ना। चलो अब मैंने इसको पढ़ाया नहीं है, बस अभी समझाया है ऐसा कि भाई ऐसा बस लिखा है कि ह्यूमन नर्वस सिस्टम ऐसे हिस्सों में डिवाइडेड है। चलो आओ आगे अगर बात करें तो नर्वस सिस्टम क्या है। नर्वस सिस्टम एक ऐसा सिस्टम है जिसमें कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन जो होता है वो नर्व्स, नर्व्स बोले तो न्यूरॉन्स, नर्व्स बोले तो न्यूरॉन यानी कि नर्व सेल, और साथ में मसल्स की मदद से होता है। तो मसल्स और नर्व्स जो हमारे बॉडी को कंट्रोल करते हैं उसको मिला के हम नर्वस सिस्टम कह देते हैं। नर्वस टिश्यू क्या होता है? नर्वस टिश्यू के बारे में अगर बात करें तो ये किससे मिलके बना होता है? आई होप आप सबको पता है, ये हमारे बॉडी में एक लॉन्गेस्ट सेल से मिलके बना हुआ है जिसका नाम है नर्व सेल।
नर्व सेल के कुछ हिस्से होते हैं, ये जो कोने वाले हिस्से हैं इनको हम डेंड्राइट्स कह देते हैं। ये जो बाल बाल जैसे निकल रहे हैं इनको हम डेंड्राइट्स कह देते हैं। ये हमारे पास डेंड्राइट्स हैं, नाम आगे लिखे हुए हैं, ठीक है ना। इसको हम लोग साइटॉन यानी कि सेल बॉडी भी कह देते हैं। इसके दोनों नाम हैं, सेल बॉडी भी कह देते हैं इसको और साइटॉन भी कह देते हैं इसको। यहां पे हमारे पास जो ये आप देख रहे हो, ये जो पाथ जा रहा है, इस पाथ को हम लोग एक्सॉन कह देते हैं। ऑल्दो इसके ऊपर के लेयर को माइलिन शीथ कह देते हैं, बट उसका भी फिलहाल काम नहीं है, लेकिन इसको हम लोग कह देते हैं एक्सॉन, एक्सॉन। और जहां पे आके ये खत्म होता है इसको कह देते हैं नर्व एंडिंग्स, इसको कह देते हैं नर्व एंडिंग्स, इसको कह देते हैं नर्व एंडिंग्स। और ये भाई साहब पूरे के पूरे को इकट्ठा बोलना हो तो बोल देते हैं न्यूरॉन। इस पूरे को अगर इकट्ठा बोलना हो तो बोल देते हैं न्यूरॉन यानी कि नर्व सेल। ये पूरा का पूरा है न्यूरॉन, या फिर इसको हम नर्व सेल भी कह देते हैं, न्यूरॉन भी कह देते हैं और नर्व सेल भी कह देते हैं। ओके ओके डन है, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। चालीस हजार लाइक से सिर्फ दो हजार लाइक हम लोग दूर हैं। अब होता क्या है हमारी बॉडी में, अभी हम पढ़ेंगे रिसेप्टर्स के बारे में, ठीक है ना, अभी हम पढ़ेंगे रिसेप्टर्स के बारे में। लेकिन हमारी बॉडी में कुछ रिसेप्टर्स नाम की चीज होती है जो सिग्नल को पकड़ती है। जैसे कि मान लो अगर मैं, मेरे हाथ में स्किन है, अगर मैं किसी गर्म चीज को छूंगा तो मेरी स्किन में थर्मो रिसेप्टर लगे होते हैं, अभी पढ़ा देंगे। हमारे स्किन में थर्मो रिसेप्टर लगे होते हैं। वो थर्मो रिसेप्टर क्या करते हैं, सिग्नल को लेके डेंड्राइट को दे देते हैं। डेंड्राइट क्या करता है, सेल बॉडी को दे देता है। ये बिजली की तार है, समझ लो आप, ये बिजली की तार है। ये बिजली की तार की तरह ये सिग्नल यहां जाता है और नर्व एंडिंग पे पहुंचता है। नर्व एंडिंग से फिर ये एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन में जाता है। अभी पढ़ेंगे, बीच में गैप वगैरह भी होता है, लेकिन ये बिजली की तार की तरह बेसिकली काम करता है, बिजली की तार की तरह बेसिकली काम करता है। तो डेंड्राइट क्या है, ये सिग्नल को लेता है, किससे इंफॉर्मेशन लेता है, तो आंसर है फ्रॉम रिसेप्टर। फ्रॉम रिसेप्टर। पहला वाला, पहला वाला किससे लेगा, रिसेप्टर से, और दूसरा वाला ऑब्वियस सी बात है आगे वाले न्यूरॉन से लेगा। सेल बॉडी आगे भेजेगा, एक्सॉन उसको लेके जाएगा और नर्व एंडिंग पे जाके खत्म हो जाएगा। डन है, ओके, ठीक है, पक्की बात है। अब यहां पे अगर हम लोग बात करें कि साइनैप्स क्या होता है, बहुत ध्यान सुनना। ये हमारे पास एक न्यूरॉन है, एक न्यूरॉन है। एक गहरा सवाल पूछने जा रहा हूं, कीबोर्ड पे तैयार रहना। ये हमारे पास एक न्यूरॉन के नर्व एंडिंग है और ये दूसरा न्यूरॉन है जिसकी ये शुरुआत है। अब होता क्या है, एक डेंड्राइट और दूसरे नर्व एंडिंग के बीच में एक गैप होता है और इस गैप को कहा जाता है साइनैप्स। इस गैप को कहा जाता है साइनैप्स, यानी कि एक न्यूरॉन दूसरे न्यूरॉन के साथ जुड़ा हुआ नहीं होता।
इनके बीच में गैप होता है, इस गैप को कहते हैं साइनैप्स। आपको कमेंट सेक्शन में मुझे सिर्फ इतना बताना है कि क्या ये गैप खाली है या इस गैप के अंदर कुछ भरा होता है, बस इतना बता दो। ये जो गैप है, ये गैप क्या खाली है या इस गैप में कुछ भरा होता है? हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। ये जो गैप है, ये गैप खाली होता है या इसके बीच में कुछ भरा होता है? तो आंसर है इसके बीच में कुछ भरा होता है, एक फ्लूइड होता है जिसको हम न्यूरोट्रांसमीटर कहते हैं, filled with fluid called neurotransmitters. इनको न्यूरोट्रांसमीटर्स कहते हैं जो इस गैप को भर देते हैं। अब एक ना एक ना एवरेज बच्चा जब इसके बारे में सोचता है तो बड़ा कंफ्यूज हो जाता है कि यार देखो ऐसा क्यों कर रहे हैं, ऐसा क्यों हुआ। एक न्यूरॉन से अगर सिग्नल दूसरे न्यूरॉन तक पहुंचाना है तो उनको सीधा कनेक्ट क्यों नहीं किया हुआ, उनके बीच में गैप डाला ही क्यों है, और अगर गैप डाला तो फिर इसमें केमिकल क्यों भर दिया। तो दो सवाल यहां पे उठते हैं। पहली बात, सिग्नल जाता कैसे है? तो आंसर है जब सिग्नल जाता है तो यहां तक तो वो इलेक्ट्रिकल सिग्नल के फॉर्म में होता है, यहां तक वो इलेक्ट्रिक, ये एग्जाम में पूछा जाता है, इलेक्ट्रिकल सिग्नल के फॉर्म में होता है। फिर बीच में आके ये केमिकल में कन्वर्ट हो जाता है, बीच में आके ये केमिकल में कन्वर्ट हो जाता है और वापस से फिर ये इलेक्ट्रिकल में कन्वर्ट हो जाता है। यानी कि साइनैप्स पे होता क्या है, एक नर्व एंडिंग पे जो सिग्नल आता है वो इलेक्ट्रिक से केमिकल में कन्वर्ट होता है, फिर वो केमिकल से कन्वर्ट हो जाता है इलेक्ट्रिक में, और एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन पे छलांग मार देता है, एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन पे छलांग मार देता है। लेकिन ऐसा करते क्यों हैं, ऐसा करते क्यों हैं, बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है। कभी आपके मन में सवाल आया कि ये गैप होता क्यों है? आओ मैं आपको इसका एक रफ हिंट देता हूं। बहुत बार ऐसा होता है कि हमें कुछ सिग्नल्स को ब्लॉक भी करना होता है। आपने रेलवे ट्रैक के बारे में ये बात तो सुनी होगी कि रेलवे ट्रैक में क्या होता है कि कभी कभार ऐसे लीवर खींच के एक रेलवे ट्रैक को इससे इस पे जोड़ देते हैं, देखा होगा ना, रेलवे ट्रैक्स को आपस में कनेक्ट भी किया जाता है, एक लीवर खींच के ट्रैक इससे इसमें कनेक्ट हो जाता है, सबको पता है। यहां पे भी कुछ ऐसा ही होता है। सुनो, मान लो मेरी बॉडी में एक साथ, जैसे कि मान लो मेरे को चोट लगी, अब चोट लगी तो मेरे को दर्द होगा, लेकिन मुझे कॉन्टिन्यूसली दर्द नहीं होगा। जब चोट लगती है तो शुरुआत में बहुत दर्द होता है, फिर पांच दस मिनट बाद हमारी बॉडी उसकी हैबिचुअल हो जाती है, बिकॉज हमारी बॉडी समझ जाती है कि the body is in pain, तो वो इन सिग्नल्स को ब्लॉक करने की कोशिश करती है और उस केस में ये गैप काम आता है। या फिर जब मल्टीपल सिग्नल आ रहे हैं, मान लो एक तरफ से आपके तरफ एक लेदर की बॉल आ रही है और एक तरफ से बंदूक की गोली आ रही है। अब आप एक तरफ बेंड हो सकते हो तो आपकी बॉडी समझ जाएगी कि मुझे बंदूक की गोली से बचना है, तो वो इधर वाले सिग्नल, बॉल वाले सिग्नल कहीं ना कहीं ब्लॉक कर देगी। बहुत रफ एग्जांपल दे रहा हूं, लेकिन सिग्नल्स को ब्लॉक करने के वक्त ये गैप जो है वो काम आता है। सिग्नल को ब्लॉक करने के वक्त ये गैप जो है वो काम आता है। डन है, डन है, डन है, डन है, डन है, ओके ओके ओके। तो ये हमारे पास साइनैप्स होते हैं। अब ये न्यूरोमस्कुलर जंक्शन क्या होता है, इससे पहले एक छोटी सी बात करते हैं कि जो न्यूरॉन्स होते हैं वो तीन टाइप के होते हैं। जो न्यूरॉन्स होते हैं वो तीन टाइप के होते हैं। सबसे पहले हमारा जो सेंस ऑर्गन है, सेंस ऑर्गन में हमारे कुछ रिसेप्टर बैठे होते हैं, सिग्नल को रिसीव करते हैं, अभी पढ़ाऊंगा। लेकिन सेंस ऑर्गन से सिग्नल जो है वो सेंट्रल नर्वस सिस्टम तक जाता है। सेंट्रल नर्वस सिस्टम में कौन कौन है? या तो ब्रेन है या तो स्पाइनल कॉर्ड है। और फिर सेंट्रल नर्वस सिस्टम जो है अफेक्टर यानी कि मसल्स को ये सिग्नल देते हैं ताकि हम अपनी बॉडी में मूवमेंट कर सकें। अब ये काम होता कैसे है? तो जो सिग्नल सेंस ऑर्गन से मेरे हाथ से सिग्नल जो मेरे ब्रेन या स्पाइनल कॉर्ड पे लेके जाता है उसको कहते हैं सेंसरी न्यूरॉन। क्या कहते हैं? Sensory neuron. जो सिग्नल हमारे सेंस ऑर्गन से सेंट्रल नर्वस सिस्टम तक लेके जाता है उसे कहते हैं सेंसरी न्यूरॉन। और जो सिग्नल को सेंट्रल नर्वस सिस्टम से अफेक्टर तक लेके आता है इसको बोलते हैं हम लोग मोटर न्यूरॉन। और इन दोनों को जो आपस में कनेक्ट करता है, ऑब्वियस सी बात है, सिग्नल को हमारे सेंस ऑर्गन से सेंट्रल नर्वस सिस्टम तक जो लेके जाएगा वो सेंसरी न्यूरॉन हो गया। एक प्रकार से सिग्नल को लेके आता है, फिर वापस जो लेके जाता है कि भैया हाथ हटा लो, प्लेट गर्म है, हाथ हटा लो, वो कौन होता है? मोटर न्यूरॉन होता है। और इनको आपस में जो कनेक्ट करता है उसका नाम होता है रिले न्यूरॉन। उसका काम होता है रिले न्यूरॉन। वो एक्चुअली में ब्रेन या स्पाइनल कॉर्ड के अंदर बैठा होता है और ये इनको आपस में इंटरकनेक्ट कर देता है, ये इनको आपस में इंटरकनेक्ट कर देता है। ओके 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 ओके, ये इनको आपस में इंटरकनेक्ट कर देता है। अब यहां पे ये जो मोटर न्यूरॉन्स हैं और जो मसल्स हैं, जैसे आपने गरम गरम प्लेट को छुआ और आपका हाथ पीछे हो गया, आपका हाथ पीछे किसने किया? मसल्स ने। आपकी बाइसेप्स की मसल्स कॉन्ट्रैक्ट हो गई या आपकी शोल्डर की मसल्स कॉन्ट्रैक्ट हो गई और हाथ पीछे चला गया। ओके, ट्रू है। अब सुनो ये हुआ कैसे, तो आंसर है जो न्यूरॉन्स हैं और जो मसल्स हैं वो आपस में कनेक्टेड होती हैं। ये जो आप हिस्सा देख रहे हो पीला और पिंक, यहां पे ये न्यूरॉन का एक नर्व एंडिंग है, और ये जो पिंक है ये हमारे मसल्स हैं। तो यहाँ पे न्यूरॉन और मसल्स आपस में कनेक्ट हो गए हैं, आपस में चिपक गए हैं, एक जंक्शन बना दिया है। इस जंक्शन को बोलते हैं हम लोग न्यूरोमस्कुलर जंक्शन। ऑब्वियस बात है माइटोकॉन्ड्रिया है, mitochondria is the power house of the cell. मैंने अपने हाथ पे मेहंदी से लिखवाया था अपने भाई, भाई की शादी पे, dash is the power house of the cell, Instagram पे रील भी डाली थी। लेकिन माइटोकॉन्ड्रिया जो होता है ये यहाँ पे एनर्जी प्रोवाइड करता है ताकि ये सिग्नल को पकड़ा जा सके। ये ब्लड कैपिलरीज हैं जो ब्लड को लेके आती हैं। समझ गए? ओके, ठीक है, पक्का? मन में कोई सवाल? ठीक है, ठीक है, ठीक है। आज शाम को बेटा चार बजे मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन हम लोग करने वाले हैं। बहुत important topic, most expected question, पूरे साल की मेहनत आज चार बजे होने वाली है। सबने चैप्टर पढ़ रखे होते हैं, इसलिए बहुत कम बच्चे ऐसे होते हैं जो लाइव देखने चैप्टर के लिए आते हैं। मतलब बहुत कम तो नहीं होते, आते हैं, लेकिन बहुत सारे बच्चे ऐसे भी हैं जो सिर्फ क्वेश्चंस का वेट कर रहे होते हैं। तो आज चार बजे हम लोग मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन करने वाले हैं। पचास सब्सक्राइबर दूर हैं नाइन्टी सेवन होने पे, नाइन्टी सेवन, नाइन्टी एट, नाइन्टी नाइन, उसके बाद नौ लाख सब्सक्राइबर। आज की क्लास में नौ लाख सब्सक्राइबर खत्म कर दो, मजा आ जाएगा। ये बात समझ में आ गई? चलो अब बात का, अच्छा ये तो हमने पढ़ लिया यार, सॉरी ये तो हमने पढ़ लिया कि हमारे पास दो प्रकार के नर्व्स होते हैं, स्पाइनल नर्व्स और क्रैनियल नर्व्स। स्पाइनल नर्व्स कौन सी होती हैं? जो कहां से निकलती हैं? स्पाइनल कॉर्ड से। और क्रैनियल नर्व्स कौन सी होती हैं? जो कहां से निकलती हैं? ब्रेन से, यानी कि हमारे क्रैनियम से निकलती हैं। फिर आता है हमारे पास वॉलेंट्री और इनवॉलेंट्री मूवमेंट, है ना। I hope आपको पता हो वॉलेंट्री और इनवॉलेंट्री मूवमेंट के बारे में। जल्दी बात करेंगे बिकॉज ये बहुत ज्यादा इजी टॉपिक है। वॉलेंट्री मूवमेंट्स वो होते हैं which are in our control, जो हमारे कंट्रोल में होते हैं, जो हमारे कंट्रोल में होते हैं, जैसे कि लेग्स का मूवमेंट हो गया, हैंड्स का मूवमेंट हो गया। लेकिन वहीं पे इनवॉलेंट्री मूवमेंट कौन से होते हैं? Which are not in our control, जो कि हमारे कंट्रोल में नहीं होते हैं। जैसे कि, जैसे कि भाई स्मॉल इंटेस्टाइन, स्मॉल इंटेस्टाइन या पूरी की पूरी एलिमेंट्री कैनाल का जो मूवमेंट है वो हमारे कंट्रोल में नहीं होता है, तो स्मॉल इंटेस्टाइन वगैरह का जो मूवमेंट है ये इनवॉलेंट्री मूवमेंट के अंदर आ जाता है। ठीक है जी। लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट, आप सबको पता है, जल्दी से कमेंट सेक्शन पे रिफ्लेक्स एक्शन ओपी लिख देंगे, रिफ्लेक्स एक्शन ओपी लिख देंगे, क्योंकि ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बहुत ज्यादा आता है। जिनको नहीं पता उनको समझ में आ जाएगा इसकी इंपॉर्टेंस। रिफ्लेक्स एक्शन क्या होता है और रिफ्लेक्स आर्क क्या होता है। सबसे पहले बात करते हैं रिफ्लेक्स एक्शन के बारे में।
रिफ्लेक्स एक्शन, इसके बारे में कुछ पॉइंट्स लिख रहा हूं। पहला पॉइंट, रिफ्लेक्स एक्शन कौन कंट्रोल करता है? तो कंट्रोल्ड बाय स्पाइनल कॉर्ड। इसको कंट्रोल कौन करता है? पहली बात तो स्पाइनल कॉर्ड, चलो ये तो याद करने वाली बात है। लेकिन रिफ्लेक्स एक्शन होता क्या है? पहली बात तो इसमें जो स्टिमुली होती है, स्टिमुलाई होता है, इज एक्सटर्नल, यानी कि कई बच्चों को लगता है कि रिफ्लेक्स एक्शन इनवॉलेंट्री एक्शन है। कह सकते हो ये है तो इनवॉलेंट्री, यानी कि ये हमारे, ये है तो इनवॉलेंट्री, ये हमारे कंट्रोल में तो नहीं है, लेकिन इनको इनवॉलेंट्री नहीं कहते हैं, इनको एक स्पेशल नाम दिया गया है। ब्रेक मिलने वाली है इस चैप्टर के बाद, बात करते हैं ब्रेक के बारे में। 40 लाख लाइक भी हो चुके हैं, तो मुझे समझ में आ गया आप गाना सोच रहे हो, लेकिन टॉपिक खत्म करते हैं, बीच में नहीं अटकेंगे। स्टिमुली इसमें एक्सटर्नल होती है, बाहर से स्टिमुली आती है, इंटरनल कोई स्टिमुली नहीं होती है। एंड थर्ड, सबसे इंपॉर्टेंट, ये होते तो इनवॉलेंट्री एक्शंस हैं, इनवॉलेंट्री एक्शंस, लेकिन ध्यान से सुनना, involuntary actions performed by, performed by voluntary parts, गहरी बात है, परफॉर्म्ड बाय वॉलेंट्री पार्ट्स, यानी कि ये कौन से एक्शन है? इनवॉलेंट्री एक्शन है, लेकिन इन्हें करता कौन है? वॉलेंट्री पार्ट। जैसे कि आप समझो, आप गाड़ी चला रहे हो, क्या आपके हाथों का मूवमेंट आपके कंट्रोल में है? ऑब्वियस सी बात है, ठीक है, कभी कभार आपके हाथों का मूवमेंट आपके कंट्रोल से बाहर हो जाता है, गहरी बात है, समझने वाला समझ गया। मैं कब की बात कर रहा हूं, कहीं और मत जाओ, सुनो। जब आप गाड़ी चला रहे, आप तो भी बहुत छोटे हो, लेकिन आपने नोटिस किया होगा, वीडियोस देखे होंगे, जब आप गाड़ी चला रहे होते हो और एकदम से सामने से कोई गाड़ी आ जाए तो हमारा हाथ हमारे कंट्रोल में नहीं रहता और स्टीयरिंग घूम जाता है। और कभी-कभार गाड़ी से टक्कर होने के, टक्कर ना होने के चक्कर में हम खाई में गाड़ी घुसेड़ देते हैं। गहरी बात है, हम, हम, हम खाई में गाड़ी घुसेड़ देते हैं। इसको बोलते हैं रिफ्लेक्स एक्शन। एक और बार समझो, आप एक ना, आपकी ना शादी हो रही है, ठीक है, आपको लड़की वाले देखने आए हैं, ठीक है, लौंडों को लड़की वाले देखने आए हैं। सारे लौंडे क्या कर रहे हैं, एक ट्रे में चाय लेके जा रहे हैं, ठीक है, चाय बेटा लौंडे भी तो कर सकते हैं, कैसे लड़कियां करेंगी? नो, लौंडे भी कर सकते हैं। तो लौंडे ऐसे ट्रे लेके जा रहे हैं, उसमें ना चाय के ग्लास हैं, ठीक है, आपको क्या दिख रहा है कि एक चाय का ग्लास ना गिर रहा है, एकदम से आपको दिखा कि एक गिर रहा है, तो उसको बचाने के चक्कर में, उसको बचाने के चक्कर में सारे सारे चाय गिर जाती है, बिकॉज आपने जान के नहीं किया ये, आपके हाथ जिनका आप पे कंट्रोल था, रिफ्लेक्स एक्शन हो गया, स्टिमुली एक्सटर्नल हो गई, आपको दिखा, आपने इनवॉलेंट्री एक्शन करना शुरू कर दिया, लेकिन किया वॉलेंट्री पार्ट्स नहीं। एक चाय के ग्लास को बचाने के चक्कर में सारे गिर गए, शादी कैंसिल।
शादी कैंसिल, बोलो पेंसिल, शादी कैंसिल। लड़की कहेगी जो चाय के ग्लास नहीं संभाल पा रहा वो मुझे क्या संभालेगा। क्या गहरी बात बोली है। लड़की कहेगी जो चाय के ग्लास नहीं संभाल पा रहा वो मुझे क्या संभालेगा पापा। भोली की तरह वो भी तुम्हारे मुंह पे मना करके जाएगी, भोली की तरह वो भी तुम्हारे मुंह पे मना करके जाएगी बेटा। वो कहेगी पापा मैं आपकी सेवा कर लूंगी लेकिन इस चाय ना संभालने वाले से कभी शादी नहीं करूंगी। तो रिफ्लेक्स एक्शन ऐसे एक्शन होते हैं जो स्पाइनल कॉर्ड से कंट्रोल होते हैं, जो स्पाइनल कॉर्ड से कंट्रोल होते हैं। हाँ, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. आप लोगों ने यार बहुत प्यार दिया मेल पे, मेल पे मुझे बहुत मैसेज आए, बहुत प्यारे प्यारे मैसेज आए। आ, पता नहीं आपको ऐसा क्यों लगा कि आ, आ, मुझे अच्छे अच्छे मैसेजेस की ज़रूरत है आजकल, है ना। तो आपने हमारे इंस्टाग्राम पे बहुत अच्छे मैसेज किए, आपने हमारे आ, मेल पे, हमारे यूट्यूब की वीडियोस पे बहुत अच्छे मैसेज किए। पता नहीं क्यों आपको ऐसा लगा कि आशु सर को ना पॉजिटिव मैसेज की ज़रूरत है। हमारा दिल से दिल का कनेक्शन है देखो, और आपको शायद वो पता लग गया, और आपने इतने अच्छे अच्छे मैसेजेस किए कि मैं देख के मेरे अंदर जोश भर गया, मेरे अंदर देख के जोश भर गया। और ये मैसेज अभी मैं देख रहा था, अभी यहाँ पे एक बच्चे ने अच्छाई की है मेरी, तो इसके लिए मैं thank you बोल रहा हूँ सभी को। Thank you यार, सभी को thank you. हाँ, मुझे पता है गाना पेंडिंग है, इसे खत्म कर लेते हैं एक बार, ठीक है। तो involuntary actions performed by voluntary parts, ऐसे एक्शन जो हमारे कंट्रोल में, जो हमारे कंट्रोल में होने वाले ऑर्गन से हो लेकिन वो हमारे कंट्रोल में ना हो, स्टिमुली एक्सटर्नल होती है, इन्हें हम रिफ्लेक्स एक्शन बोलते हैं। अब रिफ्लेक्स एक्शन जिस पाथ से होता है, रिफ्लेक्स एक्शन जिस पाथ से होता है इसको रिफ्लेक्स आर्क कहते हैं। तो रिफ्लेक्स आर्क क्या होता है? Path from which, path from which reflex action takes place, takes place, path from which reflex action takes place. ऐसा पाथ जिससे रिफ्लेक्स एक्शन होता है उसको हम लोग रिफ्लेक्स आर्क कहते हैं। सर समझ में नहीं आया, ये देखो एनसीईआरटी का डायग्राम है। ये गरम गरम प्लेट है जो आपने छू रहे थे, पता नहीं क्यों छू रहे थे लेकिन छू रहे थे। तो यहां से, अच्छा इधर भी बनाएंगे साथ साथ फ्लो चार्ट में। ये गरम गरम प्लेट आप छू रहे थे, किसने पकड़ी? रिसेप्टर ने। रिसेप्टर क्या होते हैं? जो सिग्नल को रिसीव करते हैं, सेंस ऑर्गन में बैठे होते हैं, हमारी स्किन में बैठा होता है थर्मो रिसेप्टर। इसने सिग्नल को पकड़ा, इसने सिग्नल को पकड़ा, ये सिग्नल गया स्पाइनल कॉर्ड पे। सर स्पाइनल कॉर्ड क्यों? अभी तो आपने कहा था कि ये सेंट्रल नर्वस सिस्टम पे जाएंगे, अब आप स्पाइनल कॉर्ड कह रहे हो। सर बात से पलट जाते हो आप, बात से पलट जाते हो आप।
बेटा ये रिफ्लेक्स एक्शन की बात हो रही है और रिफ्लेक्स एक्शन आप सबको पता है, रिफ्लेक्स एक्शन आप सबको पता है, सिर्फ स्पाइनल कॉर्ड कंट्रोल करता है। कौन लेके आएगा? सेंसरी न्यूरॉन्स, सेंसरी न्यूरॉन्स लेके आएंगे। स्पाइनल कॉर्ड कहेगा हाथ हटा ले, जल जाएगा, मर जाएगा। तो यहां पे ये सिग्नल कौन लेके आया? मोटर न्यूरॉन्स लेके आए, मोटर न्यूरॉन्स लेके आए। इफेक्टर कौन है? हमारे डोले हैं, हमारी मसल्स हैं। डोले मतलब मैंने मजाक में बोला, हाँ, डोला मतलब क्या जाना, मसल्स हैं। और यहां से हमने मोशन कर दिया, मोशन कर दिया। ये जो रास्ता आप देख रहे हो, रास्ते में रिले न्यूरॉन्स भी आएंगे। ये जो रास्ता आप देख रहे हो, ये रास्ता क्या कहलाता है? ये रास्ता कहलाता है रिफ्लेक्स आर्क। ये रास्ता क्या कहलाता है? ये रास्ता कहलाता है रिफ्लेक्स आर्क। 97.3। हम लोग सिर्फ पच्चीस सौ, 2500 सब्सक्राइबर दूर हैं। कर दो यार, कर दो यार, एक और खुशी दे दो यार, इतनी सारी खुशियां देते हो, एक और दे दो बेटा। Very good, this is known as reflex arc, इसे कहा जाता है रिफ्लेक्स आर्क। ठीक है जी, डन है। एग्जाम में सवाल आ सकता है रिफ्लेक्स आर्क क्या बना के दिखा दो, तो ये तो डेफिनेशन हो गई। ऐसे भी बना सकते हो क्योंकि ये तो बनाना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। ये स्पाइनल कॉर्ड का एक छोटा सा हिस्सा है, छोटा सा हिस्सा है। डन है, चलो चलो ठीक है बेटा। आप चालीस हजार लाइक पे इसी बात पे, क्योंकि आप अच्छा प्रॉमिस करो कि चालीस हजार लाइक के साथ साथ ये तो हो गया सेंट्रल नर्वस, ये क्या हो रहा है, ये दोबारा क्यों आ गया? चालीस हजार लाइक बेटा देखो मैं आपको एक बहुत ही प्यारा गाना सुनाऊंगा। और हाँ जी नहीं, अभी अभी बस खत्म होने वाला चैप्टर। मैं आपको एक बहुत प्यारा गाना सुनाऊंगा बेटा, और आपको समझना है वो गाना कौन सा है, वो गाना कौन सी मूवी का, आपको मूवी का नाम गेस करना है। मुझे पूरा तो नहीं आता। Every night in my dreams I see you, I feel you, that is how I know you so on. जल्दी से बताओ कौन सी मूवी का गाना है ये। अगर आपने सुना होगा तो आपको पता होगा, बड़ी वायरल मूवी है, बहुत ही धमाकेदार मूवी है। इससे ज़्यादा मैं गा नहीं सकता, मेरी अंग्रेजी भी कमज़ोर है, मेरी आवाज़ भी कमज़ोर है। लेकिन बेटा इसी के साथ हम एक बहुत इम्प-, अरे वाह, Titanic, Titanic OP, Titanic OP, Titanic OP, yes, हम सबकी फेवरेट मूवी टाइटैनिक ओपी। इसी के साथ, इसी के साथ 200 सब्सक्राइबर और बढ़ते हुए, मैं आधे घंटे बाद चेक करूंगा, ठीक है। हमें इसको 900 करना है आज, मजा आ जाएगा। अगला टारगेट है 45,000 लाइक, अगला टारगेट है 45,000 लाइक। चलो एक बच्चा कह रहा है पहली बार सुना है, अभी वो मेरी आवाज में आपको पहली बार लग रहा होगा <laughs> वो मेरी आवाज में पहली बार लग रहा होगा। चलो आओ बेटा बात करते हैं एक ऐसी चीज के बारे में जो सबके पास नहीं होता, जो सबके पास नहीं होता, और वो है ब्रेन। जो तुम्हारे दोस्तों के पास नहीं है वो है ब्रेन बेटा, जो कि तुम्हारे दोस्तों के पास नहीं है, सबके पास नहीं होता। पता नहीं क्यों हमारी किताबें लिखती हैं, एनसीईआरटी लिखती हैं कि ब्रेन सबके पास होता है। नहीं नहीं, और कहीं कहीं तो ये भी लिखते हैं कि ब्रेन यहाँ होता है, कईयों का बेटा घुटने में भी होता है, आपको पता होगा। चलो फिलहाल ब्रेन के बारे में बात करते हैं। ब्रेन क्या है? ब्रेन, अच्छा अगर मैं ब्रेन को सीपीयू ऑफ बॉडी कह दूं, छोटे बच्चों को ऐसे पढ़ाया जाता है ना, छोटे बच्चों को ऐसे पढ़ाते हैं ना, छोटे बच्चों को ऐसे पढ़ाते हैं कि this is the CPU of the body, ऐसे पढ़ाते हैं ना CPU of the body, because ये हमारे पूरे शरीर का मेन थिंकिंग पार्ट है बेटा। ब्रेन, ब्रेन के ऊपर आपको पता होगा एक छोटी सी लेयर होती है जिसको मेनिंजस की लेयर कहते हैं, इसको मेनिंजस की लेयर कहते हैं। एनसीईआरटी ने शायद इसको मेंशन नहीं किया है, बट यहाँ पे थ्री लेयर्स होती हैं, इसको मेनिंजस की लेयर्स कहा जाता है, ठीक है ना। थ्री लेयर्स होती हैं, और एक्चुअली होता क्या, हमारे ब्रेन के ऊपर मेम्ब्रेन की लेयर्स हैं और उसके ऊपर हमारा क्रैनियम है बेटा। ये पूरा होता है स्कल, मुंडी, ये पूरा होता है स्कल। ध्यान से सुन लो, पूरे ये, ये पूरे हिस्से को स्कल कहते हैं, और ये जो ऊपर वाला हिस्सा इसको मुंडी कहते हैं, मतलब क्रैनियम, सॉरी ये मुंडी होती है और ऊपर वाला हिस्सा क्रैनियम, क्रैनियम, ऊपर वाला हिस्सा क्रैनियम होता है। तो क्रैनियम एक बोनी बॉक्स है, क्रैनियम एक बोनी बॉक्स है, बोनी बॉक्स है जिसमें हमारा ब्रेन बंद होता है। बहुत कीमती चीज है ना, इसको बचा के रखना है ना, इसको बचा के रखना है ना। हाँ, 900 के सब्सक्राइबर पर सर सुनाएंगे भोजपुरी सॉन्ग। अरे भाई साहब ये कौन है? केसरी लाल, र-, रवि किशन, दिनेश लाल यादव, मेरे को इनके नाम भी नहीं पता है, मेरे को इनके नाम भी नहीं पता है, तो भाई मैं ये कैसे कर पाऊंगा? आप मुझे कुछ हिंट दे दोगे तो चलो। लेकिन बेटा सुनो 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 सुनो, ब्रेन दो चीजों से प्रोटेक्टेड होता है, एक थ्री लेयर्स ऑफ मेनिंजस और एक होता है क्रैनियम। आपको एक बात बता दूं, जो छोटा बच्चा होता है, जो छोटा बच्चा होता है उसके ना मेनिंजस की जो लेयर है वो डेवलप नहीं होती है। यही रीजन है कि छोटे बच्चे का बहुत ध्यान रखना होता है। और बेटा यहाँ पे हमारे मूवी में दोबारा से आ जाती है भोली। आपको याद है भोली बचपन में बेड से गिर गई थी और वो बैकवर्ड चाइल्ड हो गई थी, सबको पता है। क्योंकि जब बचपन में बच्चा ऊपर से गिरता है, बेड से गिरता है, तो उसके मेनिंजस की लेयर डेवलप नहीं होती, इसलिए छोटे बच्चे को कभी भी ऐसे ऐसे हिलाने से मना किया जाता है। बेटा आप बड़े हो जाओगे, आपके बच्चे पैदा होंगे, ध्यान रखना, आप ऐसे ऐसे मत हिलाना बच्चों को, उनका जो ब्रेन है वो क्रैनियम पर जाकर टकराएगा, उनके ब्रेन पर चोट लग सकती है। लेकिन हमारे, आपने कभी सुना है पापा बेड से गिरे यादाश्त चली गई? ओ my God, आपने सुना है कभी कि पापा बेड से गिरे और यादाश्त चली गई?
बच्चों की चली जाती है, वो बैकवर्ड हो जाते हैं, उनका मेमोरी लॉस हो जाता है। बट आपने सुना है बेटा, आपने मूवी देखी है? ओहो भाई साहब, तेरे नाम मूवी देखी है? तेरे नाम, उसमें क्या करते हैं, सलमान खान को चार पांच लौंडे पकड़ते हैं, ऐसे करके एक बार उसकी मुंडी दे के मारते हैं, कुछ नहीं होता, फिर मारते हैं, कुछ नहीं होता, फिर मारते हैं, तब जाके उसकी याददाश्त जाती है। अगर आपने वो सीन देखा होगा तो पता होगा। क्यों अगर वो एक छोटा प्लीज सॉरी इमेजिन करना भी गलत बात है, बट अगर एक वो छोटा बच्चा होता तो बहुत जल्दी ये काम हो जाता, क्योंकि मेनिंजेस की लेयर डेवलप नहीं होती है। पापा बेड से गिरे याददाश्त चली गई, ऐसा नहीं होता बेटा। हाँ, इंडियन सीरियल्स में होता होगा, बच्चा कह रहा है, लेकिन <laughs> वैसे बहुत कम चांसेस होते हैं। चलो आओ, ब्रेन के तीन हिस्से होते हैं, fore brain, mid brain, hind brain. Fore brain, mid brain, hind brain. Fore brain, mid brain, hind brain. Yes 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 yes, fore brain, mid brain, hind brain. आओ एक एक करके पढ़ते हैं इसके बारे में, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। फोर ब्रेन, फोर ब्रेन जो होता है यानी कि हमारा आगे वाला हिस्सा, ये सबसे कॉम्प्लेक्स हिस्सा है और सबसे स्पेशलाइज्ड पार्ट है ब्रेन का। ये सबसे बड़ा हिस्सा भी होता है, आप कह सकते हो। इसमें मेनली जो हिस्सा आता है उसको हम सेरिब्रम कहते हैं, सेरिब्रम कहते हैं, सेरिब्रम कहते हैं। ये main thinking part of the cell है। जल्दी से मुझे एक ऐसी आ, जल्दी से मुझे आप एक ऐसी स्टेट का नाम बताओ हमारे इंडिया में जहां पे सबसे ज्यादा चाय उगती है। चाय, जल्दी से मुझे आप एक ऐसी स्टेट का नाम बताओ जहां सबसे ज्यादा चाय उगती है। तो आंसर में आप क्या बोलोगे? हाँ बेटा, ब्रेक ब्रेक के बारे में जस्ट बात करने वाले हैं जब हम लोग ये चैप्टर खत्म होने वाला है, खत्म होने वाला है। हाँ, असम। अब मैंने ये सवाल आपसे बीच में क्यों पूछ लिया? क्योंकि जब मैंने आपसे पूछा कि सबसे ज्यादा चाय कहां मिलती है, तो आपने सेरिब्रम में से उस नॉलेज को निकाला बाहर और मेरे को फेंक के मारा और आंसर लिख दिया असम। तो ये आपने सेरिब्रम में स्टोर किया हुआ था, ये आपने सेरिब्रम में स्टोर किया हुआ था, समझ गए आप? सेरिब्रम इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन स्टोर करके रखता है, थिंकिंग पार्ट है। ये वॉलेंट्री मूवमेंट भी संभालता है, जो मूवमेंट हमारे कंट्रोल में। अब अगर ये हमारे कंट्रोल में, अगर ये हमारे कंट्रोल में, तो हमें इनको याद भी करना होगा ना मेरी जान। और फिर आता है स्टोर इंफॉर्मेशन मेमोरी। अच्छा, ये सेंसरी इंपल्स रिसीव करता है बहुत सारे पार्ट से, बहुत सारे पार्ट से ये सेंसरी भी रिसीव करता है, सेंसरी सिग्नल्स भी रिसीव करता है। कई किताबें लिखती हैं कि ये हंगर को भी कंट्रोल करता है, हंगर को, भूख को। लेकिन आप सबको पता है इसका मेन हिस्सा एक तो मेमोरी स्टोर करना है और सोचना है, समझना है। ये इसका मेन हिस्सा है, ये इसका मेन हिस्सा है। बात समझ में आती है क्या? बात समझ में आती है क्या? बात समझ में आती है क्या? चलो चलो चलो। फिर आता है मिड ब्रेन, बीच का ब्रेन। ये इनवॉलेंट्री एक्शंस को कंट्रोल करता है, इनवॉलेंट्री जो हमारे कंट्रोल में भी नहीं है। प्यूपिल के साइज का छोटा बड़ा होना या फिर रिफ्लेक्स मूवमेंट्स हो जाए हमारे हाथ के। अच्छा, अब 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 आप ये कहोगे कि सर रिफ्लेक्स एक्शन तो स्पाइनल कॉर्ड कंट्रोल करता था, मिड ब्रेन कहां से आ गया?
आंसर है मिड ब्रेन सिर्फ और सिर्फ एक जंक्शन का काम करता है। अगर एग्जाम में आए रिफ्लेक्स एक्शन कौन कंट्रोल करता है, आंसर स्पाइनल कॉर्ड ही है, टेंशन मत लो। फिर आता है हिंड ब्रेन, पीछे का ब्रेन। इसके तीन हिस्से होते हैं। पहला होता है सेरिबेलम, सेरिबेलम जो कि हमारी बॉडी के पोस्चर और बैलेंस को संभालता है। शराब पीते पीते जिसके हाथ कांपते हों, ये समझो उसका सेरिबेलम सताया हुआ है। समझ गए बेटा? अगर शराब पी के आपके हाथ कांप रहे हैं, आपके पैर कांप रहे हैं, आपकी बॉडी का बैलेंस नहीं बन पा रहा है, तो आप समझ जाओ उसका सेरिबेलम सताया हुआ है। वो यार का सताया हुआ नहीं है, वो सेरिबेलम का सताया हुआ है, क्योंकि सेरिबेलम हमारे पोस्चर को, हमारे बैलेंस को समझाता है। अगर एक शराबी आपको लड़खड़ाता हुआ चलता हुआ नजर आ रहा है तो समझ जाना कि उसका सेरिबेलम डिस्टर्ब हो गया है। बहुत बढ़िया। मेड्यूला, मेड्यूला का पूरा नाम होता है medulla oblongata, medulla oblongata. Medulla क्या करता है? कुछ सेलेक्टेड, ये सारे इनवॉलेंट्री एक्शन करता है, कुछ सेलेक्टेड इनवॉलेंट्री एक्शन मेड्यूला भी करता है, जैसे कि हमारा ब्लड प्रेशर हो गया, थूक आना हो गया, वॉमिटिंग वगैरह हो गया। इसके बाद पॉन्स, अब देखा जाए तो पॉन्स भी इनवॉलेंट्री एक्शंस करता है, लेकिन कौन सा? रेस्पिरेशन को कंट्रोल करता है, ये रेस्पिरेशन को कंट्रोल करता है, सांस के रेट को कंट्रोल करता है। जैसे मेरी इस वक्त सांस का रेट बहुत ज्यादा हाई है तो उसको कंट्रोल करता है। ओ my God, oh my God, देख लो भाई साहब, इस जोश के लिए चैनल सब्सक्राइब हो जाए। 2000 सब्सक्राइबर्स दूर है, only 2000 subscribers. Very good, very good, very good, very good. बात समझ में आती है क्या? चैप्टर खत्म करने के कगार पे है। ओहो, चैप्टर खत्म करने के कगार पे है और चैप्टर में लास्ट हिस्सा आता है स्पाइनल कॉर्ड, लास्ट हिस्सा आता है स्पाइनल कॉर्ड। स्पाइनल कॉर्ड के बारे में बात कर चुके हैं वैसे तो ज्यादा बात करनी बची नहीं है कि हमारी बॉडी में स्पाइनल कॉर्ड जो है वो एक सेंट्रल नर्वस सिस्टम का पार्ट है, मेड्यूला से निकलता है ये, है ना। एक बहुत ही अच्छी वर्टिब्रल कॉलम में ये पैक्ड होता है, प्रोटेक्शन मिलती है। और ये कौन से एक्शन संभालता है? रिफ्लेक्स एक्शंस को ये कंट्रोल करता है। लेकिन नीचे एक नोट का पॉइंट लिखा हुआ है, नीचे एक नोट का पॉइंट लिखा हुआ है, नीचे एक नोट का पॉइंट क्या लिखा हुआ है? नीचे एक नोट का पॉइंट लिखा हुआ है कि रिफ्लेक्स एक्शन ही सिर्फ ये कंट्रोल नहीं करता, ये बाकी भी काम करता है। जैसे कि स्पाइनल कॉर्ड इंफॉर्मेशन को सप्लाई करने का काम भी करता है। जो भी इंफॉर्मेशन हमारे ब्रेन से आ रही होती है, अरे बालों की ऐड नहीं कर रहा हूं, जो भी हमारी इंफॉर्मेशन ब्रेन से आ रही होती है ये स्पाइनल कॉर्ड से आके पूरे बॉडी में फैलती है। तो ये सिग्नल्स को, ये सिग्नल्स को ट्रांसमिट भी करता है, ये सिग्नल्स को ट्रांसमिट भी करता है। तो इसका काम सिर्फ रिफ्लेक्स एक्शन कंट्रोल करना नहीं है।
समझ गए? <laughs> अरे यार, एक बच्चा कह रहा है मैं <coughs> ओहो ये तो मीम बन सकता है। एक बच्चा कह रहा है मेड्यूला ऑब्लंगाटा नहीं, medulla Ratan Tata. Oh my God बेटा, हमारे हमारे इंडिया के ग्रेटेस्ट ऑफ ऑल टाइम है रतन टाटा। हमारे इंडिया के ग्रेटेस्ट ऑफ ऑल टाइम है रतन टाटा। मेड्यूला का पूरा नाम है मेड्यूला ऑब्लंगाटा। ओ my गॉड, बच्चे के लिए ओपी हो जाए, बच्चे के लिए ओपी हो जाए, समझ गए। और इसी के साथ आज का हमारा दूसरा चैप्टर भी यहाँ पे समाप्त होता है। इसी के साथ यहाँ पे हमारा आज का दूसरा चैप्टर भी समाप्त होता है। ठीक है, ठीक है, ठीक है, पक्का। चलो ऐसा करो, ऐसा करो, जल्दी से जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो, ब्रेक देता हूं इसको जल्दी। मैं ये नहीं कह रहा कि नौ नौ लाख कर दो, लेकिन जल्दी जल्दी जाओ चैनल को सब्सक्राइब करो, ब्रेक देते हैं। और ब्रेक के बाद हमारा मोस्ट अवेटेड चैप्टर, जहां पे मैं भावनात्मक हो जाऊंगा, खासकर जब हम लोग मेल रिप्रोडक्टिव या फीमेल, भावनात्मक का मतलब है मैं बिना शर्माए बिना हिचकिचाए आपको ये चैप्टर पढ़ाने वाला हूं, लेकिन थिन लाइन क्रॉस कोई नहीं करेगा। अगर आपने थिन लाइन को क्रॉस किया, कमेंट सेक्शन पे आपने बहुत ज़्यादा कुछ गलत किया, हंसी मजाक थोड़ा थोड़ा बेसिक बेसिक चलेगा, थिन लाइन क्रॉस की, मैं क्लास वहीं पे कैंसिल कर दूंगा, मैं क्लास वहीं पे कैंसिल कर दूंगा। बात समझ में आती है? ओके डन है, ठीक है। कितनी देर का ब्रेक दे दे जल्दी बता दो, कितनी देर का ब्रेक दे दें जल्दी बता दो, कितनी देर का ब्रेक दे दें जल्दी बता दो, जल्दी बता दो, जल्दी बता दो। हाँ जी, ओके ओके, कितनी देर का ब्रेक दे दे भाई? हाँ मेरे हिसाब से ब्रेक मुझे लगता है पंद्रह मिनट का बहुत होगा। नहीं नहीं नहीं, पंद्रह मिनट इज गुड, पंद्रह मिनट इज गुड, ठीक है, प्रॉमिस है, पंद्रह minute is good, पंद्रह minute break is very good, very good, very good, very good, very good. पंद्रह मिनट के बाद आके मिलते हैं और ऐतिहासिक चैप्टर करेंगे, ऐतिहासिक चैप्टर करेंगे, पूरे जोश और उल्लास के साथ चैप्टर करेंगे, लेकिन डेकोरम मेंटेन करके रखेंगे क्लास का। ब्रेक का टाइम शुरू होता है अब, चलिए डन है, मिलते हैं, मिलते हैं, मिलते हैं, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ।
हाँ जी भाई, welcome back, welcome back, welcome back. I hope आप सब लोग खा पी के आराम से आ चुके हैं। ब्रेक हमारी ओवर होती है, ब्रेक हमारी ओवर होती है, बच्चों का इंतज़ार बाकी है। और खुशखबरी की बात भी मैं आपको सुना दूं कि हम लोग सिर्फ हज़ार सब्सक्राइबर्स दूर हैं। और खुशी की बात अगर मैं आपको बता दूं तो हम सिर्फ हज़ार, अगर टू बी वेरी प्रिसाइज बताऊं तो एक हज़ार एक <laughs> एक हज़ार एक सब्सक्राइबर हम लोग दूर हैं। ओह सॉरी, मैंने तो आपको <laughs> यहाँ पे अर्निंग वगैरह भी गलती से दिखा दी, लेकिन <coughs> अर्निंग वर्निंग से क्या होता है बेटा, पैसा तो आनी जानी चीज़ है, प्यार ज़रूरी है बेटा। तो एक हज़ार सब्सक्राइबर्स हम लोग दूर हैं। जल्दी से अगर आपने अभी तक, पहली बात तो अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, ये तो अच्छी बात नहीं है, बट फिर भी अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके रखेंगे। और जल्दी से ब्रेक ख़त्म हो चुकी है, बच्चों का वेट कर रहे हैं, बच्चे आएँ फिर हम लोग पढ़ना शुरू करते हैं ऐतिहासिक चैप्टर रिप्रोडक्शन, जिससे ऐतिहासिक मैं क्यों बोल रहा हूँ बार बार, क्योंकि इससे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल हमारे एग्जाम में बनते हैं और बहुत बार बहुत केसेस में बहुत सारे इंपॉर्टेंट चीज़ें बताने में कुछ टीचर जो होते हैं वो थोड़ा सा घबराते हैं, शर्माते हैं। तो जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताइए एक बात, अब मैं ट्रू कह रहा हूँ या फॉल्स, कि बहुत बार स्कूल के टीचर्स खासकर इसको बताने में, इस चैप्टर को थोड़ा समझाने में, पढ़ाने में हिचकिचाते हैं, ट्रू या फॉल्स? ऑल दो आजकल थोड़ा सा यंग जनरेशन आ रही है तो उनको समझ में आता है इसकी इंपॉर्टेंस क्या है। मैं यूट्यूब के टीचर्स की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं खासकर ऑफलाइन टीचर्स की बात कर रहा हूँ, है ना? ट्रू है ना? ट्रू है ना? लेकिन ये बात बिल्कुल गलत है दो रीज़न से। एक तो हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू में हमें रट्टा मारने पड़ जाते हैं, हमारे डाउट क्लियर नहीं हो पाते हैं, और दूसरा रीज़न ये भी है जो कि बहुत बड़ा रीज़न है कि हमें जनरल अवेयरनेस नहीं रहती है। ऑब्वियस सी बात है, अभी फ़िलहाल हम लोग जनरल अवेयरनेस के ऊपर बात नहीं करने वाले हैं, अभी फ़िलहाल हम लोग जनरल जनरल अवेयरनेस उतनी नहीं जागरूक करेंगे क्योंकि हमारा पेपर है अभी दो तीन दिन बाद, इसलिए अभी आज हम रहेंगे तो चैप्टर पे ही, बट स्टिल हम हर चीज़ को थोड़ा डिटेल में पढ़ने की कोशिश करने वाले हैं। ठीक है, हाँ जी, ओके ओके ओके, हाँ जी, जल्दी से क्या करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। एक हज़ार सब्सक्राइबर हम लोग दूर हैं जहाँ तक डेटा मेरे को दिखा रहा है, और अब हम लोग सिर्फ 290 सब्सक्राइबर्स दूर भी हैं। जब तक बच्चे आ रहे हैं मैं उनका वेट कर रहा हूं, तब तक हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे एक बारी एनालिटिक्स को खोल लेते हैं और एनालिटिक्स को खोल लेते हैं, स्टूडियो, यूट्यूब स्टूडियो पे चले जाते हैं और यूट्यूब स्टूडियो पे जाके हम लोग लाइव सब्सक्राइबर्स काउंट एनालिटिक्स पे चले जाते हैं और एनालिटिक्स पे अगर मैं चला जाता हूं तो मुझे यहाँ पे मिल जाता है लाइव सब्सक्राइबर काउंट। और लाइव सब्सक्राइबर काउंट जो हमारा है, जब तक बच्चे जुड़ रहे हैं तब तक सोच रहा हूँ थोड़ा सा हम, एक तो पंद्रह मिनट की ब्रेक में ले तुम बीस मिनट ही लेते हो पूरे, पंद्रह मिनट की ब्रेक में ले तुम पूरे बीस मिनट ही लेते हो। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और इसको नौ हज़ार सब्सक्राइब, नौ हज़ार कह रहा हूँ, सॉरी, नौ लाख सब्सक्राइबर्स तक लेके जाएंगे। <coughs> हाँ जी, पानी कहाँ गया? ठीक है ठीक है ठीक है, हम्म, ठीक है ठीक है, ओके ओके ओके, हाँ ठीक है, शुरू करें क्या? हाँ सर आप कौन सी, हाँ आर आर एनवायरनमेंट भी होगा। सर आप कौन सी स्ट्रीम को सपोर्ट करते हो बेटा? ऑब्वियस सी बात है कॉमर्स। कैसी बातें कर रहे हो बेटा, ये कोई पूछने का सवाल है बेटा, ये कोई पूछने का सवाल है? बड़े आगे क्या? हाँ जी, कितने सब्सक्राइबर्स तक पहुंचा दिया आपने चैनल को? चलो जल्दी से, आज हमारा जो टारगेट है इसको लेके जाना है। Very good very good very good, इसको, अरे बहुत बढ़िया। जल्दी से जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लेंगे। और अब हम लोग, हाँ ठीक है, डन है? चलो शुरू करें। चलो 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 शुरू करें अंताक्षरी लेके प्रभु का नाम। सबसे पहले चैप्टर क्या कहना चाह रहा है? चैप्टर एक सवाल पूछ रहा है कि how do organism reproduce, organism reproduction करते कैसे हैं। उससे पहले आपको एक वर्ड को सीखना होगा कि ये रिप्रोडक्शन वर्ड का मतलब क्या होता है। रिप्रोडक्शन का मतलब होता है जब लिविंग ऑर्गेनिजम्स अपने जैसे, लिविंग ऑर्गेनिजम्स अपने जैसे सिमिलर ऑर्गेनिजम्स को जब पैदा करते हैं, लिविंग ऑर्गेनिज्म जब अपने जैसे सिमिलर ऑर्गेनिजम्स को पैदा करते हैं, इसको हम लोग रिप्रोडक्शन कहते हैं। <clears throat> अब जल्दी से आपको कमेंट सेक्शन पे क्वेश्चन का आंसर देना है, क्या रिप्रोडक्शन एक लाइफ प्रोसेस है? क्या अगर रिप्रोडक्शन इंसान नहीं करेगा तो क्या वो मर जाएगा? क्या रिप्रोडक्शन एक लाइफ प्रोसेस है? तो क्या रिप्रोडक्शन, क्या रिप्रोडक्शन एक लाइफ प्रोसेस है? तो आंसर है ये सवाल में दो किस्से बनते हैं, एक है इंडिविजुअल के लिए और एक है पूरी की पूरी प्रजाति के लिए। एक बनता है इंडिविजुअल के लिए और एक बनता है पूरी की पूरी प्रजाति के लिए। आप सबने आंसर नो लिखा है क्योंकि शायद आप नो लिख रहे हो इंडिविजुअल इंसान के लिए। तो इंडिविजुअल इंसान के लिए रिप्रोडक्शन एक लाइफ प्रोसेस नहीं है। जिसको नहीं पता, लाइफ प्रोसेस ऐसे प्रोसेस होते हैं जो हमें धरती पे जिंदा रहने के लिए करना बहुत जरूरी है। अगर हमें जिंदा रहना है तो जो भी प्रोसेस हमें करने जरूरी होते हैं उन्हें हम लाइफ प्रोसेसेस कहते हैं। और रिप्रोडक्शन एक इंडिविजुअल के लिए लाइफ प्रोसेस नहीं है। रिप्रोडक्शन इंडिविजुअल, आप अगर रिप्रोडक्शन नहीं करोगे तो मर नहीं जाओगे। <laughs> एक्सेप्शनल केसेस आर देयर. कई लोग, अच्छा, रिप्रोडक्शन करने के बिना मरते नहीं है, लेकिन कई लोग रिप्रोडक्शन करने के लिए मर रहे हैं। ओए होए गहरी बात, ये तो रील डलनी चाहिए। रिप्रोडक्शन करे बगैर इन एक इंडिविजुअल मरता नहीं है, लेकिन हर एक इंडिविजुअल रिप्रोडक्शन करने के लिए मर रहा है। गहरी बात है। लेकिन एक स्पीशीज के लिए, एक स्पीशीज के लिए ये एक लाइफ प्रोसेस है। कैसे? अगर एक मान लो इंसान रिप्रोडक्शन करना बंद कर देते हैं, मान लो आज से इंसान रिप्रोडक्शन करना बंद कर देते हैं, तो आप सबको पता है 50, 60, 70 साल, 80 साल के बाद इंसान का जीवन धरती से खत्म हो जाएगा। मान लो मोदी जी आते हैं और कहते हैं आज रात 8 बजे के बाद कोई भी इंसान रिप्रोडक्शन नहीं करेगा, तो आज से रिप्रोडक्शन मतलब, मतलब, अ, फर्टिलाइजेशन नहीं करेगा, सेक्स नहीं करेगा, मैटिंग नहीं करेगा, तो ऑब्वियस सी बात है आने वाले 50 60 मैक्सिमम 100, 100 भी इम्प्रैक्टिकल है बिकॉज बहुत सारे ह्यूमन मर चुके होंगे तो रिसोर्स खत्म हो चुके होंगे। लेकिन पॉइंट इज कि इंसान की प्रजाति पूरी की पूरी खत्म हो जाएगी, तो इसलिए रिप्रोडक्शन को एक लाइफ प्रोसेस माना गया है, लेकिन पूरी की पूरी प्रजाति के लिए माना गया है, इंडिविजुअल के लिए नहीं माना गया है। तो रिप्रोडक्शन क्या है, रिप्रोडक्शन क्या है ये हमने पढ़ लिया भाई। अब रिप्रोडक्शन दो प्रकार का हो सकता है। यस यस यस, रिप्रोडक्शन जो है वो दो प्रकार का हो सकता है, सेक्सुअल और एसेक्सुअल। लेकिन उसको पढ़ने से पहले हम लोग पढ़ेंगे कि रिप्रोडक्शन की इंपॉर्टेंस क्या है। पढ़ लिया यार, इससे देखो अगर रिप्रोडक्शन नहीं करेंगे तो प्रजाति खत्म हो जाएगी, तो पॉपुलेशन को मेंटेन करने के लिए रिप्रोडक्शन जरूरी है। ऑब्वियस सी बात है, ये यहाँ पे लिखा हुआ है कि पॉपुलेशन को मेंटेन करने के लिए रिप्रोडक्शन करना जरूरी है, अनिवार्य है। Okay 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 okay, reproduction करना जरूरी है, अनिवार्य है। डन है डन है डन है डन है। रिप्रोडक्शन करना जरूरी है, अनिवार्य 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 है। ठीक है, आधे घंटे पंद्रह बीस मिनट बाद वापस आऊंगा। पन... एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड, कितना कितना कितना, जल्दी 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 हो जाए आज, आज कर दिखाओ, आज कर दिखाओ। अरे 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 मैं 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 बैक जा रहा हूं, मैं बैक जा रहा हूं, ठीक है, आधे घंटे बाद आएंगे, ठीक है, आधे घंटे बाद आएंगे। रिप्रोडक्शन करना जरूरी है और अनिवार्य है, क्योंकि इंडिविजुअल के लिए यह बिल्कुल मायने रखता है, लेकिन प्रजाति के लिए मेंटेन करता है, ठीक है। अब जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन है वो क्या होता है, तो दो प्रकार का रिप्रोडक्शन होता है, सेक्सुअल और एसेक्सुअल। अगर सिंगल पेरेंट इन्वॉल्व हो, अगर सिंगल पेरेंट इन्वॉल्व हो, कोई मेल नहीं कोई फीमेल नहीं, कोई सेक्स क्रोमोसोम्स नहीं निकलेंगे, कोई सेक्स सेल नहीं निकलेंगे, मतलब सेक्स क्रोमोसोम तो होंगे, कोई सेक्स सेल नहीं निकलेंगे, कोई फ्यूजन नहीं होगा, कोई मेल गैमेट कोई फीमेल गैमेट आपस में फर्टिलाइज नहीं होगा, कोई कोई मेल गैमेट कोई फीमेल गैमेट आप, आपस में फर्टिलाइज नहीं होगा, इसको बोलेंगे एसेक्सुअल। लेकिन सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में दो पेरेंट इन्वॉल्व होते हैं, मेल पेरेंट फीमेल पेरेंट, दोनों दोनों अपने अपने सेक्स क्रोमोसोम रिलीज करते हैं, ओहो सेक्स क्रोमोसोम कह रहा हूं, सेक्स सेल्स रिलीज करते हैं, वो आपस में फ्यूज होते हैं। फ्यूज होने के बाद वो क्या करते हैं, फ्यूज होने के बाद वो एक सिंगल सेल बनाते हैं, जिसको हम लोग जाइगोट कहते हैं, जिसको हम लोग जाइगोट कहते हैं।
क्या होता है asexual reproduction? When a single parent is involved and no gamete formation take place, the method is called asexual reproduction. Obvious सी बात है। लेकिन सेक्सुअल रिप्रोडक्शन क्या होगा? जब दो पेरेंट्स इन्वॉल्व होते हैं। ऑब्वियस सी बात है, दो पेरेंट्स से कहने का मतलब है मेल एंड फीमेल, दो पेरेंट इन्वॉल्व होते हैं। गैमेट्स, गैमेट्स का मतलब है सेक्स सेल्स बनते हैं, जैसे मेल्स में स्पर्म और ओवा होता है, और ये मिलके एक सिंगल सेल बनाते हैं, इसे कहा जाता है sexual reproduction. This type of reproduction is called sexual reproduction, जैसे कि ह्यूमंस करते हैं। तो ऑब्वियस सी बात है, पहले हम लोग पढ़ेंगे एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में सिंगल पेरेंट इन्वॉल्व होता है। अब क्योंकि यहां पे सिंगल पेरेंट इन्वॉल्व होता है, क्योंकि यहां पे सिंगल पेरेंट इन्वॉल्व होता है, एक ही पेरेंट इन्वॉल्व होता है, इसलिए यहां पे वेरिएशन बहुत ज्यादा कम देखने को मिलता है, जिसको अभी हम आगे पढ़ेंगे। इसके अलग-अलग टाइप होते हैं। बाइनरी फिजन, फिजन का मतलब क्या होता है? फिजन का मतलब होता है टूटना, फिजन का मतलब होता है टूटना। तो बाइनरी फिजन का मतलब क्या हो गया? दो में टूटना। फिजन का मतलब होता है टूटना, तो बाइनरी फिजन का मतलब हो गया दो में टूटना। कैसे? ये हमारा चहीता एमीबा है। एमीबा के पास एक ताकत होती है कि जब वो रिप्रोडक्शन करता है तो बाइनरी तरीके से करता है। कैसे? जब वो मैच्योर हो जाता है, मैच्योर, मैच्योर होना एक भावुक शब्द है, जब वो मैच्योर हो जाता है, हो गए, अरे भाई मुबारक हो सभी को। हम आज केक वेक तो बिल्कुल नहीं काटेंगे बेटा, आपको पता है, क्योंकि बहुत बिजी हैं। उशांक सर हैं क्या? अच्छा, उशांक सर अभी नंगे हैं, मतलब अभी कपड़े पहन रहे हैं, ठीक है, नहा के आए हैं, ठीक है ठीक है। अरे अरे नहीं नहीं सर, इतने हैंडसम लग रहे हो, आ जाओ सर, आ जाओ सर, आ जाओ, आ जाओ सर, बहुत बढ़िया, ठीक है। नहीं नहीं नहीं, तो बेटा <laughs> कह रहे अगर उशांक सर स्क्रीन पे आ गए तो एक मिलियन हो जाएंगे। <laughs> तो यार सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। इसको हमने 9 लाख पे लेके गए हैं, बहुत जल्द ही इसको आपको 1 मिलियन करना है। मैं चाहता हूं कि ये science के सेशन में ही हो जाए, थोड़ा डिफिकल्ट है, पर आप लोग हो तो सब कुछ पॉसिबल है। अगर आप इसे 9 लाख, अगर आप इसे 1 मिलियन नहीं लेके जा सकते मेरे सेशन तक, तो एट लीस्ट इसको हम 950 लेके जाए। सेशन मतलब जब तक science का पेपर है, आज नहीं कह रहा हूं, science का पेपर जब तक है, हम इस 9 लाख सब्सक्राइबर को 950 तो एटलीस्ट लेके जाएं, 950 तो एटलीस्ट लेके जाएं। आपकी रिफ्लेक्शन आएगी बेटा, 950 तो एटलीस्ट लेके जाएं, नहीं तो 1 मिलियन ले गए तो बहुत ही बड़ी बात होगी बेटा। मैं केक वेक में टाइम नहीं वेस्ट करूंगा, मुझे पता है आपका पेपर है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया इतना प्यार देने के लिए। इस चैनल को खोले हुए हमें लगभग सवा साल हुआ है, अभी 1 साल दो महीने, 3 महीने, 4 महीने के आसपास हुए और आपने इतना प्यार दे दिया। इसकी हम लोग, हम लोग इसके बिल्कुल भी लायक नहीं हैं। आप लोगों ने इतना प्यार दिया है, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। इतना कहना चाहूँगा, नहीं तो मैं रो पड़ूंगा बेटा, और अगर मैं रो पड़ा तो फिर मैं रुकता नहीं हूँ बेटा। मैं इतना रोता हूँ कि मैं रुकता नहीं हूँ और फिर क्लास हमारी जो है वो रुक जाएगी। तो इसलिए अभी हम फिलहाल आगे बढ़ते हैं। सभी का बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। चलिए, अब अगर हमारे पास एमीबा आ गया, अगर हमारे पास एमीबा आ गया, अगर हमारे पास एमीबा आ गया तो एमीबा भोजपुरी सॉन्ग भी सुनाऊंगा, पचास हजार लाइक पे सुनाऊंगा, अभी चैप्टर पढ़ाने दो। एमीबा में जो न्यूक्लियस है वो एलोंगेट होता है, जब ये मैच्योर हो जाता है तो इसका न्यूक्लियस ना टूटना शुरू हो जाता है। ऑब्वियस सी बात है, जब न्यूक्लियस दो हिस्सों में टूटेगा तो साथ साथ डीएनए रेप्लिकेशन भी हो जाएगा, बिकॉज आप सबको पता है न्यूक्लियस में डीएनए जाना बहुत जरूरी है। तो आधा डीएनए चला जाएगा हमारे ऊपर वाले, आधा कह रहा हूं मतलब जैसे एक डीएनए है उसकी कॉपी हुई तो एक कॉपी चली जाएगी ऊपर, एक कॉपी चली जाएगी नीचे, और फिर धीरे धीरे साइटोप्लाज्म, इस आसपास के जेली लाइक सब्सटेंस को हम लोग क्या कहते हैं, साइटोप्लाज्म, साइटोप्लाज्म में टूटना शुरू हो जाएगा। गाना भी सुना दूंगा, सब सुना दूंगा बेटा, डांस भी करके दिखा दूंगा, चैप्टर तो पढ़ लो मेरी जान। लेकिन जैसे ही आसपास का साइटोप्लाज्म टूट जाएगा बेटा, मुबारक हो, ढोल ताशे बजाए जाए, घर में दो एमीबा पैदा हुए हैं, इन्हें कहा जाता है डॉटर सेल्स। लेकिन बेटा डॉटर नाम से कंफ्यूज मत हो जाना, ये फीमेल नहीं होती हैं। डॉटर, डॉटर नाम से कंफ्यूज मत हो जाना, ये फीमेल नहीं होते हैं, इनको तो बस डॉटर सेल नाम दिया गया है, है ना, क्योंकि इनको बच्चा कहना था तो इनको हम सन सेल भी कह सकते थे, लेकिन कोई बात नहीं, डॉटर सेल कह दिया बेटा। Justice for son, justice for son OP कर दो, जस्टिस फॉर सन ओपी कर दो, लेकिन डॉटर सेल भी बुरा नाम नहीं है। लेकिन बेटा एक दुख भरी बात यह है कि इसमें पेरेंट एमीबा जो है वो सैक्रिफाइस हो गया। इसमें दुख भरी बात यह है जो पेरेंट एमीबा होता है वो सैक्रिफाइस हो जाता है, है ना। इसमें पेरेंट जिंदा नहीं, सैक्रिफाइस मतलब वही एक्चुअली दो में कन्वर्ट हुआ है, आत्मा तो वही है, लेकिन पेरेंट सैक्रिफाइस हो जाता है। लेकिन अगर यही काम बहुत बड़े लेवल पे हो रहा हो, जैसे ये मेरे पास एक बैक्टीरियम है, ये मेरे पास एक सिंगल बैक्टीरियम है। अब अगर ये बैक्टीरियम बहुत सारे बैक्टीरिया में एक साथ टूट जाता है, देखो ना, बाइनरी फिजन और मल्टीपल फिजन लगभग एक ही जैसा प्रोसेस है, बस यहां पे अमाउंट के ऊपर डिपेंड करता है। यहां पे मल्टीपल सेल्स में वो टूटेगा, यहां पे वो मल्टीपल सेल्स में टूटेगा, यस यस यस, यहां पे वो मल्टीपल सेल्स में टूटेगा। अगर वो मल्टीपल सेल्स में टूटा तो इसको मल्टीपल फ्यूजन कह देंगे, मल्टीपल फ्यूजन कह देंगे। नौ लाख सब्सक्राइबर हो गए हैं, नौ लाख सब्सक्राइबर पे मैं आपको एक मोटिवेशनल गाना सुनाता हूं बेटा, और ध्यान रहिएगा कि ये मोटिवे, अच्छा आपने सुना है आजकल बोर्ड एग्जाम के ऊपर एक गाना भी आया, कल बच्चे ने एक टैग किया था, ठीक है ना। <coughs> चलो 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 बेटा जल्द सुनाऊंगा पक्का, लेकिन एक बार एसेक्सुअल के मोड्स पढ़ लेते हैं, उसके बाद सुनाऊंगा बेटा। बीच में फ्लो नहीं तोड़ना है, पढ़ाई करना सबसे बड़ा एम होना चाहिए हमारा। फिर आप बाइनरी फ्यूजन और मल्टीपल फ्यूजन में अगर आपसे कोई डिफरेंस पूछ ले तो क्या लिखोगे?
इसमें एक बारी में जो पेरेंट सेल है वो दो डॉटर सेल में टूटता है। यहाँ पे मल्टीपल सेल्स में डिवीजन होता है। यहाँ पे जो डिवीजन होता है वो मल्टीपल सेल्स में होता है, मल्टीपल सेल्स में होता है। समझ गए, समझ गए, समझ गए। फिर आता है बडिंग। बडिंग, बडिंग में एक वर्ड होता है बड। बड का मतलब होता है अनडेवलप्ड ऑर्गेनिज्म। बड का मतलब होता है अनडेवलप्ड ऑर्गेनिज्म। आओ जरा समझें। ये हमारे पास है यीस्ट। यीस्ट को जानते हो? यीस्ट को जानते हो? अच्छा, जो बडिंग है वो यीस्ट भी करता है, हाइड्रा भी करता है। अभी बात कर रहे हैं यीस्ट की। यीस्ट क्या करता है, अपने ऊपर एक बड उगा लेता है। चलो ट्रू या फॉल्स, ट्रू या फॉल्स। पहली बात तो बड जो है ये एक अनडेवलप्ड ऑर्गेनिज्म होता है और ये हमारे पास पेरेंट यीस्ट है। ट्रू या फॉल्स? जब यीस्ट अपने ऊपर बड को उगाएगा तो वो हमेशा सिर्फ एक ही बड उगाएगा। ट्रू या फॉल्स? ट्रू या फॉल्स? वो हमेशा एक ही बड को उगाएगा। हाँ जी, वो हमेशा एक ही बड उगाए। मल्टीपल फ्यूजन का एग्जांपल मैंने आपको बैक्टीरिया दिया ना, लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया हो गया जो कि दही में मल्टीपल फ्यूजन करता है। ट्रू या फॉल्स? फॉल्स है, फॉल्स है, ट्रू नहीं है बच्चों, ट्रू नहीं है ये। क्योंकि बेटा जो बडिंग है उसमें जो बड उगता है वो एक बारी में मल्टीपल बड्स भी उगा सकता है, जिसको चेन ऑफ बड्स भी कहते हैं। चेन ऑफ, गुलाब का फूल मिलना चाहिए अगर आप पहली बार ये जान रहे हो तो इसको चेन ऑफ बड्स भी कहते हैं। गुलाब का फूल दिखना चाहिए कमेंट सेक्शन पे, चेन ऑफ बड्स कहते हैं। और जब ये बड्स इंडिविजुअल सर्वाइव करने के लिए मैच्योर हो जाते हैं, जब ये बड्स इंडिविजुअल लेवल पे जिंदा रहने के लिए मैच्योर हो जाते हैं, तो ये बड्स यीस्ट से टूट के अलग हो जाते हैं और बच्चा पैदा हो जाता है। बेटा आप बताइए कितनी अच्छी बात है कि यहाँ पे पेरेंट सैक्रिफाइस नहीं होता। गुलाब के फूल आ गए, यहाँ पे पेरेंट सैक्रिफाइस नहीं होता है। Parent is not sacrificed, parent is not sacrificed. इसमें पेरेंट सैक्रिफाइस नहीं होता। देखो ये देखो पापा, अभी भी पापा खुश हो रहे हैं, बल्कि मोटे हो गए हैं खुशी के मारे, देखो आप। तो इसमें पेरेंट सैक्रिफाइस नहीं हो, अच्छा इसमें पापा मम्मी नहीं होता, मैं ऐसे बोल रहा हूं बस, इसमें तो मेल फीमेल होता नहीं है। तो बेटा ये हमारे पास यीस्ट हो गया बडिंग। बिल्कुल इसी प्रकार से, यस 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 यस, बिल्कुल एग्जैक्टली इसी प्रकार से, एग्जैक्टली इसी प्रकार से हाइड्रा भी बडिंग करता है। एनसीईआरटी में शायद हाइड्रा का डायग्राम बना हुआ है, ठीक है ठीक है। अब आप, अच्छा हुआ आपने यहाँ पे रॉन्ग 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 लिखना शुरू नहीं किया, क्योंकि एनसीईआरटी में हाइड्रा बना हुआ है, ये भी करता है। जिसको नहीं पता मैं उसको बता दूं, आज रात शाम को चार बजे, बीच में आपसे सोनम मैम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के लिए मिल रही हैं biology के, लेकिन आज चार बजे मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन करने वाले हैं। पेपर वहीं से बनेगा, पंद्रह साल के एक्सपीरियंस से बता रहा हूं, ठीक है। तीन चार घंटे की क्लास चलेगी, मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन करने वाले हैं, एमसीक्यू भी होंगे उसमें, और सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी होंगे। चलिए आगे बढ़े और फ्रेगमेंटेशन की बात करें। फ्रेगमेंटेशन, आई होप फ्रेगमेंटेशन के बारे में आपने सुना हो। स्पायरोगैरा, स्पायरोगैरा एक ऐसा ऑर्गेनिज्म है जो मल्टी न्यूक्लिएट होता है, इसके पास एक से ज्यादा न्यूक्लियस होते हैं। स्पायरोगैरा एक ऐसा ऑर्गेनिज्म है जो मल्टी न्यूक्लिएट होता है, जिसके पास एक से ज्यादा न्यूक्लियस होते हैं। अब स्पायरोगैरा में मल्टी न्यूक्लिएट ऑर्गेनिज्म है। फ्रेगमेंटेशन में एक वर्ड है फ्रेगमेंट। फ्रेगमेंट का मतलब होता है टुकड़ा, फ्रेगमेंट का मतलब होता है टुकड़ा, फ्रेगमेंट का मतलब होता है टुकड़ा। अगर मैं इसके टुकड़े कर दूं, टुकड़े कर दूं, अगर मैं इसके टुकड़े टुकड़े कर दूं बेटा, अगर मैं इसके टुकड़े टुकड़े कर दूं तो यहां पे एक टुकड़ा आएगा, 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 यहां पे एक टुकड़ा आएगा। बेटा क्या प्यारा था उसका मुखड़ा, क्या प्यारा था उसका मुखड़ा। हमने स्पायरोगैरा का कर दिया टुकड़ा टुकड़ा। <laughs> ओह माय गॉड। तो यहां पे हमारे पास एक स्पायरोगैरा का फ्रेगमेंट आ गया, यहां पे एक और स्पायरोगैरा का फ्रेगमेंट आ गया, और यहां पे अब कमाल की बात यह है कि हर एक, कमाल की बात यह है कि हर एक ऑर्गेनिज्म, हर एक फ्रेगमेंट यहां पे एक नए लिविंग ऑर्गेनिज्म की तरह बिहेव करेगा, अपना जीवन बिताएगा, अपने आप को ग्रो करेगा। इसको बोलते हैं फ्रेगमेंटेशन। बहुत यूनिक प्रॉपर्टी है, सबके पास नहीं होती है। अगेन स्पायरोगैरा, प्लाइनेरिया ये सब कर सकते हैं। हर अच्छा, मैं अभी आपको रीजनरेशन और फ्रेगमेंटेशन में फर्क बताऊंगा। अभी मैं आपको रीजनरेशन और फ्रेगमेंटेशन में फर्क बताऊंगा। बहुत बेसिक डिफरेंस है, समझ जाओगे आप। बहुत बेसिक डिफरेंस है, समझ जाओगे आप। टुकड़ा टुकड़ा, बोटी बोटी, यस बोटी बोटी कह लीजिए। लेकिन फ्रेगमेंटेशन में हर एक टुकड़ा एक्ट एज न्यू ऑर्गेनिज्म। लेकिन आप कहोगे सर फिर रीजनरेशन और इसमें अलग क्या है? आओ जरा समझें बेटा, रीजनरेशन और फ्रेगमेंटेशन में एक छोटा सा फर्क होता है। ये हमारे पास प्यारा सा प्लेनेरिया आ गया, ये हमारे पास प्यारा सा प्लेनेरिया आ गया। अगर मैं प्लेनेरिया के टुकड़े कर दूं, तीन टुकड़े कर दूं, तीन टुकड़े कर दूं, तो होगा क्या? ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा, बहुत ज्यादा कंफ्यूजन होती है बच्चों को इसमें। ध्यान से सुनिएगा भाई, बहुत ज्यादा कंफ्यूजन होती है। ध्यान से सुनिएगा भाई, बहुत ज्यादा कंफ्यूजन होती है। जल्दी मुझे बताओ, अगर मैं प्लेनेरिया के तीन टुकड़े कर देता हूं, यस और नो में आंसर दो कमेंट सेक्शन पे, कीबोर्ड पे एक्टिव हो जाओ। क्या ये जो फर्स्ट बना है, क्या ये जो सेकंड बना है, क्या ये जो थर्ड बना है, ये एक नया ऑफस्प्रिंग है या नहीं है? क्या ये एक नया ऑफस्प्रिंग है या नहीं है? इतना बता दो बस।
हम्म हम्म क्या ये एक नया ऑफस्प्रिंग है या नहीं है? बेटा बहुत सारे बच्चों ने यस लिखा है, बट आप समझो ये आंसर है नो। मेरी बात को समझो, ये बहुत गहरी बात है, गुलाब के फूल मिलने चाहिए। ये एक नया ऑर्गेनिज्म अभी नहीं है। कुछ कुछ बच्चे बीच में नो लिख रहे हैं, लेकिन जिन्होंने भी यस लिखा है गुलाब का फूल सेशन पर लाइक ठोक के जाना पड़ेगा। सुनो कैसे, अभी ये पूरा प्लेनेरिया कहाँ है? अभी इसको अपने लॉस्ट पार्ट्स उगाने पड़ेंगे। अभी इन भाई साहब को अपने लॉस्ट पार्ट्स उगाने पड़ेंगे। अगर ये अपने लॉस्ट पार्ट्स उगाएंगे तब जाके ये एक नया प्लेनेरिया बनेगा। इस भाई साहब को अपने ऊपर नीचे के लॉस्ट पार्ट्स उगाने पड़ेंगे। अभी इसने कहाँ उगाए हैं बेटा? अभी इसको, इसको भी लॉस्ट पार्ट्स उगाने पड़ेंगे, इसको भी लॉस्ट पार्ट्स उगाने पड़ेंगे, तब जाके देखो प्लेनेरिया पैदा हुआ, तब जाके देखो प्लेनेरिया पैदा हुआ। पैदा तो खैर हुआ ही नहीं, बट ठीक है प्लेनेरिया हुआ। अब सुनो क्या फर्क है रीजनरेशन और फ्रेगमेंटेशन में। फ्रेगमेंटेशन में हर एक टुकड़ा एक्ट एज न्यू ऑफस्प्रिंग, लेकिन रीजनरेशन में हर एक टुकड़ा अपने लॉस्ट पार्ट्स उगाएगा, उसके बाद वो एक बच्चे में कन्वर्ट होगा, अपने लॉस्ट पार्ट्स उसको उगाने पड़ेंगे। यहां पे जो टुकड़े हुए, ये एक नया ऑर्गेनिज्म है, ये एक नया ऑर्गेनिज्म है, ये भी एक नया ऑर्गेनिज्म है, लेकिन ये एक नया ऑर्गेनिज्म नहीं है, नहीं है, नहीं है। दोनों में पेरेंट सैक्रिफाइस होता है, दोनों में पेरेंट सैक्रिफाइस होता है, दोनों में पेरेंट सैक्रिफाइस होता है। अरे वाह भाई वाह, क्या हम इस प्लेनेरिया को डेडपुल कह सकते हैं? यस, आप इस प्लेनेरिया को डेड, जो नहीं जानता डेडपुल के बारे में, ये एक हमारे सुपर हीरो हैं जिनको कहीं से भी काट लो पीट लो, ये कभी भी कटते पिटते नहीं है, ये वापस से, जैसे वॉल्वरिन, वॉल्वरिन डीसी कॉमिक्स में, आ, हमारा डेडपुल जी मार्वल में। चलो जी आगे बढ़ते हैं। इसके बाद आता है स्पोर फॉर्मेशन। बहुत प्यारा स्पोर फॉर्मेशन का सबसे अच्छा एग्जाम्पल है राइजोफस। राइजोफस जल्दी से सेक्सुअल, एक सेक्सुअल रिप्रोडक्शन खत्म करते हैं, फिर सेक्सुअल पे आ जाएंगे, ठीक है ठीक है ठीक है। हाँ, स्टार फिश भी उसका एग्जाम्पल है, ऑब्वियस सी बात है बेटा, सारे एग्जाम्पल नहीं लिखे मैंने। प्लेनेरिया हो गया, स्टार फिश हो गया, स्टार फिश हो गया, स्टार फिश हो गया, ठीक है ठीक है ठीक है बेटा। जो छिपकली है उस केस में उसको हम रिप्रोडक्शन नहीं बोलेंगे, ऑल्दो छिपकली अपनी पूंछ दोबारा उगाती है, रीजनरेशन शो करती है, बट फिर वो रिप्रोडक्शन नहीं होगा, क्योंकि छिपकली पे पूंछ तो आती है लेकिन पूंछ पे छिपकली नहीं आती, समझ गए। अगर मेरे पास एक छिपकली है, प्लीज यार छिपकली के डिजाइन पे मत जाना, प्लीज यार, प्लीज प्लीज प्लीज, लेकिन मान लो ये हमारे पास एक छिपकली है, अगर मैं छिपकली की पूंछ को काट देता हूं तो क्या होगा?
क्या छिपकली की पूंछ पे, सॉरी, क्या छिपकली पे वापस पूंछ आ जाएगी? यस। लेकिन जो पूंछ काट के आपने अलग की है, क्या उस पर छिपकली आएगी? नहीं आएगी ना। तो रिप्रोडक्शन तो हुआ ही नहीं ना मेरी जान, रिप्रोडक्शन तो हुआ ही नहीं ना, रिप्रोडक्शन तो हुआ ही नहीं ना, समझ गए क्या? रिप्रोडक्शन तो हुआ ही नहीं ना। हाँ हाँ, Wolverine DC comic, Wolverine Marvels का थोड़ी है, दोनों मार्वल्स के हैं दोनों। अच्छा सॉरी, मेरे से गलती हो गई होगी, ठीक है। मार हाँ मार्वल्स का, ओह सॉरी सॉरी, दोनों मार्वल्स के हैं यार, जहाँ के भी हैं हमें नहीं लेना देना, हमें तो लेना देना हमारे पेपर में क्या आ रहा है, ठीक है, समझ गए। समझ, वॉल्वरिन भी मार्वल का, अच्छा ओके, मेरे से गलती हो गई। लेकिन बेटा ध्यान रहे, राइजोफस जो है, राइजोफस जो है वो क्या करता है, वो स्पोर फॉर्मेशन करता है। आओ जरा समझे कैसे। राइजोफस में हमारे पास ये एक ऑर्गेनिज्म है, ये जो आप देख रहे हो इसको कहते हैं स्पोर सैक, इसको कहते हैं स्पोर सैक। अब स्पोर सैक का एक्चुअल नाम अगर हम लोग अंडरलाइन करें, स्पोर सैक का एक्चुअल नाम अगर हम लोग अंडरलाइन करें तो स्पो, स्पो, स्पोरेंजियम, स्पोरेंजियम, स्पोरेंजियम इसका साइंटिफिक नेम, आप इसे स्पोर सैक भी कह सकते हो। इसके अंदर क्या होता है, बहुत सारे स्पोर्स होते हैं, स्पोर्स होते हैं, स्पोर्स होते हैं, इनको हम स्पोर्स कहते हैं। अब जब भी कंडीशन अनफेवरेबल होती हैं, जब भी कंडीशंस अनफेवरेबल होती हैं, ये अपने अंदर स्पोर जमा करता रहता है, जमा करता रहता है, जमा करता रहता है। लेकिन जैसे इसको लगता है कि अब बारी आ गई है महेंद्र बाहुबली को बाहर निकालने की, अब बारी आ गई है स्पोर को बाहर निकालने की, तो ये फट जाता है, ये फट जाता है और फट के ये आसपास सारे स्पोर्स को फैला देता है। ये स्पोर्स नीचे गिरते हैं, हर एक स्पोर के पास ताकत है एक नया राइजोफस बनाने की। This is known as spore formation, this is known as spore formation, this is known, यार छिपकली पे अभी तक हंस रहे हो यार, this is known as spore formation. अब स्पोर फॉर्मेशन के क्या फायदे हैं बाकियों के मुकाबले? सबसे पहले तो parent is not sacrificed, parent is not sacrificed, बहुत बार पूछा गया है यह सवाल, पेरेंट जो है वो सैक्रिफाइस नहीं हुआ है। सेकंड, फास्ट मेथड है ये, बहुत बहुत फास्ट मेथड है ये, बहुत फास्ट मेथड है। स्ट्रॉबेरी हो गया, ब्रेड मोल्ड हो गया, है ना, फंगस लगना एक प्रकार से, फंगस ऑन स्ट्रॉबेरी हो गया, स्ट्रॉबेरी, या फिर ब्रेड मोल्ड हो गया, ब्रेड मोल्ड, ये सब स्पोर फॉर्मेशन से ही उगते हैं, ये सब स्पोर फॉर्मेशन से ही उगते हैं। छिपकली काट दी है, माउस पे ओके कर दिया है, मजाक उड़ा रहे हो यार। बेटा हम सिर्फ 1600 लाइक दूर है 50,000 लाइक से, सिर्फ 1600 लाइक दूर है 50,000 लाइक से। हो जाए बेटा आज तो, आज तो दिखा दो तुम में कितना है दम।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ओके। अच्छा, जो बच्चे पुरानी क्लास देख रहे हैं ना, अब वो आशीष सर वाली बात स्पैम कर रहे हैं, ये नए, ये लेट आए होंगे, ये पीछे से देख रहे होंगे, है ना, ये आशीष सर वाली बात अब स्पैम कर रहे हैं, देखो, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते हैं बेटा, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अगला आता है वेजिटेटिव प्रोपगेशन। वेजिटेटिव प्रोपगेशन आखिरी प्रकार का एसेक्सुअल मोड है, उसके बाद हम चलेंगे सेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन पे। वेजिटेटिव प्रोपगेशन क्या होता है? देखो बेटा क्या होता है, आप सबको पता है मोस्ट ऑफ द वेजिटेबल, जो मोस्ट ऑफ द प्लांट्स हैं वो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन से ग्रो करते हैं, सीड से ग्रो करते हैं। लेकिन अगर किसी प्लांट के पास सीड नहीं है, या अगर है भी, तो कुछ प्लांट्स के पास ना स्पेशल ताकत होती है, कुछ प्लांट्स के पास एक स्पेशल ताकत होती है कि उनके पास उनके जो बॉडी पार्ट्स होते हैं वो ही रिप्रोडक्शन करने के लायक होते हैं। इंसान के पास ये ताकत नहीं है। सोचो क्या मजा आता, आप मेरी एक उंगली काटते, उंगली काट के जमीन में डाल देते, एक नया आंसू आ जाता। वाह भाई वाह, ऐसा नहीं हो सकता, लेकिन कई प्लांट्स में ऐसा हो सकता है। जब प्लांट के ही पार्ट, जब प्लांट के ही पार्ट रिप्रोडक्शन में हेल्प करते हैं, इसको कहा जाता है वेजिटेटिव प्रोपगेशन, है ना। एग्जाम्पल के तौर पे आपने सबने ट्यूबर ऑफ पोटैटो सुना होगा। बेटा मैं आपको ना कुछ पोटैटो के जीवन के बारे में एक बात बताता हूं। एक पोटैटो था, अपने जीवन में बहुत उदास था, बताता हूं क्यों। हमारे घर की ना एक जर्नी सुनना आप। हमारे घर में एक टोकरा जिसमें आलू रखे जाते हैं। हमारे यहाँ पे फ्राइडे मार्केट लगती है, फ्राइडे मार्केट को आलू आते हैं, टोकरे में डाल दिए जाते हैं, ठीक है। अगले दिन, अगले दिन, अगले दिन उनका इस्तेमाल होता है। फिर वेनेसडे को दोबारा मार्केट लगती है, नीचे दो चार आलू रह जाते हैं। फिर वेनेसडे को दोबारा आलू आते हैं, उन आलू के ऊपर उन्हें घेर दिया जाता है। नीचे वाले आलू इंतजार में रह जाते हैं, हमें कब निकालोगे। फिर ऊपर वाले आलू की सब्जी बनती है, फिर वेनेसडे को वो इस्तेमाल होना शुरू होते हैं। फिर फ्राइडे आ जाता है, नीचे वाले आलू नीचे रह जाते हैं, फिर आलू, फिर आलू, और नीचे वाले आलू चार पांच हफ्ते तक सिर्फ राह देखते रहते हैं कि हमें मटर के साथ कब मिक्स करोगे, हमें पनीर के साथ कब मिक्स करोगे, हमें इंसानी शरीर कब देखने को मिलेगा। और उस दौरान क्या होता है, उन आलूओं को मिलता है मॉइस्चर, और उनके ऊपर आपने देखा होगा आलू के ऊपर छोटी छोटी पोटैटो आई होती है, पोटैटो आई, और कभी कभार उन आलूओं से हरा हरा कुछ बाहर आ जाता है। देखा है तो थम्स अप दे दो, देखा है तो थम्स अप दे दो। उन आलूओं से कुछ कुछ बाहर आ जाता है, देखा है तो थम्स अप दे दो। आपको पता है अगर आप उसको काट के जमीन में गाड़ दोगे तो आलू का पौधा उग जा, आलू का तो वैसे नीचे की तरफ सॉइल की तरफ उग जाएगा। देखा है ना, देखा है ना, यस। जस्टिस फॉर आलू, जस्टिस फॉर नीचे वाले आलू, जस्टिस फॉर नीचे वाले आलू। सेम बेटा हमारे पास बायोफाइलम लीव्स होती है। अब ब्रायोफाइलम लीव्स में क्या होता है, ब्रायोफाइलम लीव्स में क्या होता है, पत्ती के ऊपर और पत्तियां उगती हैं, पत्ती पत्ती होती है, इसके ऊपर और पत्तियां उगती हैं, और पत्तियां उगती हैं, और इन्हीं पत्तियों से और नए पौधे प्लांट बन सकते हैं। डन है, डन है, डन है, डन है। सिर्फ 900 लाइक दूर है हम लोग 50,000 लाइक से। मजा आ गया, मजा आ गया, मजा आ गया, मजा आ गया। चलो आगे बढ़ते हैं। अब एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के क्या फायदे हैं और नुकसान है ये पढ़ेंगे, उसके बाद फिर चलेंगे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन पे। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के फायदे क्या है? पहली बात तो इसमें जो पेरेंट होता है और बच्चे होते हैं ये एग्जैक्टली सिमिलर होते हैं। अब आप कहोगे फायदा कैसे है, ये तो नुकसान है। आंसर है नहीं, ये फायदा भी है, ये नुकसान भी है। मान लो अगर आपको मटर की खेती करनी है, बहुत गहरा सवाल पूछने जा रहा हूं, मान लो अगर आपको मटर की खेती करनी है तो आप चाहोगे ना आपके सारे मटर सेम हो, या आप चाहोगे कोई पीला हो, कोई पिंक हो, कोई ब्लू हो, कोई रेड हो। बेटा मटर उगा रहे हो, जेम्स उगा रहे हो, बेटा मटर उगा रहे हो, जेम्स उगा रहे हो, सारे मटर सेम चाहोगे, सबकी न्यूट्रिटिव वैल्यू आप सेम चाहोगे, कोई वेरिएशन नहीं चाहोगे। तो जहां आपको आइडेंटिकल एग्जैक्ट कॉपी चाहिए वहां पे एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन इज बहुत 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 बढ़िया। यस और नो? यस। अब सुनो, इसमें एक और फायदा यह है कि सिंगल पेरेंट है तो दूसरे पेरेंट पे इन्वॉल्वमेंट नहीं है, डिपेंडेंसी नहीं है दूसरे पेरेंट पे, दूसरे पेरेंट पे इन्वॉल्वमेंट नहीं है, कोई डिपेंडेंसी नहीं है दूसरे पेरेंट पे। The organism does not have to depend on another organism for carrying out the reproduction because single parent जो है वो चाहिए। It take less time. अच्छा, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के मुकाबले जनरली एसेक्सुअल बहुत फास्ट है, बहुत फास्ट है। इसके बाद offspring are exact clone. Offspring जो होते हैं वो अपने पेरेंट के एग्जैक्टली सिमिलर होते हैं, जो कि कहीं ना कहीं अच्छा है। और कई बार हम आर्टिफिशियली एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करके डिजायरेबल करेक्टर्स को भी लेके आ सकते हैं, डिजायरेबल करेक्टर्स को भी लेके आ सकते हैं। Yes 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 yes, done है। इसके बाद अगर बात करें डिसएडवांटेज ऑफ एसेक्सुअल, एसेक्सुअल के नुकसान क्या होंगे? इसमें वेरिएशन नहीं आता तो बायोडायवर्सिटी को फायदा नहीं पहुंचता। बायोडायवर्सिटी क्या होता है? एक पर्टिकुलर एरिया में कितने प्रकार के अलग-अलग लोग पाए जाते हैं, इसको बायोडायवर्सिटी कहते हैं। कितने प्रकार की अलग-अलग प्रजातियां पाई जाती हैं, इसको बायोडायवर्सिटी कहते हैं। चलो बताओ, एक फॉरेस्ट में और एक शहर में, अर्बन एरिया में कहां पे बायोडायवर्सिटी ज्यादा होगी? जल्दी बता दो कमेंट सेक्शन पे, कहां पे बायोडायवर्सिटी ज्यादा होगी। बायोडायवर्सिटी का मतलब होता है एक पर्टिकुलर, मान लो एक किलोमीटर के रेडियस में कितने प्रकार के लिविंग ऑर्गेनिज्म, प्रजातियां पाई जाती हैं। हम्म, जल्दी जल्दी बता दो।
कितने प्रकार की प्रजातियां पाई जाती हैं, कहां ज्यादा पाई जाती हैं? आप देखो कई बच्चों ने लिखा है अर्बन एरिया में, कई बच्चों ने लिखा है अर्बन एरिया में। कितनी देखो बुरी बात है यार, आप लोग ये ही नहीं जानते हो, बहुत बेसिक सी बात बेटा, ऑब्वियस सी बात है, शहर में कौन मिल जाएगा आपको? इंसान मिल जाएंगे, कुत्ते मिल जाएंगे, बिल्ली मिल जाएगी, कीड़े मकोड़े मिल जाएंगे, मच्छर मिल जाएंगे, पेड़ पौधे मिल जाएंगे, लेकिन बेटा जंगल में कितनी प्रकार की प्रजातियां हैं, आपने नाम भी नहीं सुने होंगे, ऐसी ऐसी प्रजातियां जंगल में रहती हैं। इतने प्रकार के तो सांप रहते होंगे जंगल में जितने अर्बन एरिया में टोटल प्रजातियां नहीं है बेटा, बात को समझो। तो ऑब्वियस सी बात है फॉरेस्ट में डाइवर्सिटी सुपर हाई और यहाँ पे लो होती है। अब डाइवर्सिटी का मतलब अगर आप समझ गए हो तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो होता है वो डाइवर्सिटी को प्रमोट नहीं करता है, क्योंकि इसमें प्रजातियां एग्जैक्टली सेम रहती हैं, तो वेरिएशन नहीं आता, एवोल्यूशन नहीं आता। और इसमें पेरेंट सैक्रिफाइस भी हो जाता है, इसमें पेरेंट सैक्रिफाइस भी हो जाता है। तो ये हमारे यहाँ पे नुकसान भी लिखे हुए हैं। और फाइनली बेटा जिसका हमें इंतजार था वो घड़ी आ गई, आ गई, आ गई। हम लोग पढ़ने जा रहे हैं एसेक्सुअल के बाद सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। पहले पढ़ेंगे फ्लावर्स में यानी कि प्लांट्स में, और फिर पढ़ेंगे ह्यूमंस में। तैयार हो? हाउस द जोश, हाउस द जोश, तैयार हो? हाउस द जोश, तैयार हो? हाउस द जोश, जल्दी बताओ कौन कौन थक गया है, कौन कौन थक गया है? एक बच्चे ने कितनी गहरी बात करी है। एक बच्चा कह रहा है सर अर्बन एरियाज में भी तो सांप बहुत सारे हैं, इंसानों के रूप में रह रहे हैं बस। ओए होए, गहरी बात ओपी, गहरी बात ओपी। जिन्होंने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है कर दो, एंड बहुत बहुत शुक्रिया आप लोग चैनल को लेके चले गए हो आज 9 लाख सब्सक्राइबर्स पे, आप सबका बहुत बहुत आभारी है हम लोग। चलिए, हाउ इज द जोश? जोश इज हाई सर। पचास हजार लाइक से सिर्फ 100 लाइक दूर है हम लोग। चलिए बढ़े आगे, बढ़े आगे, बढ़े आगे, बढ़े आते हैं हम लोग, हम लोग पॉलिनेशन पे, पॉलिनेशन पे आते हैं हम लोग। पॉलिनेशन पे सबसे पहले आप पढ़ना शुरू करते हैं कि क्या होता है फ्लावर्स में यानी कि प्लांट्स में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। जल्दी से आओ। सबसे पहली बात तो पचास हजार लाइक भी डन हो गया जी, thank you so much, thank you, thank you, thank you. प्यार बरकरार रखें, थैंक यू सो मच, इतना प्यार बनाए रखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। डांस रेडी रखो, डांस रेडी रखो। नहीं नहीं नहीं, अबे पुशअप मारूंगा तो मैं देखूंगा भी नहीं यहाँ पे पुशअप मारता हुआ। हम्म ठीक है। ये जो केसरी के लाल मेरी राम जी से कह दो ना राम, राम। मुझे पूरा गाना आता नहीं है यार, हम्म वरना मैं गा देता पक्का। चलो आओ, ठीक है। अब यहां पे पॉलिनेशन क्या होता है सुनो। आई होप आपको पता हो कि प्लांट्स में मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन में यहां पे आ जाता है हमारे पास एंथर, एंथर के अंदर होते हैं पॉलन ग्रेन्स, इसको बोल देते हैं फिलामेंट। फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट, ऊपर वाला हिस्सा होता है स्टिग्मा, थोड़ा चिपचिपा होता है स्टिग्मा, स्टिग्मा। नीचे वाला हिस्सा हो जाता है ओवरी, और इसको बोलते हैं स्टाइल, स्टाइल में रहने का, इसको बोलते हैं स्टाइल। ये जो मैंने लेफ्ट साइड पे बनाया है ये मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है, और राइट साइड पे जो बनाया है ये फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है। अब होता क्या है, अब होता क्या है बच्चों, मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट से यानी कि एंथर से ये जो पॉलन ग्रेन्स होते हैं, ये जो पॉलन ग्रेन्स होते हैं ये उड़ते हुए जाते हैं। उड़ते हुए मतलब मैं बताऊंगा कैसे, लेकिन अगर ये पॉलन ग्रेन्स एंथर से स्टिग्मा तक पहुंच जाएं, पॉलन ग्रेन्स का एंथर से उठ के स्टिग्मा पे जाना, this is known as pollination. Pollen grains का एंथर से उठ के स्टिग्मा पे जाना, इसको कहते हैं पॉलिनेशन। पॉलन ग्रेन्स का एंथर से उठ के स्टिग्मा पे जाना, इसे कहते हैं पॉलिनेशन। समझ गए? तो पॉलिनेशन क्या है? पॉलन, अच्छा ये क्यों किया जा रहा है? क्योंकि आगे जाके ये फर्टिलाइजेशन करेगा। फर्टिलाइजेशन क्या होता है? जब male sex cell female sex cell से जुड़ते हैं, इसको फर्टिलाइजेशन कहा जाता है। और फर्टिलाइजेशन करने के लिए पॉलिनेशन करना बहुत जरूरी है, क्योंकि पॉलन ग्रेन्स यानी मेल सेक्स सेल को फीमेल सेक्स ऑर्गन के पास तो जाना ही पड़ेगा ना बेटा, तभी तो फर्टिलाइजेशन होगी। पॉलिनेशन दो प्रकार का होता है। अगर सेम फ्लावर में, मान लो एक फ्लावर है जो कि बायसेक्सुअल है, बायसेक्सुअल फ्लावर पता है सबको क्या होता है? बायसेक्सुअल फ्लावर एक ऐसा फ्लावर होता है जिसमें दोनों पार्ट होते हैं, मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन दोनों होते हैं। अगर एक बायसेक्सुअल फ्लावर है और उसी फ्लावर के एंथर से उसी फ्लावर के स्टिग्मा में अगर पॉलन ग्रेन्स चले जाते हैं तो इसको सेल्फ पॉलिनेशन कहते हैं, तो इसको सेल्फ पॉलिनेशन कहते हैं। लेकिन अगर एक फ्लावर के एंथर से पॉलन ग्रेन्स उठ के दूसरे फ्लावर में चले जाएं, किसी और फ्लावर, किसी और मतलब सेम प्रजाति के ही, लेकिन किसी और फ्लावर में चले जाएं, उसको क्रॉस पॉलिनेशन कहते हैं, उसको क्रॉस पॉलिनेशन कहते हैं। अब इनमें और क्या-क्या डिफरेंसेस हैं हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे, ऑब्वियस सी बात है डिटेल में पढ़ेंगे। लेकिन बेटा, लेकिन बेटा अगर पॉलन ग्रेन्स एक ही फ्लावर के स्टिग्मा से उठ के उसी फ्लावर के एंथर में चले जाएं, this is known as self pollination. लेकिन दूसरे फ्लावर में जाएं, this is known as cross pollination. अगर एक फ्लो चार्ट के फॉर्म में समझाऊं, ये हमारे पास एक फ्लावर है, ये स्टेमन है, सॉरी ये हमारे पास एंथर है और ये हमारे पास स्टिग्मा है। यहीं से उठा और यहीं चला गया, तो इसको बोलेंगे सेल्फ पॉलिनेशन। ये हमारे पास एक फ्लावर है जिसमें यहाँ पे एंथर है, स्टिग्मा हो भी सकता है नहीं भी हो सकता, और यहाँ पे स्टिग्मा है, एंथर हो भी सकता है नहीं भी हो सकता, लेकिन इसके एंथर से इसके स्टिग्मा में चले गए तो इसको बोलते हैं क्रॉस पॉलिनेशन। अभी ऑब्वियस सी बात है कि सेल्फ पॉलिनेशन और क्रॉस पॉलिनेशन में बहुत सारे डिफरेंसेस होते हैं। इसके ऊपर एग्जाम में सवाल बहुत ज्यादा पूछा जाता है। सेल्फ पॉलिनेशन आओ मिलके बनाते हैं, आपको जो जो डिफरेंसेस पता है जल्दी जल्दी कमेंट सेक्शन पे लिख दो। मिलके बनाते हैं कि सेल्फ पॉलिनेशन और क्रॉस पॉलिनेशन में क्या-क्या डिफरेंसेस हैं। हाँ, सेल्फ पॉलिनेशन और क्रॉस पॉलिनेशन में क्या-क्या डिफरेंसेस हैं, पता नहीं, यहां तो नहीं है। सेल्फ पॉलिनेशन और क्रॉस पॉलिनेशन में क्या-क्या डिफरेंसेस हैं, आओ जरा देखें। सबसे पहला डेफिनेशन आती है कि भैया पॉलन ग्रेन जाएंगे anther to stigma of same flower, सही कह रहा हूं, anther to stigma of same flower. लेकिन यहां पे क्या होगा, pollen grains are transferred from anther to stigma of different flower. ये तो हमारे पास परिभाषा ही हो गई। सेकंड डेफिनेशन में क्या आएगा भाई, सेकंड में आएगा only occurs, only occurs in bisexual flowers. Obvious सी बात है बेटा, बाइसेक्सुअल फ्लावर्स में ही तो हो पाएगा। अगर एक फ्लावर में सिर्फ मेल या फीमेल है तो कैसे कराओगे सेल्फ पॉलिनेशन? अगर आपको सेल्फ पॉलिनेशन करवाना है तो बेटा एक में ही मेल फीमेल तो होना चाहिए ना बेटा, तो बाइसेक्सुअल होना चाहिए। लेकिन यहां पे अगर बात करें तो can occur, can occur in both, can occur in both unisexual and bisexual. ये यूनिसेक्सुअल में भी हो सकता है और बाइसेक्सुअल में भी हो सकता है, ऑब्वियस सी बात है। थर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत कम बच्चे, अरे वेरी गुड भाई, क्या बढ़िया बढ़िया आंसर लिख रहे हो, वो भी बड़े बड़े लिख रहे हो, very good very good very good very good. अब सुनो, वेरी गुड, अब सुनो, अगर ये डिफरेंस आपको नहीं पता था तो गुलाब का फूल चाहिए जो मैं लिखने जा रहा हूं। सेल्फ पॉलिनेशन जो है can also occur in closed flowers, can also occur in closed flowers. ये क्लोज्ड फ्लावर्स में भी हो जाएगा। एक सेकेंड भाई, मैं दवाई खा लूँ यार थोड़ी सी, मेरे ना हाथ में एक्चुअली दर्द है, उसकी दवाई है थोड़ी सी, गले में तो है, हाथ में भी है। गाड़ी की चाबी हाथ तो नहीं है यार, नीचे तो नहीं पड़ी भी? हाँ हाँ जी बाय। हाँ यार, ये वाला डिफरेंस बहुत कम बच्चे जानते होते हैं। Can also occur in closed flower. सुनो, अगर फ्लावर बंद है तो पहली बात तो सेल्फ पॉलिनेशन में हम कितने सारे गुलाब के फूल आ गए यार। देखो सेल्फ पॉलिनेशन में हमें सेम फ्लावर में ही जाना है, तो फ्लावर बंद भी हो सकता है और फ्लावर खुला हुआ भी हो सकता है। तो फ्लावर बंद में भी चल जाएगा, फ्लावर खुले में भी चल जाएगा, समझ रहे हो। लेकिन यहां पे अगर बात करें तो can only occur, can only occur in open flower. बेटा आपको पता होगा बहुत सारे फ्लावर्स ऐसे होते हैं जो दिन या रात के समय पे बंद हो जाते हैं। बहुत सारे फ्लावर्स ऐसे होते हैं जो दिन रात के समय पे बंद हो जाते हैं। तो ये जो है ये बंद वाले केस में नहीं हो पाएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। हाँ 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 यस, नया है ना, नया है ना, नया है ना, यस यस यस, ठीक है। अगला, अगला, pollinators, pollinators are not required. Pollinators कौन होते हैं भाई? पॉलिनेटर्स होते हैं जो पॉलन ग्रेन्स को लेके जाते हैं। इसमें क्या जरूरत है? सेम फ्लावर में जा रहा है, गिर जाएगा ऐसे। एक पॉलन ग्रेन स्टिग्मा पे आया छपैक, एक पॉलन ग्रेन एंथर से उठल के स्टिग्मा पे आया छपैक, बस कुछ भी नहीं हुआ। कोई पॉलिनेटर, पॉलिनेटर का मतलब इंसेक्ट वगैरह। लेकिन यहां पे पॉलिनेटर्स आर रिक्वायर्ड, यहां पे हमें पॉलिनेटर्स की जरूरत पड़ेगी, पॉलिनेटर्स की जरूरत पड़ेगी। यहां पे बिना पॉलिनेटर्स के काम नहीं हो पाएगा, समझ गए? ओके, हाँ, यस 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 यस। यहां पे, यहां पे वेरिएशन भी बहुत कम आते हैं, यहां पे ज्यादा वेरिएशन आ सकते हैं क्योंकि ये क्रॉस पॉलिनेशन है। कभी कभार अलग वेदर कंडीशन में जाके पॉलिनेट होता है, अलग फ्लावर में भी कभी कभार हो जाता है, ये भी एक डिफरेंस में आ सकता है। डन है, आगे ब-, अच्छा यहाँ पे लिखा हुआ था, देखो नोट का पॉइंट, क्रॉस पॉलिनेशन ज्यादा बेहतर माना जाता है डाइवर्सिटी के रिस्पेक्ट में, बिकॉज यहाँ पे वेरिएशन वगैरह आते हैं। पॉलिनेटर में इंसेक्ट हो सकता है, एनिमल हो सकते हैं, हवा भी हो सकती है, बहुत कम केसेस में पानी भी हो सकता है, लेकिन इंसेक्ट्स ही हमारे मेन पॉलिनेटर्स हैं, इंसेक्ट्स ही हमारे मेन पॉलिनेटर। <laughs> कह रहे हैं पेगोपी, अबे यार ये देखो, ये दवाई पानी में घुलने वाली दवाई है, नाम है कैट्रॉल डीटी। हाँ बॉडी पेन, दांत दर्द, इन सब में ये काम आती है, जाके इस नेट पे सर्च करो। इसको पानी में घोल के पीते हैं। <laughs> अबे दारू क्यों पीऊंगा यार। हाँ ठीक है, सुनो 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 सुनो, बहुत इंपॉर्टेंट बात करने जा रहा हूं। क्या कह रहा था कि सेल्फ पॉलिनेशन और क्रॉस पॉलिनेशन में कौन बेहतर है कौन नहीं है, अच्छा सवाल नहीं है, बट यस ऑब्वियस सी बात है कि अगर आप वेरिएशन एस्पेक्ट से देख रहे हो तो ज़्यादा बेहतर क्रॉस पॉलिनेशन है। और एक और बात ध्यान रखनी है, अगर आप ये सोच रहे हो कि ज़्यादा कॉमन कौन सा है, तो मैं लिख दूं कि self pollination is more common. Self pollination ज्यादा कॉमन होता है क्योंकि उसमें पॉलिनेटर्स की जरूरत नहीं पड़ती है हमें। समझ गए क्या? समझ गए क्या? ठीक है, अब बात करते हैं फर्टिलाइजेशन की। फर्टिलाइजेशन क्या होता है? पहली बात तो जब मेल सेक्स सेल, अच्छा अभी सिर्फ पॉलिनेशन हुआ है, अभी बच्चा पैदा नहीं हुआ है, अभी सिर्फ पॉलन ग्रेन्स यहां पे गए हैं, अभी तो आगे का पूरा प्रोसेस जो है वो बचता है। चलो आओ अब सुनो, फर्टिलाइजेशन क्या होता है? जब मेल सेक्स सेल फ्यूज होता है फीमेल सेक्स सेल से और क्या बना देता है, एक सिंगल सेल जिसको बोलते हैं जाइगोट। एक सिंगल सेल बना देता है जिसको बोलते हैं जाइगोट। इस पूरे प्रोसेस को कहा जाता है फर्टिलाइजेशन। इस पूरे प्रोसेस को कहा जाता है फर्टिलाइजेशन। समझ गए? समझ गए? समझ गए? ठीक है, ठीक है, ठीक है। अब अगर बात करें तो फर्टिलाइजेशन फ्लावर्स में कैसे होती है, ये तो आप समझ गए थे कि हमारे पास जो पॉलन ग्रेन है, जो पॉलन ग्रेन है वो यहां पे आ गया था। अब होता क्या है, ध्यान से सुनना, जैसे यहां पे पॉलन ग्रेन आता है इसकी जर्मिनेशन हो जाती है। जर्मिनेशन का मतलब क्या होता है, पॉलन ग्रेन पूरा हमारे काम का नहीं होता। पॉलन ग्रेन के अंदर एक छोटी सी चीज होती है, इसको न्यूक्लियस कहते हैं, वो हमारे काम का होता है। ऊपर का छिलका हमारे किसी काम का नहीं है। तो जैसे पॉलन ग्रेन यहां आता है उसका जर्मिनेशन होता है, ऊपर से छिलका विलका सब हटा देते हैं, बचता कौन है, पॉलन न्यूक्लियाई, पॉलन न्यूक्लियस। अब जैसे यहां पे पॉलन न्यूक्लियस आता है तभी साथ ही साथ एक केमोट्रोपिज्म होता है, जो कि आज ही हमने बात की, और यहां पे एक ओव्यूल जो है, ओव्यूल जो है यानी ओवरी जो है, उस तक एक क्या बनता है, उस तक बनता है पॉलन ट्यूब। केमोट्रोपिज्म की मदद से, किसकी मदद से, केमोट्रोपिज्म की मदद से यहां से एक ट्यूब बनती है जो कहां तक जाती है, ओवरी तक जाती है। ओवरी पे जाके ये इस पॉलन न्यूक्लियाई को अंदर बैठे होते हैं एग्स, उनके साथ फ्यूज करवा देती है। और जब ये पॉलन न्यूक्लियाई या ये पॉलन न्यूक्लियस जब जाके जुड़ जाता है एग के साथ तो एक सिंगल सेल बनाता है जिसको आप जाइगोट या आप इसको सीड भी कह लो, ये सीड बन जाता है। और मुबारक हो बच्चों, मुबारक हो, फर्टिलाइजेशन हो गई, सीड बन गया। अब सीड बन गया तो बच्चा तो बन ही जाएगा। समझ गए क्या? ओके डन है। अब सुनो, अब <laughs> आगे क्या होता है, आगे क्या होता है, ये तो हो गया भाई। अब आगे क्या होता है, यहां पे जब सीड बन जाता है तो सीड के बारे में एक छोटा सा स्ट्रक्चर पढ़ लेते हैं। सीड के ऊपर क्या क्या होता है। ये एक मैं चिकपी यानी कि जो हमारा सफेद छोला होता है उसको ना मैंने खोल दिया, उसको मैंने खोल दिया। अब इसके ऊपर जब जर्मिनेशन होता है तो एक ऊपर का हिस्सा निकलता है, एक नीचे का हिस्सा निकलता है। ऊपर वाले हिस्से को अभी आप कह लो प्लूम्यूल। किसी को पता है प्लूम्यूल को और क्या कहते हैं? प्लूम्यूल का दूसरा नाम बता दो, प्लूम्यूल का दूसरा नाम बता दो, प्लूम्यूल का दूसरा नाम बता दो। और यह है रेडिकल, रेडिकल का भी दूसरा नाम बता दो, प्लूम्यूल का दूसरा नाम बता दो, रेडिकल का भी दूसरा नाम बता दो जल्दी से। हाँ जी, यस यस यस, हाँ बहुत सही। प्लूम्यूल का दूसरा नाम होता है फ्यूचर शूट। भविष्य में ये जाके शूट बनेगा, यानी कि अपर वाला पार्ट बनेगा। रेडिकल का भविष्य में नाम होता है फ्यूचर रूट, ये भविष्य की रूट है, ये बड़ा होके रूट बनेगा। सीड के ऊपर एक कोटिंग होती है जिसको आप सीड कोट कहते हो, और सीड कोट के अंदर ही एक चीज होती है जिसे कॉटिलिडॉन कहा जाता है। कॉटिलिडॉन बेसिकली क्या करता है, कॉटिलिडॉन बेसिकली क्या करता है, ये खाने को स्टोर करता है। कॉटिलिडॉन बेसिकली क्या करता है, ये खाने को स्टोर करता है और प्लांट्स के सीड को कॉन्टिन्यूसली खाना प्रोवाइड करता रहता है, क्योंकि उसको जर्मिनेट होना है, आगे जाके पूरा पौधा बनना है। तो ये कॉटिलिडॉन जो है एक्चुअली में खाना स्टोर करता है। किसी के पास एक कॉटिलिडॉन होता है जिसको हम मोनोकॉट कहते हैं। मैं आपको बता दूं, अगर कहीं पे मोनोकॉट लिखा हुआ है तो इसके पास एक सिंगल कॉटिलिडॉन है, और कहीं पे अगर डायकॉट लिखा हुआ है तो इसका मतलब है उसके पास दो कॉटिलिडॉन है। ये वैसे नाइन्थ क्लास में था, but diversity in living organism हमारे सिलेबस से डिलीट हो गया था, कोई बात नहीं। तो ये बेसिक बेसिक सीड का स्ट्रक्चर होता है, समझ गए? ओके, हाँ, ये एक प्रकार से फूड का काम करता है, एक प्रकार से फूड का काम करता है। डन है, चलो चलो done. And finally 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 हम ह्यूमंस के रिप्रोडक्शन पे आ चुके हैं। फाइनली हम लोग ह्यूमन के रिप्रोडक्शन पे आ चुके हैं। नहीं नहीं नहीं, फाइनली हम लोग ह्यूमन के रिप्रोडक्शन पे आ चुके हैं। हाउस द जोश? जल्दी बताओ जोश कैसा है?
हाँ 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 बढ़े आगे। सुनो भाई सुनो भाई सुनो भाई सुनो भाई, इसके बाद हमारे दो चैप्टर होते हैं, एक होता है लाइफ प्रोसेसेस और एक होता है आर एनवायरनमेंट। मैंने आपको क्या बोला था आज क्लास की शुरुआत में, लाइफ प्रोसेसेस एक ऐसा चैप्टर है जो सबसे बेसिक प्रकार का चैप्टर, बेसिक से मतलब सबसे पहला चैप्टर है और बच्चा सबसे ज्यादा पढ़ता है, ठीक है। आर एनवायरनमेंट पहले तो मैं सोच के आया था कि मैं ना कराऊं, अभी मैं पोल डलवा दूंगा। पोल वाले भैया अगर आप यहाँ पे हो तो एक बारी प्लीज पोल डाल दीजिए कि आर एनवायरनमेंट करवाना है या नहीं करवाना है। पोल वाले भैया डाल दीजिए आर एनवायरनमेंट करना है कि नहीं, क्योंकि आर एनवायरनमेंट एक बहुत बेसिक चैप्टर है। मैं पीपीटी में लेके आया हूं आर एनवायरनमेंट, आप बोलोगे तो करवा दूंगा, आप बोलोगे कि नहीं स्किप कर दो तो स्किप कर दूंगा, बिकॉज बहुत बेसिक चैप्टर है, बट फिर भी अगर आप कहोगे तो करवा दूंगा। एक बारी पोल वाले भैया प्लीज पोल लगा दीजिए। हाँ जी डन है, ठीक है। अबे अभी तो ब्रेक दी थी थोड़ी देर पहले बेटा, प्लीज ऐसा ना करो। चलो आओ, जब तक हम पोल लग रहा है तब तक हम लोग शुरू करते हैं ह्यूमंस के अंदर कैसे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। तो ह्यूमंस के अंदर सबसे पहले आता है हमारे पास मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट। ह्यूमंस में सबसे पहले हमारे पास आता है मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट। अब ये मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट क्या होता है, सबसे पहले इसको ले यहां से समझते हैं, उसके बाद पीछे आके पढ़ लेंगे। बेटा मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट के कुछ इंपॉर्टेंट चीजें पढ़ेंगे जो एग्जाम में पूछी जाती हैं। तो सबसे पहले आता है ये पाउच। ये पाउच को हम लोग कहते हैं बेटा, ये जो पाउच आप देख रहे हो इसको हम लोग टेस्टिस सैक भी कहते हैं या फिर इसे स्क्रोटम भी कहा जाता है। इसको टेस्टिस सैक भी कहा जाता है और इसको स्क्रोटम भी कहा जाता है। और इसके अंदर ही हमारे मेल सेक्स ऑर्गन का सबसे इंपॉर्टेंट हिस्सा जिन्हें कहते हैं टेस्टिस, ये पेयर में होते हैं। मेल्स में टेस्टिस कितने होते हैं? दो होते हैं, पेयर में होते हैं। टेस्टिस बॉडी के बाहर क्यों लटक रहे होते हैं? ये स्क्रोटम नाम के पाउच में क्यों होते हैं? ये बॉडी के अंदर क्यों नहीं है? जब बाकी सारा हिस्सा बॉडी के अंदर है, किडनी बॉडी के अंदर है, लंग्स बॉडी के अंदर है, दिमाग हमारा बॉडी के अंदर है, तो स्क्रोटम या फिर टेस्टिस बॉडी के बाहर क्यों है? ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, एग्जाम में बहुत आता है। ये जो पाउच है ये बॉडी के बाहर क्यों है, आओ जरा समझें। टेस्टिस को क्या बनाना होता है? स्पर्म बनाना होता है।
स्पर्म बनाने के लिए एक सर्टन ऑप्टिमम टेम्परेचर चाहिए होता है। वो टेम्परेचर अप्रोक्सीमेटली 30 से 35 डिग्री सेल्सियस के आसपास होता है। हमारी बॉडी का जो टेम्परेचर होता है वो 37, ये सब लिखा हुआ है। हमारी बॉडी का जो टेम्परेचर होता है वो 37 डिग्री सेल्सियस होता है। और आप सब जानते हो हमारी बॉडी, वेरी गुड, आप सब जानते हो कि हमारी बॉडी जो है वो हमारे टेम्परेचर को मेंटेन करना बहुत जानती है। अब अगर ये टेस्टिस हमारी बॉडी के अंदर होते तो इनका भी टेम्परेचर 37 रहता और स्पर्म प्रोडक्शन में प्रॉब्लम होती। तो हमारी बॉडी कितनी होशियार है, इन्होंने टेस्टिस को बाहर हैंग कर दिया, जिससे कि ये बाहर रहेंगे तो बॉडी से दूर रहेंगे और टेम्परेचर रेगुलेट कर पाएंगे। मैंने इसके ऊपर एक शॉर्ट डाला था, टोटल ओवरऑल 50 मिलियन से ज्यादा व्यूज हैं उसके ऊपर। उस शॉर्ट में क्या था कि गर्मियों में टेस्टिस जो है वो बॉडी से और दूर हो जाते हैं, क्योंकि गर्मियों में बॉडी और गर्म हो जाती है। लेकिन सर्दियों में टेस्टिस हमारी बॉडी के बाहर आ जाते हैं, क्योंकि गर्म सर्दियों में टेम्परेचर कम हो जाता है तो उनको टेम्परेचर बढ़ाना होता है तो वो बॉडी के करीब आ जाते हैं, इसीलिए ये बॉडी के बाहर होते हैं। अब टेस्टिस ने क्या बनाया? स्पर्म बनाया। स्पर्म बनाने, अच्छा टेस्टिस स्पर्म कैसे बनाते हैं? पहली बात तो इसमें मेल को प्यूबर्टी की एज को क्रॉस करना होता है, जो कि 10 से लेके 12 साल है। मेल में प्यूबर्टी की जो एज होती है वो 10 से लेके, हाँ पोल लगवा देते हैं अभी। मेल में जो प्यूबर्टी की एज होती है वो 10 से लेके 12 साल होती है। 10 से लेके 12 साल के बाद एक मेल स्पर्म प्रोड्यूस करना शुरू कर सकता है, लेकिन वो स्पर्म प्रोड्यूस कैसे करता है? उसको उसके लिए सेक्सुअली एक्साइट होना पड़ता है। सेक्सुअली एक्साइट का मतलब होता है, सेक्सुअली एक्साइट का मतलब होता है उसको मैटिंग या फिर सेक्स करने का मन होना चाहिए। इसके लिए इसको बोलते हैं सेक्सुअली एक्साइट होना। और उस केस में टेस्टिस के पास हार्मोनल चेंजेस होते हैं और वो स्पर्म प्रोडक्शन शुरू कर देता है, और वो स्पर्म प्रोडक्शन शुरू कर देता है। जैसे स्पर्म प्रोडक्शन शुरू होता है, स्पर्म बनते हैं ये इस वास डिफरेंस नाम के पाइप से, ये एक स्पर्म डक्ट, वास डिफरेंस को प्यार से, वास डिफरेंस को प्यार से स्पर्म डक्ट भी कहा जाता है। वास डिफरेंस को प्यार से स्पर्म डक्ट भी कहा जाता है। स्पर्म डक्ट से होते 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 स्पर्म यहां पहुंचते हैं। लेकिन अब एक प्रॉब्लम सुनो, स्पर्म को फीमेल बॉडी के अंदर जाना है और बहुत लंबे समय तक वहां पे सरवाइव करना है, तो क्या खाना पीना लेके जाना पड़ेगा कि नहीं जाना पड़ेगा? यस और नो। क्या खाना पीना लेके जाना पड़ेगा कि नहीं जाना पड़ेगा? यस और नो बता दो। हाँ, पता ही है, यहां से जो स्पर्म, अभी क्या होगा, पीनस से स्पर्म फीमेल बॉडी के अंदर एंटर करेंगे, बट क्या जब फीमेल बॉडी के अंदर एंटर करेंगे उन्हें बहुत समय तक वहां पे सर्वाइव करना होगा, तो उन्हें मॉइस्चर और खाना लेके जाना होगा कि नहीं जाना होगा, यह बता दो, यस और नो। एक बच्चा पूछ रहा है नाइट फॉल के बारे में, बेटा नाइट फॉल में भी यही होता है, आप सपनों में सेक्सुअली एक्साइट हो जाते हो, आपका टेस्टिस स्पर्म बनाना शुरू कर देता है। अभी हम पढ़ाई के बाहर नहीं जाएंगे, कभी और डिटेल में इसके ऊपर बात करेंगे। मैं हर एक चीज का आंसर दे सकता हूं बेटा, क्योंकि मेरे को कोई शर्म नहीं, हम science पढ़ने बैठे हैं यहाँ, बट अभी आउट ऑफ सिलेबस की बात नहीं करेंगे, टाइम बहुत कम है। यस यस, अब यहां तक स्पर्म आए, स्पर्म आए, स्पर्म आए। अब यहां पे हमारे पास seminal vessels and prostate gland होते हैं। ये क्या करते हैं, ये हमारे स्पर्म में, ये हमारे स्पर्म में नरिशमेंट्स यानी कि न्यूट्रिएंट्स ऐड कर देते हैं और इससे बन जाता है सीमेन। यानी कि जब टेस्टिस से बाहर निकला था तो इसको बोला गया था स्पर्म, लेकिन जब यहां से बाहर आता है ये तो ये सीमेन बन जाता है, क्योंकि स्पर्म के अंदर नरिशमेंट ऐड हो जाता है और ये सीमन बन जाता है। I hope आपको स्पर्म का स्ट्रक्चर पता हो। स्पर्म के पास एक टेल होती है, एक हेड होता है, सारा जेनेटिक मटेरियल हेड में बैठा होता है, टेल इसकी मूवमेंट में हेल्प करती है, टेल इसकी मूवमेंट में हेल्प करती है। अच्छा, जब एक इंसान सेक्सुअली एक्साइटेड होता है तो दो चीजें होती हैं, एक तो टेस्टिस जो है वो स्पर्म प्रोडक्शन शुरू कर देता है और एक जो पीनस होता है वो हार्ड हो जाता है, और एक पीनस जो है जो कि एक मस्कुलर ऑर्गन है ये हार्ड हो जाता है। इसका हार्ड होना जरूरी क्यों है? क्योंकि इस पीनस को जाना होता है वेजाइना के थ्रू, और फीमेल बॉडी में वेजाइना के बारे में बात करेंगे अभी, फीमेल में यहां पे वेजाइना है, तो सेक्सुअली जब एक मेल एक्साइटेड हो जाता है तो पीनस पहली बात तो हार्ड हो जाता है, और अगर पीनस हार्ड हो जाएगा तो वेजाइना के थ्रू, कहां पे, वेजाइना के थ्रू पीनस जाएगा और यहां कहीं सर्विक्स के पीछे कहीं क्या रिलीज कर देगा, सीमेन। इसको आप स्पर्म कहेंगे या सीमेन कहेंगे? स्पर्म भी कह सकते हो, सीमेन भी कह सकते हो। मेरी जान देखो, मेरी जान देखो, मेरी जान देखो, मैं कुछ भी पढ़ाने से पीछे नहीं हट रहा हूं, लेकिन प्लीज, ठीक है, मेरे हाथ जोड़ के विनती है, मेरी हाथ जोड़ के विनती है, please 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 please. जब एक मेल सेक्सुअली एक्साइटेड हो जाता है तो पीनस हार्ड हो जाता है और ये पीनस जो है ये वेजाइना के थ्रू जाता है, वेजाइना के थ्रू जाता है, यहां पे कहीं, यहां पे कहीं सर्विक्स के बाहर कहीं या सर्विक्स के अंदर कहीं क्या रिलीज कर देता है, सीमन यानी कि स्पर्म। और उसके बाद क्या होता है पढ़ेंगे, लेकिन ये प्रोसेस हुआ मेल में।
ये प्रोसेस हुआ मेल में, बात समझ में आई। अब एक सवाल पूछता हूं, मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया था कि एक मेल स्पर्म प्रोड्यूस करना कब शुरू कर सकता है, तो आंसर है प्यूबर्टी की एज में। लेकिन क्या कोई एज लिमिट है कि ये कब तक कर सकता है, इसके बारे में बताओ। क्या कोई एज लिमिट है कि ये कब तक कर सकता है, बस इसके बारे में बता दो। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, ठीक है, ठीक है, ठीक है, बताओ। ये तो पता है, ये तो पता है, ये तो पता है कि ये 10 से लेकर 12 साल की उम्र में स्टार्ट होता है प्रोडक्शन, लेकिन ये कब तक हो सकता है, क्या कोई उम्र है? गलत, गलत, गलत। जो बच्चे 65 इयर्स लिख रहे हैं, जो बच्चे 70 इयर्स लिख रहे हैं, वो गलत। ऑब्वियस सी बात है, उम्र के साथ साथ स्पर्म काउंट कम हो जाता है। ऑब्वियस सी बात है, उम्र के साथ साथ स्पर्म काउंट कम हो जाता है। हमारी बॉडी, जैसे एक हेल्दी मेल में एक बारी में मिलियंस ऑफ स्पर्म रिलीज होते हैं। उम्र के साथ साथ, बुरी डाइट के साथ साथ, बैड डेली हैबिट्स के साथ साथ स्पर्म काउंट कम हो जाता है। लेकिन मेल में कोई एज नहीं होती जहां पे स्पर्म निकलना बंद हो जाए। There is no age, there is no age limit, there is no age limit. Yes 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 yes. चलो सब लिखा हुआ है, देखो यहां टेस्टिस के बारे में लिखा हुआ है। टेस्टिस के बेटा अगर हमारे पास टाइम होता, अगर हमारे पास टाइम होता, अगर आप हमारे पेड बैच में होते या हम ऑफलाइन में पढ़ रहे होते या हम शुरू से मैं biology, अगर टाइम होता तो मैं ऑब्वियस सी बात है और छोटी छोटी बारीकी भी पकड़ता कि ट्विंस बच्चे कैसे पैदा होते हैं, नॉन आइडेंटिकल ट्विंस क्या होता है, आइडेंटि-, अभी हमारे पास उन सब चीज़ों का टाइम नहीं है, सिलेबस के बाहर की चीज़ें हैं और हमारे एग्जाम में आएंगे नहीं, तो अभी के लिए उनको छोड़ देते हैं, ठीक है। बायसेक्सुअल लोग क्या होते हैं, गे और लेस्बियन में क्या फर्क है, बायसेक्सुअल गे लेस्बियन इनमें क्या फर्क है, बहुत अच्छी डिटेल पढ़ाई की जा सकती है इन अ गुड मैनर। बस बच्चा पढ़ने वाला होना चाहिए और टीचर पढ़ाने वाला होना चाहिए। टेस्टिस पढ़ा दिया क्या है, पढ़ लेना, पढ़ लेना। वास डिफरेंस को ही हम लोग स्पर्म डक्ट भी कहते हैं, स्पर्म डक्ट भी कहते हैं, पढ़ा दिया, पढ़ लेना। सेमिनल पीनस सब पढ़ा दिया। ओके <coughs> ओके ठीक है सर। क्या हमें देखो दो बातें हैं, पहली बात तो ये डायग्राम पूरा का पूरा एग्जाम में बनाने के चांसेस सिर्फ 5% है कि आएगा। हमारे टाइम पे आया करता था, अब आपको पता होगा सीबीएसई ने एक बदलाव किया, बहुत कॉम्प्लेक्स डायग्राम वो बनाने को देते नहीं है, वो ज्यादातर केसेस में लेबलिंग देते हैं। मतलब डायग्राम बना बनाया आएगा, आपको बोल देंगे कि बताओ ये ए है, इसका काम क्या है, ये ए है कौन, इसका काम क्या है। जो मेरी बात से एग्री करते हैं थम्स अप दे देना। मैं ये नहीं कह रहा डायग्राम आ नहीं सकता, 5% चांसेस हैं अब आए, ninety ninety five percent chances हैं डायग्राम बना बना आएगा, एबीसीडी लेबलिंग दे देंगे, आपको आइडेंटिफाई करना होगा और फंक्शन लिखना होगा। सहमत हो थम्स अप दे दो। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, सहमत हो थम्स अप दे दो, सहमत हो तो थम्स अप दे दो।
Yes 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 yes, अरे वाह भाई वाह, अरे वाह भाई वाह, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, डन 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 डन, आगे बढ़ रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं, बहुत सारे बच्चे सहमत हैं इस बात से। चलिए चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आते हैं फीमेल पार्ट पे। फीमेल पार्ट में सबसे पहली बात तो ये जो वेजाइना होता है, सिर्फ ये वो ओपनिंग है, ये वो ओपनिंग है जो कि फीमेल में विजिबल होती है, बाकी सारा हिस्सा फीमेल बॉडी के अंदर है। मेल में क्या था, जो टेस्टिस है और पीनस है, ये दोनों मेल बॉडी के बाहर है, बाकी वाला हिस्सा अंदर है। यहां पे सिर्फ वेजाइना ओपनिंग है, बाकी ये सारा हिस्सा फीमेल बॉडी के अंदर है। दूसरी और इंपॉर्टेंट बात, आप में से हो सकता है बहुत सारे बच्चे ये बात ना जानते हो कि पीनस में ये जो यूरेट, ये जो यूरेथ्रा है, ये ही वो जगह है जहां से यूरिन भी बाहर आता है और यही वो जगह है जहां से सीमन भी बाहर आता है। समझ गए क्या? यही वो जगह है, ये सिंगल पाइप है, सिंगल ओपनिंग है, यहीं से यूरिन भी बाहर आता है, यहीं से सीमन भी बाहर आता है। ऑब्वियस सी बात है, दोनों एक साथ बाहर नहीं आ सकते हैं, ये बात कॉमन सेंस की है। लेकिन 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 अगर मैं बात करूं फीमेल्स में, तो वेजाइना एक अलग ओपनिंग है और फीमेल्स में जहां से यूरिन बाहर आता है वो अलग होता है। सबसे पहले ये डाउट क्लियर करेंगे। फीमे-, मेल्स में एक ही जगह है जहां से स्पर्म यानी सीमन भी बाहर आ रहे हैं और यूरिन भी। फीमेल्स में अलग होता है, फीमेल्स में वेजाइना से यूरिन बाहर नहीं आता, उसके लिए अलग ओपनिंग है, वेजाइना अलग है। तो सबसे पहले आता है ओवरीज। जैसे मेल में टेस्टिस थे बेटा, जैसे मेल में टेस्टिस थे, ऐसे फीमेल्स में ओवरी होते हैं। Again a pair of ovary होते हैं, <coughs> अ पेयर ऑफ ओवरी होते हैं। समझ गए, समझ गए? अब सुनो, अब सुनो, अब क्या होता है, जो ओवरी होते हैं, ओवरी होते हैं, ये ओवा रिलीज करते हैं, जिसको ओव्यूलेशन कहा जाता है। जब भी ओवरी ओवा रिलीज करती है, इन्हें ओव्यूलेशन कहा जाता है, एक महीने में एक बार। एक और डिफरेंस देखो, मेल जब चाहे स्पर्म प्रोड्यूस कर सकता है, लेकिन फीमेल ओव्यूलेशन एक मंथ में एक बार कर सकती हैं। पहली बात। दूसरी बात, फीमेल में ओव्यूलेशन अगेन प्यूबर्टी की एज से स्टार्ट होता है, विच इज अप्रोक्सीमेटली 10 से 12 या कह लो 12 से 13 साल की उम्र में। लेकिन एक और यहां पे बड़ा बदलाव आता है कि फीमेल <coughs> सॉरी, एक बहुत बड़ा बदलाव आता है कि जो फीमेल है ये ओव्यूलेशन लाइफ टाइम तक नहीं कर सकती। ट्रू या फॉल्स? ट्रू या फॉल्स? फीमेल जो है ये लाइफ टाइम तक ओव्यूलेशन नहीं कर सकती। ट्रू या फॉल्स? ट्रू या फॉल्स? जल्दी बताओ। सॉरी सॉरी सॉरी, हाँ पानी पीना पड़ेगा ऐसा।
है ना भाई? <coughs> सॉरी सॉरी सॉरी। फीमेल्स जो हैं वो लाइफ टाइम तक ओव्यूलेशन नहीं कर सकती हैं। एक लेवल आता है जहां पे उनका ओव्यूलेशन रुक जाता है, जिसको मेनोपॉज कहते हैं। ऑब्वियस सी बात है सब फीमेल्स में ये अलग अलग है, बट अगर एवरेज एज की बात की जाए तो आप इसे 45 टू 55 इयर्स कह सकते हो। कई फीमेल्स में 60 इयर्स की एज में भी आता है, कईयों में ये 40 में भी आ जाता है। आप समझते हो ये हेल्थ पे डिपेंड करता है, लाइफस्टाइल पे डिपेंड करता है, बट ये एवरेजली 45 टू 55 इयर्स की एज में आता है, इसको मेनोपॉज बोलते हैं। अब इसके बारे में थोड़ा सा और जानें तो जब ओवरी ओ, ओ, ओवरी जब ओवा यानी एग रिलीज करते हैं तो वो इस ओविडक्ट से होते हुए आते हैं। अब मान लेते हैं यहां पे स्पर्म रिलीज हो चुका है, तो स्पर्म यहां से दौड़े चले आते हैं, आधे इधर जाते हैं आधे इधर जाते हैं, तो आधे तो वेस्ट ही हो जाते हैं और आधे जाते हैं यहां। इसमें से जो एक होगा, इसमें से जो एक होगा, एक्चुअली होता क्या है, इसके ऊपर अगेन बहुत सारी थ्योरीज हैं। कई थ्योरी कहती हैं कि जो स्पर्म सबसे आगे होता है वो ओवरी में जाता है, ओ वो ओवा में एग में जाता है और फ्यूज हो जाता है और जायगोट बनाता है। एक थ्योरी ये भी कहती है कि एक बारी में बहुत सारे जाते हैं, लेकिन एग डिसाइड करता है कि उसको कौन सा स्पर्म पकड़ना है। अगेन आपसे ये थ्योरी से आपका कोई एग्जाम का लेना देना नहीं है, आपको जो थ्योरी अच्छी लगे आप उसे अपना लो, ठीक है, आपको जो थ्योरी अच्छी लगे आप उसको अपना लो, लेकिन ध्यान से सुनिएगा मैंने क्या बोला, मैंने क्या बोला, मैंने बोला कि दो थ्योरी होती हैं, यहां से बहुत सारे स्पर्म जाएंगे मिलियंस में, ओवा तो एक ही है, एग तो एक ही है। अच्छा, एग का साइज, एग का साइज बहुत बड़ा होता है स्पर्म से, एग का साइज स्पर्म से बहुत बड़ा होता है। अब एक थ्यो-, आप कौन सी थ्योरी पे बिलीव करते हो, फर्स्ट या सेकंड में बताइएगा, ठीक है। पहली थ्योरी कहती है कि बहुत सारे स्पर्म भागे चले जाते हैं, जो सबसे आगे होता है, जो थ्री इडियट्स में भी बताई गई थी, थ्री इडियट्स में जो सबसे आगे स्पर्म होता है वो जाके घुस जाता है ओवा में, ओवम में और जाइगोट बन जाता है। एक थ्योरी ये भी कहती है कि बहुत सारे स्पर्म एक साथ जाके ओ-, ओवा पे, एग पे जाकर टकराते हैं। अब एग डिसाइड करता है कि मुझे कौन से स्पर्म को अंदर आने देना है। देखो आप कमेंट सेक्शन पे ही देख सकते हो, कुछ बच्चे फर्स्ट थ्योरी पे बिलीव कर रहे हैं, कुछ बच्चे सेकंड पे। अगेन एग्जाम से लेना देना नहीं है, लेकिन बच्चों मुबारक हो जाइगोट बन गया, मुबारक हो यहां पे जाइगोट बन गया। ये जाइगोट जो यहां पे बना है ये आराम से चलता चलता आता है, चलता चलता आता है और एम्ब्रियो में आके बैठ जाता है, एम्ब्रियो में, यूट्रस में आके बैठ जाता है, एम्ब्रियो में, ओहो क्या कह रहा हूं मैं, सॉरी, यूट्रस में आके बैठ जाता है। इसको वॉर्म भी कहते हैं, वॉर्म भी कहते हैं, नॉर्मल भाषा में वॉर्म भी कहते हैं, उसमें आके बैठ जाता है। धीरे धीरे मल्टीपल सेल्स में डिवाइड होता है, एम्ब्रियो बनता है, फीटस बनता है। नौ महीने के बाद जिसको गैस्टेशन पीरियड कहते हैं, वेजाइना के थ्रू बच्चा बाहर आ जाता है। मुबारक हो बेटा, अब यहाँ पे बहुत सारी चीजें हैं जो हमें जाननी है, बहुत सारी चीजें जो हमें जाननी है। सबसे पहली बात, फीमेल में अगर फीमेल बॉडी के अंदर स्पर्म नहीं है तो फिर इस एग का क्या होगा? जल्दी से बताओ, अगर फीमेल बॉडी में स्पर्म नहीं है तो इस एग का क्या होगा? अच्छा, मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट को एक साथ अगर बोलना हो तो गोनैड्स कह दिया जाता है। मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट को एक साथ कुछ बोलना हो तो गोनैड्स कह दिया जाता है। मैंने क्या पूछा आपसे? मैंने पूछा यस यस मेंस्ट्रुअल फ्लो होगा, यानी कि अगर फीमेल बॉडी में, देखो फीमेल बॉडी में हर महीने एग तो निकल रहा है, ओव्यूलेशन तो हो रहा है, हर महीने एग तो निकल रहा है, ओव्यूलेशन तो हो रहा है, एग तो निकल रहा है, ओव्यूलेशन तो हो रहा है, हो रहा है ना। अब यहां से एग निकला लेकिन स्पर्म नहीं आए। अब होता क्या है, बॉडी को लगता है कि जब भी एग निकल रहा है तो प्रेगनेंसी हो सकती है, तो वो क्या करता है, यूट्रस पे डेड सेल की ना एक लेयर बना लेता है, यूट्रस पे डेड सेल की एक लेयर बना लेता है कि भैया बच्चा आएगा, आराम से नौ महीने बैठेगा, यहाँ पे जीवन बिताएगा, उसको गद्देदार जगह मिलनी चाहिए। लेकिन जब फर्टिलाइजेशन नहीं होता तो ये डेड सेल की लेयर किसी काम की नहीं रहती है, फिर ये शेड ऑफ हो जाती है along with some blood capillaries, जिसको मेंस्ट्रुअल फ्लो कहते हैं, जिसको मेंस्ट्रुअल फ्लो कहते हैं। ये फीमेल में हर महीने होता है, इसमें फीमेल को पेन सफर करना पड़ता है, ब्लड का लॉस होता है। इसके लिए फीमेल को हम लोग सॉल्यूट कहेंगे कि वो हमेशा प्यूबर्टी की एज के बाद हर महीने ये बर्दाश्त करती हैं और ये बहुत आसान बात नहीं है। तो इसके लिए सारे लौंडे जितने भी कमेंट सेक्शन पे हैं फीमेल को सॉल्यूट मारेंगे। लौंडो ईमानदारी जेंटलमैन बनो और सैल्यूट मारो, वेरी गुड बेटा। लेकिन ये एक ये एक जीवन का हिस्सा है, ऑब्वियस सी बात है। इसके बारे में पहले पढ़ते हैं, फिर प्यूबर्टी में आ जाएंगे, ठीक है, फिर प्यूबर्टी में आ जाएंगे। कहां गया, कहां गया, हाँ मेंस्ट्रुअल फ्लो। तो हर एक मेंस्ट्रुअल साइकिल के बाद जो डेड सेल की लेयर, हाँ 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 सैल्यूट आ गया, लॉन्डो का सैल्यूट आ गया, डन। नहीं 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 नहीं, वेरी गुड। अब सुनो भाई, होता क्या है, हर महीने जब ओव्यूलेशन होता है लेकिन फर्टिलाइजेशन नहीं होता है तो वो डेड सेल के लेयर किसी काम की नहीं रहती है, तो वेजाइना के थ्रू इससे ब्लड का लॉस के फॉर्म में डेड सेल निकल जाता है, इसको मेंस्ट्रुअल फ्लो बोलते हैं। जब ये फीमेल में सबसे पहली बार होता है इसको मेंस आर्क कहा जाता है। कहां लिखा है, कहां लिखा है, कहां लिखा है, ढूंढो ढूंढो ढूंढो। जब ये फीमेल में पहली बार होता है इसको मेंस आर्क कहा जाता है, मैन आर्क कहा जाता है, सॉरी। और जब ये रुक जाता है उसको हम, यस यस यस, और जब ये रुक जाता है इसको हम लोग मेनोपॉज कहते हैं। और जब ये रुक जाता है इसको हम लोग मेनोपॉज कहते हैं, मेनोपॉज कहते हैं। ये तीन से लेके सात दिन तक चल सकता है, again depending upon the health. ये तीन से लेके चार पांच छह दिन सात दिन चल सकता है, again depending upon the health. समझ गए? ओ my God, चलो चलो पीछे एक टॉपिक रह गया था, प्यूबर्टी क्या होता है, एल के जी से पढ़ते आ रहे हैं। जब एक फीमेल और मेल, जब एक फीमेल और मेल, जब एक फीमेल और मेल सेक्सुअली मैच्योर हो जाते हैं, उनके बॉडी में सेक्स सेल्स बनना शुरू हो जाते हैं, सेकेंडरी सेक्सुअल करेक्टर्स आना शुरू हो जाते हैं, तो हम कहते हैं कि बच्चा प्यूबर्टी में आ गया, बच्चा जवान हो गया, समझ रहे हो एक प्रकार से। ठीक है, ठीक है, ठीक है। अब बॉयज में क्या क्या चेंजेस आते हैं आपको पता है यार, हाइट एकदम से बढ़ जाती है, भारी आवाज हो जाती है, शोल्डर चौड़े हो जाते हैं, छाती पे, छाती पे और मुंह पे बाल आना शुरू हो जाते हैं। फीमेल्स में क्या होता है, वॉइस थिन हो जाती है, शार्प हो जाती है, शोल्डर ब्रॉड हो जाते हैं, हिप्स राउंड हो जाते हैं, ब्रेस्ट एनलार्जमेंट यानी कि मेमोरी ग्लैंड्स की डेवलपमेंट होने लग जाती है, ब्रेस्ट एनलार्जमेंट होने लग जाता है, मेमोरी ग्लैंड्स की डेवलपमेंट होने लग जाती है, हेयर जो है वो रिप्रोडक्टिव पार्ट के आसपास ग्रो करना शुरू हो जाता है। ये तो मेल में भी होता है, ये तो मेल में भी होता है। डन है। तो ये बेसिक बेसिक चेंजेस हो जाते हैं। चलो, सेक्सुअल डिमॉर्फिज्म क्या होता है? ऐसे कोई भी करेक्टर जो मेल को फीमेल से अलग बनाते हैं, ऐसे कोई भी करेक्टर जो मेल को फीमेल से अलग बनाते हैं, उनको सेक्सुअल डिमॉर्फिज्म कह देते हैं। लिखा हुआ है, कुछ है ही नहीं। और रिप्रोडक्टिव ऑर्गन के अलावा आप कैसे पता लगाओ कोई मेल है या फीमेल है? ऐसे करेक्टर्स को हम लोग सेकेंडरी सेक्सुअल करेक्टर्स कहते हैं, ऐसे करेक्टर्स को सेकेंडरी सेक्सुअल करेक्टर्स कहते हैं। समझे क्या? ओके ओके बेटा, ठीक है, डन है, डन है। हाँ, लॉन्डो में जो एडम्स एप्पल होता है, ये इसको एडम्स एप्पल कह रहे हैं। एक्चुअली ये वोकल कॉर्ड्स होते हैं, लॉन्डो में चौड़े हो जाते हैं, तभी आवाज भारी हो जाती है, तो ये यहाँ दिखना शुरू हो जाते हैं। लड़कियां आप मत चेक करना, आपके पास नहीं होगा ये, ठीक है बेटा। चलो आगे बात करते हैं, आगे बात करते हैं बर्थ कंट्रोल मेथड के बारे में बात करते हैं, बर्थ कंट्रोल मेथड के बारे में बात करते हैं। आओ जरा समझे बर्थ कंट्रोल मेथड क्या होता है। देखो, हमेशा जब भी मैटिंग हो तो आप हमेशा नहीं चाहो, मैटिंग का मतलब हो गया जब मेल और फीमेल मिलते हैं <clears throat> फर्टिलाइजेशन के लिए या बस मैटिंग करते हैं। अब जब भी मैटिंग होगी, जरूरी नहीं है कि आप चाहो कि फर्टिलाइजेशन भी हो, जरूरी नहीं है कि आप चाहो कि फर्टिलाइजेशन भी हो, है ना। सुनना, ध्यान से सुनना मेरी बात को। बर्थ कंट्रोल मेथड बहुत सारे रीजन से किए जाते हैं। एक तो जब आप चाहते हो कि मैटिंग तो हो लेकिन फर्टिलाइजेशन ना हो, एक बीमारियों से बचने के लिए भी किए जाते हैं, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज से बचने के लिए भी किए जाते हैं। और बहुत किताबें ऐसा लिखती हैं कि रेप विक्टिम्स भी इसका इस्तेमाल करते हैं, जो कि बहुत ही शर्मनाक बात है हमारे लिए। बट चलो, पॉइंट है कि बर्थ कंट्रोल मेथड में सबसे पहला मेथड जो आता है, यह आता है barrier method. Barrier method, barrier method में जैसा कि नाम से पता लग रहा है, <clears throat> जैसा कि नाम से पता लग रहा है बैरियर मेथड, इसमें हम मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन के बीच में एक बैरियर लगा देते हैं, एक बैरियर लगा देते हैं। जैसे कि आपने शायद नाम सुना हो कॉन्डम्स, जैसा कि आपने नाम सुना हो कॉन्डम्स, या फिर आपने नाम सुना हो कॉपर टी। कॉन्डम्स और कॉपर टी ये दोनों बैरियर हैं। अब अगर ये जैसे कि कॉन्डम्स जो होते हैं वो मेल पीनस के ऊपर चढ़ते हैं, अब अगर मेल जो है वो सीमन रिलीज भी करेगा तो बीच में बैरियर होगा, फीमेल बॉडी के अंदर वो जा नहीं पाएंगे, बर्थ कंट्रोल बच जाएगा। कॉपर टी फीमेल यूज करती हैं। अच्छा ध्यान रहे, condom is the best method, best birth control method. क्यों? एक तो ये बहुत इजी टू यूज है, दूसरा ये बहुत चीप है, तीसरा जनरली इसके कोई साइड इफेक्ट्स नहीं है, और चौथा और सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट, ये प्रिवेंट करता है एसटीडी से, ये प्रिवेंट करता है एसटीडी से। चलो एक सवाल पूछता हूं, हाँ चलो एक सवाल पूछता हूं, हम्म हाँ चलो एक सवाल पूछता हूं, क्या कॉपर टी जो है क्या ये एसटीडी से बचाती है? बोलो बोलो, क्या ये जो कॉपर टी है क्या ये एसटीडी से बचाती है? यस और नो, यस और नो? कॉपर एक कॉपर, हाँ बेटा ये भी कह सकते हो कॉपर टी एक मैकेनिकल मेथड के अंदर आता है, ऐसा भी कह सकते हो। लेकिन एक प्रकार से देखो मैं आपको बताता हूं कॉपर टी करता क्या है। कॉपर टी में कॉपर के आयंस होते हैं, ये कॉपर के आयन स्पर्म को मारते हैं। लेकिन आजकल कॉपर टी ऐसी भी आ गई है जो कि सर्विक्स पे लग जाती है और एक बैरियर की तरह काम करती हैं, ठीक है ना। ये एसटीडी से नहीं बचाती हैं, ध्यान रखना, ये एसटीडी से प्रिवेंट नहीं करती हैं, ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है जी, ठीक है जी। इसके बाद आता है हमारे पास केमिकल मेथड। केमिकल मेथड में तो बेटा आप, इसमें तो बस मैं क्या ही बताऊं, इसमें तो आपको कॉमन सेंस होनी चाहिए कि अगर फीमेल बॉडी के अंदर सीमन एंटर कर गया तो फीमेल को कुछ केमिकल्स खाने होते हैं। ये केमिकल दो प्रकार से होते हैं, एक ओरल होते हैं और एक वेजाइनल भी होते हैं। एक ओरल भी होते हैं और एक वेजाइनल भी होते हैं। <coughs> सॉरी, एक ओरल भी होते हैं और एक वेजाइनल। इसका मतलब क्या है? एक होते हैं जो ओरली खाए जाते हैं दवाइयों के फॉर्म में, एक जो डॉक्टर जो है वेजाइना के थ्रू भी इंजेक्ट करता है, और तीसरा आता है सर्जिकल मेथड। सर अच्छा ऑब्वियस सी बात है बेटा, इसके बहुत साइड इफेक्ट्स हैं, केमिकल मेथड के बहुत साइड इफेक्ट्स हैं। आप केमिकल खा रहे हो, कॉमन सेंस से आप केमिकल खा रहे हो तो साइड इफेक्ट तो होंगे ही ना बेटा। सर्जिकल मेथड में हम सर्जरी कर देते हैं। अगर हम स्पर्म डक्ट को आपस में जोड़ दें, काट के जोड़ दें, इसको हम वैसेटॉमी कह देते हैं, इसको हम वैसेटॉमी कह देते हैं। वैसेटॉमी की स्पेलिंग मैंने सही लिखी है क्या? मैंने क्या स्पेलिंग सही लिखी है? गूगल करूं, <clears throat> मेरा गला गया लगता है। वैसेटॉमी की स्पेलिंग मैंने सही लिखी है या गूगल कर लूं? ये मेल्स में होता है। क्या किया जाता है, हम लोग स्पर्म डक्ट को काट देते हैं ऑपरेशन करके और उसको ज्वाइन कर देते हैं, उसके बीच में रुकावट लगा देते हैं, तो ये सर्जिकल मेथड होता है। मैंने गलत लिखी है ना? हाँ हाँ हाँ, मुझे लग ही रहा था क्योंकि मैं इसकी स्पेलिंग भूल रहा हूं। मैं गूगल कर लेता हूं, वैसे टॉमी, सॉरी सॉरी सॉरी, मैंने यहां पे बहुत ज्यादा ही गलत कर दिया, मुझे लग ही रहा था कि मैं कुछ गलत तो लिख रहा हूं। यस, अब ट्यूबिसेटॉमी की भी मैं सर वो कर ही लेता हूं यार, वो भी गलत ना हो जाए। अबे क्या हो रहा है ये, क्या क्या खुल रहा है? हम्म, क्योंकि यार स्पेलिंग गलत ना हो जाए ना, क्योंकि बहुत कम लिखता हूं मैं ये दोनों वर्ड्स, क्योंकि लिखे ही रहते हैं अक्सर नोट्स में, तो इसलिए मुझे इनकी स्पेलिंग याद नहीं थी। हाँ, ट्यूबिसेटॉमी किया जाता है फीमेल्स के अंदर। अब ऑब्वियस सी बात है, एक मेल पार्टनर है, एक फीमेल पार्टनर है, तो कोई एक ही करेगा, दोनों को करना। देखो चैप्टर को पढ़ाते पढ़ाते इतनी भावनाओं में बह गया कि मैंने सेशन को लाइक करने के लिए भी नहीं बोला आपको, लेकिन आपने कर दिया, लेकिन आपने कर दिया, वेरी गुड, आपने कर दिया। और ये कितने बड़े हैं? बस बस बस। अच्छा चलो यार, देखो मैंने आपको फिर से बोला है, आज चार बजे, आज चार बजे मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस होने वाले हैं। अच्छा, मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन ऑब्वियस सी बात है पीवाईक्यूज, मेजरली पीवाईक्यूज होंगे उसमें, क्योंकि जो पीवाईक्यूज होते हैं वही हमारे एग्जाम में आते हैं हर साल, हर साल। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, डन है। तो इसको ब्लॉक कर देते हैं, इसको ब्लॉक कर देते हैं। इससे भी हम एसटीडी से जनरली नहीं बचते, इससे भी नहीं बचते, इसलिए बेटा एग्जाम में पूछा जाता है कि why condoms are best method, है ना, तो मैंने आपको बता दिया। अब यहां पे आता है यार एसटीडी क्या होते हैं, यानी कि सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीजेस क्या होते हैं। तो ऐसे कोई भी डिजीज जो during mating, during sexual contact between male and female फैलते हैं, उन्हें एसटीडी यानी कि सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज कहा जाता है, जिसमें सबसे ज्यादा खतरनाक और नोन है एचआईवी एड्स है, है ना, और साइफिल्स है, स्वाट्स है, वॉट्स है, ये सारी जो बीमारियां हैं ये सेक्सुअली ट्रांसमिटेड होती हैं, मेल से फीमेल के अंदर ये फैलती हैं। समझ गए? चलो, तो यहां पे हमारा रिप्रोडक्शन चैप्टर खत्म होता है। अब आपको मैं यहां पे एक पोल दे देता हूं। पोल ये है कि क्या आज की क्लास खत्म कर दी जाए या फिर आर एनवायरनमेंट पढ़ाया जाए। चलो पोल आ रहा है, क्या पोल आ रहा है, एक सेकेंड दे दो क्या, ठीक है। मुझे लग रहा था आर एनवायरमेंट करवाएं कि नहीं करवाएं या क्लास खत्म। मैं नहीं यार देखो लाइफ प्रोसेस बहुत बार हो चुका है मेरी जान, बहुत बार। बायो वाले मैम ने कल शुरुआत ही इससे कराई थी, पूरी एनर्जी से कराया, तो मुझे लगता है ये टाइम वेस्ट। अच्छा प्लेसेंटा के बारे में बात करना भूल गए हम लोग। जब तक मैं प्लेसेंटा करता हूं आप मुझे पोल पे बताओ प्लेसेंटा क्या होता है। जब एक बच्चा, जब एक जाइगोट इम्प्लांट हो जाता है यूट्रस में, तो उस प्रोसेस के दौरान बच्चों को खाना भी तो चाहिए, तो इनिशियल स्टेजेस पे तो वो आसपास के डेड सेल से ले लेता है, लेकिन तब तक एक डिस्क लाइक ट्यूब बनना शुरू कर देती है जो कि प्लेसेंटा है, जो कि खाने को माँ मदर से बच्चे तक पहुंचाती है, उसको हम प्लेसेंटा कह देते हैं। हाँ, उसको हम प्लेसेंटा कह देते हैं। Okay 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 sixty one percent बच्चे मतलब नहीं मानोगे, आधे घंटे में जल्दी जल्दी पढ़ देते हैं फिर, ठीक है, आधे घंटे में जल्दी जल्दी पढ़ देते हैं। ये वाली पीपीटी मैं सेव कर देता हूं, मैं आज वो चैप्टर इस वाली पीपीटी में ले, फिर मैं दोनों के दोनों पीपीटी भेज दूंगा, ठीक है, फिर मैं दोनों पीपीटी भेज दूंगा Telegram पे। Telegram को भी फॉलो कर लो, उस पर भी एक लाख सब्सक्राइबर कर ही दो अब तुम। पीपीटी सेव हो रही है क्या? हाँ हाँ, आधे घंटे में ऐसा करते हैं, आर एनवायरमेंट पढ़ लेते हैं, आधे घंटे में आर एनवायरमेंट पढ़ लेते हैं। और आज रात को, आज शाम को चार बजे most important class, most important class, most expected questions हम लोग देखने वाले हैं, ठीक है। ये पीपीटी एक्चुअली बहुत बड़ी थी, इसलिए सेव होने में देर लग रही है। सेव हो चुकी है, सेव हो चुकी है, सेव हो चुकी है। अरे बाप रे बाप, अरे बाप रे बाप, अरे बाप रे बाप, अरे अरे बाप रे बाप, अरे बाप रे बाप। Our environment, our environment, our environment, our environment आ गया है, आर एनवायरमेंट आ गया है। ओए होए बेटा, कुल्लड़ ओपी लिख दो अब तो, कमेंट सेक्शन पे हो ही जाए कुल्लड़ ओपी, जल्दी से कुल्लड़ ओपी लिख दो। पीपीटी का तुम फ्रंट देखोगे ना, मजा आ जाएगा तुम्हें। बस ये इजी नोट फाइव इस फ्रंट को खराब ना कर दे, ये इजी नोट फाइव इस फ्रंट को खराब ना कर दे। हाँ हाँ, 62% बच्चों ने कहा है। <laughs> भाई साहब एक तो भाई चाय के लिए, अब तो चाय पीने का मन कर गया यार, अब तो चाय पीने का मन कर गया, अब तो चाय पीने का मन कर गया भैया। चलो आओ, आप सबको पता है इस चैप्टर में हमने कुल्लड़ क्यों लगाए हैं। आप सबको पता है इस चैप्टर में हमने कुल्लड़ क्यों लगाए हैं। हमने इस चैप्टर में कुल्लड़ इसलिए लगाए हैं क्योंकि इस चैप्टर में आप सबको पता है कि कुल्लड़ के ऊपर एक बहुत इंपॉर्टेंट पैराग्राफ है, तो मेरे को समझ में नहीं आ रहा तो मैंने यहाँ पे कुल्लड़ लगा दिया, ठीक है, डन है।
चलो आओ जल्दी जल्दी आधे घंटे में इस चैप्टर को करते हैं समाप्त। सबसे पहले आता है आर एनवायरमेंट में एनवायरमेंट क्या है, तो हमारे आसपास की चीजों को हम एनवायरमेंट कह देते हैं, एज सिंपल एज दैट। हमारे आसपास की चीजों को हम एनवायरमेंट कह देते हैं। एनवायरमेंट में एक चीज होती है, उसको बोलते हैं इकोसिस्टम। इकोसिस्टम, इकोसिस्टम क्या होता है? ऐसा सिस्टम जो मिलके बनता है बायोटिक और एबायोटिक कंपोनेंट से। बायोटिक और एबायोटिक कंपोनेंट से, यानी जिंदा और मरे, मरे हुए तो नहीं कहूंगा, जिंदा यानी लिविंग और नॉन लिविंग लोगों से मिलके जो सिस्टम बनता है उसको हम लोग कह देते हैं ए, इकोसिस्टम। इकोसिस्टम में सबसे पहले आता है एबायोटिक कंपोनेंट्स। एबायोटिक में कौन कौन आ गया? कार्बन डाइऑक्साइड आ गया, पानी आ गया, हवा आ गया, सॉइल आ गया, ये सब एबायोटिक कंपोनेंट्स में आते हैं। हवा हमारी हेल्प करती है सांस लेने में, प्लांट्स को कार्बन डाइऑक्साइड देती है, ऑब्वियस सी बात है, ऑब्वियस सी बात है। पानी भी हमारे लिए जरूरी है, बायोलॉजिकल रिएक्शन करता है, एक्वेटिक लाइफ इस पे सर्वाइव कर सकती है, ऑब्वियस सी बात है, ऑब्वियस सी बात है, ऑब्वियस सी बात है। चलिए फिर आते हैं बायोटिक कंपोनेंट। सारे लिविंग कंपोनेंट्स को हम बायोटिक कहते हैं। सारे हरे प्लांट्स जो कि हमारे लिए प्रोड्यूसर का काम करने वाले हैं, एनिमल जो कि फूड चेन को कंप्लीट करते हैं, बैक्टीरिया वगैरह जो कि डीकंपोजिशन करके एनवायरनमेंट को साफ भी करते हैं और सॉइल की फर्टिलिटी को बढ़ाते भी हैं। Yes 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 yes, done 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 done. चलो जल्दी जल्दी खत्म करते हैं इस चैप्टर को। फिर आता है हमारे पास sun is the ultimate source of energy. आप सबको पता है सारी फूड चेन की शुरुआत कहां से होती है? सारी फूड चेन की शुरुआत होती है प्रोड्यूसर से। लेकिन प्रोड्यूसर एनर्जी कहां से लेते हैं? प्रोड्यूसर एनर्जी लेते हैं सन से। तो हमारा करता धरता वो है भाई, सन से एनर्जी आती है। सन से एनर्जी कितनी आती है? एक परसेंट आती है। जिसको पता है थम्स अप दे दो, जिसको नहीं पता था गुलाब का फूल दे दो। सन से प्लांट्स कितने परसेंट एनर्जी एब्जॉर्ब करते हैं? एक परसेंट। सन की जो भी एनर्जी गिरती है प्लांट्स पे उसका एक परसेंट ही इस्तेमाल हो पाता है, बस बस उसका एक परसेंट ही इस्तेमाल हो पाता है। यह बात अगर नहीं पता है तो जल्दी से गुलाब का फूल, पता है तो जल्दी से थम्स अप दे दीजिए, ठीक है ना। चलो चलो ठीक है। अब एक फूड चेन में, एक फूड चेन में क्या होता है, कोई किसी को खाता है। सबसे पहले आता है हमारे पास प्रोड्यूसर। ये क्या हो गया? ये तो ये, ये तो कुछ गड़बड़ हो गई है ना, इसको ठीक करते हैं। चलो आओ, ये कुछ गड़बड़ है यहाँ, इसको हम हाथ से लिख देंगे क्योंकि सब गड़बड़ा गया है, ये सब आगे पीछे हो गया है, आगे पीछे ओपी। हाँ चलो आओ, एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड, हाँ गायब हो गया, जादू कर दिया हमने, गायब कर दिया इसको। चलो आओ, अब एक एक फूड चेन में सबसे पहले हमारे पास आता, अरे गुलाब के फूल भी आ रहे हैं, इसका मतलब काफी बच्चों को नहीं पता था। हम्म चलो आओ अब सुनो, सबसे पहले हमारे पास आते हैं प्रोड्यूसर्स, फिर आते हैं हमारे पास प्राइमरी कंज्यूमर्स, फिर आते हैं हमारे पास सेकेंडरी कंज्यूमर्स, और फिर आते हैं हमारे पास टर्शियरी कंज्यूमर्स। ठीक है जी। अब जो प्रोड्यूसर होते हैं वो सारे ग्रीन प्लांट्स होते हैं जनरली, और ये जो प्रोड्यूसर होते हैं ये एनर्जी एक्चुअली में किससे लेते हैं? सन से। कितने लेते हैं? सिर्फ एक परसेंट। वो अलग बात है, आप जानते हो कि आगे सिर्फ दस परसेंट एनर्जी ही जाती है, वो आप जानते हो, वो आप जानते हो, वो आप जानते हो। फूड वेब क्या होता है? जब बहुत सारी फूड चेन एक दूसरे के साथ मिली होती है उसको हम फूड वेब कह देते हैं। सॉइल क्या होता है? सॉइल एक रिजर्व है जहां पे प्लांट्स उगते हैं, न्यूट्रिएंट। अब इसमें मैं क्या पढ़ाऊं, मतलब आपको ये यहां तक कोई पढ़ाने वाली चीज है भी नहीं, फूड चेन कोई पढ़ाने वाली चीज नहीं है। हाँ, ये है पढ़ाने वाली चीज, यहीं से सवाल बनते हैं पेपर में, आपके पेपर में भी छप चुका है, बस क्वेश्चन नंबर नहीं बता सकता, जेल हो जाए, <laughs> मजाक कर रहा हूं, पता भी नहीं है। टेन परसेंट लॉ क्या कहता है? According to ten percent law only ten percent of energy is passed from one trophic level to another. Only 10% of energy is passed from one trophic level to another. सिर्फ दस परसेंट एनर्जी ही एक ट्रॉफिक लेवल से दूसरे में जाएगी। यानी कि मान लो हमारे पास यहां पे कोई प्रोड्यूसर्स हैं, उसके पास मान लो हजार जूल एनर्जी है, तो प्राइमरी कंज्यूमर में इसका दस परसेंट जो कि सौ जूल है, और सेकेंडरी कंज्यूमर में इसका दस परसेंट जो कि दस जूल है, और अगर मान लो गलती से टर्शरी कंज्यूमर यहाँ पे है तो उसको सिर्फ एक जूल मिलेगी। और यही रीजन है, और यही रीजन है, यही रीजन है कि एक फूड चेन में तीन या चार या पांच से ज्यादा मेंबर नहीं होते हैं जनरली, because एनर्जी बहुत कम आगे जाती है, सिर्फ दस परसेंट एनर्जी आगे जाती है। बैलेंस इन द इकोसिस्टम का मतलब होता है अगर मैं एक फूड चेन में से एग्जांपल के तौर पे यहाँ पे ग्रास है, यहाँ पे क-, मान लो गोट है, यहाँ पे मान लो टाइगर है, तो अगर मैं किसी भी एक को खत्म कर देता हूं, अगर मैं फूड चेन में से किसी भी एक को खत्म कर देता हूं तो बाकी सब भी अफेक्ट हो जाएंगे। अगर मैं यहां से सारे गोट को मार दूं तो ग्रास का अमाउंट पहले बढ़ेगा और टाइगर कम हो जाएगा, फिर ग्रास में कंपटीशन बढ़ जाएगा, ग्रास भी खत्म हो जाएगी। तो इकोसिस्टम में बैलेंस बनाए रखने के लिए हर लिविंग प्रजाति को जिंदा रहना बहुत जरूरी है, क्योंकि उनमें बैलेंस बना हुआ है। फिर आता है हमारे पास सब्सटेंस दो प्रकार के होते हैं। एल के जी का बच्चा भी जानता है यार, ये बायोडिग्रेडेबल वो जो डिकम्पोज हो जाए, नॉन बायोडिग्रेडेबल जो डिकम्पोज ना हो, एल के जी का बच्चा भी जानता है ये बात, ठीक है।
ओजोन लेयर क्या होता है? हमारे एटमॉस्फेयर में ऊपर एक ओ थ्री, ओ थ्री की लेयर है जो धरती पे अल्ट्रावायलेट रेस को आने से रोकती है। ये बनती कैसे है? अगर ऑक्सीजन के अंदर अल्ट्रावायलेट रेस जाती है तो ऑक्सीजन ओ एटम्स में टूट जाता है और यही ओ एटम्स वापस से ऑक्सीजन के साथ जुड़ के ओ थ्री बनाते हैं। लेकिन बड़ी गहरी बात करने जा रहा हूं, बड़ी गहरी बात करने जा रहा हूं, क्या आप ये बात जानते हो कि ओजोन अल्ट्रावायलेट रेस को रोकती भी है और अल्ट्रावायलेट रेज ही ओजोन को बनाती भी है? कर्मा, कर्मा। अब ओजोन में छेद होता जा रहा था बिकॉज हम लोग बहुत ज्यादा क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स यूज कर रहे थे। वो लोग क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स जाके ओजोन में छेद करती थी। अंटार्कटिका पोल, आर्कटिक पोल में सबसे पहले छेद देखा गया था। 1987 में यूएनईपी ने, United Nations of Environmental Programme ने क्या किया, ओजोन को डैमेज करने वाले सीएफसीज को बैन कर दिया। आप सीएफसीज को इस्तेमाल नहीं कर सकते। धीरे धीरे ओजोन ठीक हो गई, धीरे धीरे ओजोन ठीक हो गई। Harmful effect of ozone depletion, ozone में छेद होने से हो क्या रहा था? क्योंकि उसमें छेद हो रहा था, अल्ट्रावायलेट रेज धरती पे आ रही थी, अल्ट्रावायलेट रेज का अमाउंट बढ़ रहा था, स्किन कैंसर हो रहा था, कैटरैक्ट हो रहा था, ह्यूमन आई याद करो, कैटरैक्ट हो रहा था, एक्वेटिक लाइफ भी डिस्टर्ब हो रही थी। हम जो वेस्ट बनाते हैं उसको कम कैसे करें? Reduce, reuse, recycle, recover. LKG का बच्चा भी जानता है। ट्यूबलाइट यूज नहीं हो रही, बंद कर दो, रिसाइकल कर लो, कबाड़ी वाले भैया को पेपर बेच दो, वो उसको रिसाइकल करके आपको दोबारा दे देंगे। रीयूज कर लो, पानी की बोतल में कोल्ड ड्रिंक लेके आए थे उसमें पानी भर लो, एक थैली भैया से खरीद के लाए थे दोबारा जाओ उसी थैली में राशन लेके आ जाओ। रिकवर, जो गलतियां की थी उसको ठीक कर दो, पेड़ पौधे लगा लो, पेड़ पौधे लगाओगे तो रिकवरी हो जाएगी बेटा। अब क्या है, ये चैप्टर पढ़ाने लायक है ही नहीं। Disposable cups in train, train में बहुत ज्यादा चाय पी जाती है, <clears throat> आप सबको पता है ट्रेन में बहुत ज्यादा चाय पी जाती है। तो पहले ट्रेन में प्लास्टिक के कप जो है वो यूज किए जाते थे, अब प्लास्टिक के कप बाहर फेंक दे, सबसे पहले तो कांच के कप इस्तेमाल होते थे, लेकिन वहां पे ना बहुत हाइजीन इशू होता था। लोग कहते थे कि भैया ये कप धुले नहीं हुए हैं, हमें तो भैया डिस्पोजेबल दो, तो प्लास्टिक के कप देने लग गए। कुल्हड़ के कप या प्लास्टिक के कप, प्लास्टिक के कप से नुकसान क्या हो रहा था, लोग ट्रेन के बाहर फेंक रहे थे, सॉइल पॉल्यूट हो रही थी, बहुत ज्यादा प्लास्टिक बनने लग गया था। कुल्हड़ के कप बनाने लग गए, वो मिट्टी के बनते थे, वो फर्टाइल सॉइल के बनते थे, सॉइल इरोजन होने लग गया। एट लास्ट हम पेपर कप पे आके रुके। ऑल्दो पेपर कप भी is not the final solution because paper cup से पेड़ कटते हैं, बट हमारे पास और कोई ऑप्शन नहीं था। ठीक है, ठीक है, ठीक है। इसके बाद आता है इस चैप्टर का आखिरी topic which is biological magnification. ये अच्छा ट्रू या फॉल्स, आज का आखिरी सवाल है, ट्रू या फॉल्स?
Biological magnification is opposite of 10% law. True या false? Biological magnification is opposite of 10% law. ये प्रोड्यूसर है, ये प्राइमरी कंज्यूमर है, ये सेकेंडरी कंज्यूमर है, ये टर्शियरी कंज्यूमर है। ट्रू या फॉल्स? यस ट्रू, बिकॉज अगर कोई हार्मफुल सब्सटेंस प्रोड्यूसर में आता है तो धीरे धीरे उसकी कंसंट्रेशन बढ़ती चली जाती है। 10% लॉ कह रहा था एनर्जी सिर्फ 10% आगे जाती है, मतलब कम होती है। लेकिन बायोलॉजिकल मैग्निफिकेशन कहता है कि अगर कोई हार्मफुल सब्सटेंस हमारे फूड चेन में आ जाएगा तो नेक्स्ट ट्रॉपिक लेवल तक जाते जाते उसका कंसंट्रेशन बढ़ता चला जाएगा। डन है, ओके। तो यहाँ पे बेटा हमने complete biology कर ली except life processes. Life processes Sonam ma'am ने बहुत अच्छे से कराया। मेरा ये मानना था, मेरे को तो ये भी नहीं करवाना चाहिए था, आप लोगों ने 61% दिए तो मैंने करवा दिया, समझ गए। लेकिन यहाँ पे हमारा चैप्टर जो है वो खत्म होता है बड़े अच्छे तरीके से, हमारी biology खत्म होती है। सोनम मैम आज आपको क्वेश्चंस करा रही हैं, कल भी करा रही थी, आज भी करा रही हैं। कल वाला लेक्चर नहीं देखा था तो टॉप 100 एमसीक्यू करवाए थे, जाके देख लो। आज 4 बजे आना मत भूलना, मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन करवा रहा हूं, पेपर बनेगा वहीं से। लगभग सात साढ़े सात बजे तक क्लास खत्म कर दूंगा। आज मोस्ट 3 घंटे सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन ही क्वेश्चन होंगे, क्वेश्चन ही क्वेश्चन। मिलते हैं, मिलते हैं। मजा आया? अच्छा biology पढ़ के मजा आया कि नहीं आया, ये बता दो, ये बता दो, चलो ये बता दो, biology पढ़ के मजा आया कि नहीं आया? अगर मजा आया तो सेशन खत्म होने के बाद मुझे एक प्यारा सा कमेंट चाहिए कि सबसे अच्छा क्या लगा आपको मेरी biology पढ़ने में, पढ़ाने में, सबसे अच्छा क्या लगा मेरी biology पढ़ाने में, जल्दी से कमेंट सेक्शन में बता दो। एक्सट्रैक्शन ऑफ मेटल पढ़ाऊंगा, मैंने पक्का कहा था आपको, हाँ वो तो मैंने कह दिया था। मजा आया, मजा आया, मजा आया। जा, जब सेशन एंड हो जाएगा कि प्यारा सा कमेंट छोड़ देना नीचे कि सबसे अच्छा क्या लगा, क्या मजा आया biology पढ़ने में, ठीक है, ठीक है, चलो चलो, थैंक यू सो मच। जिसने भी सेशन को लाइक नहीं किया लाइक कर दो, और जिसने भी सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब का बटन जोर से फेंक के मार के दबा दो ताकि सब्सक्राइबर्स आज पहुंच जाएं 20-40 पे, ठीक है जी। चलो, thank you so much, thank you so much, thank you so much, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, love you, love you, love you.